कि नवसकर दोस्तों तो चलिए मिलोग बात कर रहे हैं एंसे ए याइटी बुक्स को देख रहे हैं तो इसमें हम लोग देख चुक हैं कक्चा छटवी की सामाजिक एवं राजिनेतिक जीवन भाग हेई को खतम कर चुक हैं पूरी तरह से हमारा ढीख के नाम से जो कख्षा चटवी की उसे भी देख चुके हैं, इती भी हमारा आबास है, इसे भी हम लोग खतम कर चुके हैं, ठीक, अब आज से हम लोग सुन करेंगी बिग्ज्यान के बारे में, साइंस, याद रखिए, हमें कख्षा चटवी की एंती, इयारटी की चार बुक किताबें तो चलिए, देख लेते हैं, इसमें हम लोग पढ़ेंगे क्या-क्या, बिग्ज्यान, ये कख्षा चटवी के लिया है, बिग्ज्यान में हम लोग देखेंगे, याद रखिए, आपको जितनी भी PDF होती है, सभी वो टेलिग्राम पर डाल देगा, ठीक है, वहाँ से पढ़त है, इन्हें एक कहानी की तरह पढ़िए, एक दो बार, आराम से समझ में आ जाएगा, क्योंकि ये आपका बेश बनाने के लिए, इसमें जाना कुछ कठिन भासा नहीं है, बहुत ही सल्म सब्तों में लिखे गए हैं, ठीक है, और जो कख्षा 9-10-10 तक की है, वो हमारे लिए बहुत ही जरूरी है, तो उन पर थोड़ा फोकस करके अच्छी से पढ़ना है, इस सब पार्ट पुष्टक की अध्यान की यात्त्रा में, पहली और बूजो को टीम की टीम सदेव आपके साथ रहेगी, उन्हें पिसन पूछना बहुत अधिक पसंद है, बहुत पिसकार के पिसनों के दिमाग में आते हैं, बहुत पिसनों को अपनी थैलियों में सजोते हैं, कुछ पिसनों को वह आपके साथ बाटनेंगे, जिन्हें आप बिविन अध्याओं से में पढ़ेंगे, इसमें यही मतलब है कि आपको एक कहानी की तरह समझाया जाए, जिससे आपकी करने कि ay mane जिसे हमें आराम से समझ में आ जाता है कि कुछ पिसनों के उत्तर पहली और बूजू किताबें पढ़नी होगी, पिसनों को विग्यानिक कोई के पास पेजना होगा, उनकी पिसनों के उतर ने तुम यथा संभव प्रयास करेंगे, साथ कुछ पिसन ऐसे भी होगी, जने में अपनी थेलियों में बाद कर बड़ी कर्चाओं में ले जाएंगे, इसमें आप लोगो तो इसका मतलब है कि आप लोगों को कहानी की तरह समझाए जाएगा, इसमें पहली और पूजो के द्वारत, अब आपको अगर आपको पता है, अगर हमारे देश में दो पॉइंट सबको पता चल जाए, और उनके अंदर तक की मूल बात में मालूँ चल जाए, इसका आखि बढ़ सकता है, क्योंकि हमें अधिकार पता है, तो मूल कर्तब पता नहीं है, और कर्तब पता है, तो अधिकार को पता नहीं है, भारत का सम्मिधान भाग चार एक में आपके नागरिकों के मूल कर्तब दी गए है, अनुछेत इंक्यावन एमें, मूल कर्तम, भारत के पिते लेकिन हम लोग भूल जाते हैं कितने लोग करते हैं गिने चुनें सुतंता के लिए हमारे राष्टी आंदोलों को पेरित करने बाले कुछ आधरसों को हेदय में सजोए रखें उनका पाल में करें तीसरा है भारत की संप्रभूता एकता खंड़ता की रख्चा करें और उनके उसे अच्छन मनाय रखें देश की रख्चा करें और आहान की ये जाने वाले राष्ट की सेवा करें अहन किये जाने पर राश्ट की सिवा करें भारत के सभी लोगों में समरस्ता, समान भातत की भावना का निर्माण करें जो धर्म, भासा और पिर्दे से अपरक पराधारित सभी भेधभाव और सिपरी हो ऐसी पिताओं का त्याक करें जू महलाओं के संबाने के दिरूतू हमारी सामसिक संस्किती की गौरब साली परंपरा का महत्त सम्झे और उनका उसका परिक्षण करें प्राक्तिक प्रयावेंड की जिसमें जिसके अतरगत बन जील नदी और वन जीव हैं रक्षा करें उनकी संबर्धन करें तथा प्राणी मात्केपिती देया भाव रखें बिज्ञानिक दिश्टी को और मानवाद ग्यानपरजन ग्यानरजन तथा सुधार की भावना का विकास करें सारवजनिक संपत्ती को सरक्षित रखें और हिंसा से दूर रहें बेक्तिकत और सामवी गतिविदियों के सभी छित्रों में उत्करश की और बढ़ने का सतत प्यास करें जिसे इस राष्ट नियरंतर बढ़ते हुए प्रेयतन और अप्लब्नियों की नई उचायों को छू सकें यदि माता पिता यसा रख्चक है तो 6 बरस से 14 बरस तक की आयुक बाले अपने यत्था इस्तिदी बालक या पिती पाल कुछ इच्छा की आउसर पिदान करें तो यह था आपके मूल करता हुए ठीक है अब है आपकी बिसाय सुची क्या है बिसाय सुची जो हमें इसमें प बुचान कहांसे आता है बोजन कहांसे आता है हमारे इन अध्याय एक में देखेंगे बोजन के घटक देखेंगे में उन्हें देखेंगे अध्याय तीन में देखेंगे तंतु से वस्त तक अध्यायचार में देखेंगे वस्तू के समुह बनाना अध्यायचार में देखेंगे पधार्थों का पित्थक करन, पदारतों का पित्थक करन, अध्याय 6 में देखेंगे हमारे चारों और के परीवर्तन, हमारे चारों और जो परीवर्तन होते उन्हें देखेंगे, अध्याय 7 में देखेंगे पौधों को जानेंगे, इन्हें पौधों को जानेंगे हम लोग, अध्याय 8 में द अध्याय दस्त गती एवन दूरियों का मापन देखेंगे अध्याय ग्यारे क्या है प्रकास छाय आए परावर्तन देखेंगे आपको बता रहा हूं फिर से कि इसमें ज्याना टेंसन आपको दिमाग जो लगाना ही नहीं है क्योंकि आप एक दो बात सुनेंगे याद पढ़ेंगे आराम से आपको समझ में आए गया है जो थोड़ा कटेन है वो समझा देंगे बस खतम है अध्याय बारे बिद्धुर तता परिपत अध्याय देरे चुम्मकों द्वारा मनुरंजन अध्याय चोदे जल अध्याय पंद्रे हमारी चारों और वायू और अध्याय सोले में कच्रा संग्रे एवं निप्टान के बारे में देखेंगे तो यह हमारी सोले चेप्टर कित पहला द्याय देखेंगे, भोजन यह कहां से आता है हमारे लिए, पहला द्याय होगा हमारा, भोजन यह कहां से आता है, तो चलिए हम लोग बात करें, NCEAT कच्छा छटवी की विग्ज्ञान के बारे में, ठीक है, इसमें पहला चेप्टर हमारा है, भोजन यह कहां से आता है, याद रखे, पहले कहानी की तरह सुनिये, सुनते रहिए, जाना दिमाग मत लगाईए, अगर जहाँ आपको समझ में नहीं आएगा, बता दिया जाएगा, ठीक है, और आपको अंतर सुनते सुनते आराम से समझ में आ जाएगा, इतना मुझे लगता है, आज आपने अपने घ प्रिकार का आहर लिया था, कि ऐसा थै कि अलगलग समय में, हम बेंड़ बेंड़ प्रिकार का आहर लेते, इसका मतलब हुआ कि आपको ये पता करना है, कि हम किस तरह का भोजन कहां से आता है, हमारी लिए, आज अगर हम नॉर्मल खाना खा रहे हैं, जोसे चाबल खा रहे ह विभेन ने खाद पदार्थ क्रिया कला फश्ट विध्यालाय में अपने दोस्तों से उन खाद पदार्थों की जानकारी प्राप्त कीजिए जो पूरे दिन में खाते हैं यदि वे विवेन राज्यों के रहने वाले हों, तो उनसे भी तेया जानकारी प्राप्त करने का प्रयास कीजिए, कि आपने नोटवोक में था संभाव, अधिक से अधिक दोस्तों द्वारा खाये जाने वाले, वेवेन ने खाता प्रयारत हों कि जानकारी प्राप्त कर सूची बद की जाते हैं, जैसे कि आपका प्रश्चि मंगाल तरफ यहां चावाल अलगा होते हैं, तो लोग चावल और म आपके लिए, तो अलग अलग जैसा भी है अपना, जिस तरह से आपका एरिया है, वहराच्य, और सबसे बड़ी भोगुले की स्तिती जो ही आपकी है, जो उपलब्द है आपके लिए, वही खाएंगी ना, तो उसी हिसाब से आदमी खाता है, आपने भोजर में अनिक प्रक हम कच्चा शावन लेते हैं, उसे पानी में वालते हैं, इसे तयार करने में हमें दो पदार्तों का, पदार्तों या संगटनों की आवसरता होती है, दूसरी और कुछ पोजन, तयार करने में हमें कई संगटनों की, संगटों की आवसरता होती है, यदि हम सबजी बनाना चा मैं सुचीबत कुछ खात बदातों को छाटिए और अपने दोस्तों तथा घर पर चर्चा करके जानखारी प्राप्त कीजिए कि इनको बनाने के लिए कौन-कौन से सामध्री होती है और जैसे रोटी बनाने के लिए चपाती आटा और जल की आवास्ता होती है डाल बनाने के तरहीअ के जिए कच्छी डाल जल नमक तेल गी मसाले की आवज्सत्ता होती है हम एक अछा में चर्चा के हिए कर देखा ते क्या चर्चा में चर्चा की जागे कि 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 विवेमिन-पिकार के वेंजणों में कुछ संग آپ समान रूप से प्रेटक करते हैं अच्छा है ये कि यह संगटक कहां से आते हैं यैसे चावल कहां से आते हैं तेल मसाले कहां से आते हैं कुछ अनक ख़द पदार्थ हैं जैसे दून होगय अंड़ा मुर्गा मचली जीगा मास आधी हमें जंतिवों से प्राप्त होता है देखिए, क्या होता है, मुर्गा से मास भी पराप्त होता है, अंडे का भी स्रोध मिलता है, क्रिया गलाप थेड, हम पूर्व सुजीवतिक खात पदार थो, एबं उनके संगटकों के स्रोध जानने का प्यास करें, कुछ उधारन साइड, एक बति एक तीन में दिये गए, कुछ और हो दार हैं इस सुची में जोड़ना है, कि रिया गलाप तीन से हमें क्या निसक्राइश निकलते हैं, कि बोधी विमन खात संगटनों, जैसे कि अन, सबजी, तथा फल एत्यादी के स्रोध हैं, जलतूं से हमें, दूद, मास, अंडे, अंडे, जानता हो, उत्पात होते हैं, गाए, बक्री, घंभेस, दूद, दूद देने बाले कुछ सामान पसुएं, दूद इवं विमन दुख, दूद पात, जैसे मक्खन, क्रीम, अमें इस अभी, गाए के या भेस के दूद किसी तरह के, जैसे मुर्गे से होगे, हमने देखी है, अंडे, मास मिलता है इडली, खाद, मद, कच्ची सामत्री, शरूद, इडली, इस चाबल, उदर की मुह, नमक, जल की आवस्त्ता होती है, बहुत आपादक, शरूद है, चिकन करी, इसमें चिकन जरूरी है, मसाला, तेलगी, जल, चिकन में जन्दूओं से मिलता है, तेलगी, इपोदे या जन् चाबल, पौदा से चीनी, यह आपका धानगा खेत, गहमुका खेत, गहमुका परिवान, घी, पनी, यह दई का उपयोग संसार के पितेक चेत में किया जाता है, कि आप कुछ अन्न जन्तूओं के ना पता सकते हैं, जो हमें दूद देते हैं, बता दिए, गाय, बैस, पौद, बेड, इसी तरह एक, ठीला, भोजन के रूम में पौदों के भाग और जन्तूद पाद, पौदी हमारे भोजन का एक मुक्सरोत है, हम पौदे कि कौन से भाग का उपयोग खादबदार्द के रूम में करते हैं, हम पत्तियां, बाली अनेक सब्जियां खाते हैं, क कभी आपने सीता पल, कासी पल भी गोटें से, पूलों को चावल की पिठी में डोगो कर, बतल कर पकोड़ी बना कर खाए, कुछ पौदे के दो यादों से अधिक भाग खाने योग गोते हैं, को धारन के लिए सरसों के बीच से हमें तेल प्राप्त होता है, इसकी पत्तियो यह पादब में खाने योग भाग, यह है इसका फल, तना हो गया इस्तम पत्ति, कलिका, इंटर नौड ए नौड, प्राथमिक मूल और यह है आपकी दुद्धियक मूल, ठीक, यहां तक इसे मूलतंत कहते हैं, उपर पेहुरतंत कहते हैं, क्रिया के लाप, फोर, साइड़ी एक मैं सुचिवा दिख सभी खात बदात हूं, बैसे उन संगट्टों को चांट दिया, जिनका स्रोथ पोध होते हैं, इस पोधों के किन भागों से फराप्त होते हैं, जैसे मोजन के रूम में पोधे के बाग, बैगन कभरता, बैगन, मि में संगठत देता है, फल होता है, ठीक है, तेल, मुण, फली, सरसुं, सोयावी, या किसी अन पोधे से बीच से मिलता है, ठीक है, जैसा कि आपको पता होगा, कि अपने आसपास के अन्जान पोधों पर यह देखने के लिए परिक्चन ना करें, कि बुखाने योग हैं या मुंग करिया कला पांच है, मूंग चने के कुछ सूखे बीच लीजे, अब इन में से कुछ बीजों को चल से भरे एक पात में डाल दें तथा एक दिन के लिए छोड़ दीजी अंगले दिन जग को पूरी तरह निरकाल दें बीजों को गिलास में रहने में उन्हें एक गीले कपड़े में लपेट कर एक और रख दीजी अब क्या आप बीजों में कुछ परीवतन देखते हैं क्या एक चोटी सी सपेद रच्तरचना बीज से बाहर निकलती है यह आपको दिखी रहा हो यह आपको अमोग है और इसे पानी में ब्रूग नेके बाद यह अंकुरित हो गए हैं यदि हाँ तो यह बीज अंकुरित हो गए हैं यदि नहीं तो बीजों को पानी में दोएं पानी निकालने और गिले कबड़े से ड़कर अंगले दिन के लिए उन्हें छोड़ने क्या उस दिन आपको बीजों से बाहर निकलता हुगा एक छोटा सा अंकुर दिखाई देता है अंकुर को सावथानी से दोकर आप इन्हें खा सकते हैं यह वाले पीजा सकते हैं इनमें कुछ मसाले मिलाने पर खाने के लिए एक स्वाधिष्ट अलपार्व तेयार हो जाता है ठीक, अब यह आप इसी तरह चने हैं चने को पानी में डालते हैं उसके बाहले निकालते हैं तो अंकुरित हो जाते हैं क्या आप जानते हैं कि सहध कहां से आता है सहर, हाँ एक ऐसे उत्फादित होता है, कि आपने एक मदुमक्खी का अच्छाता देखा है, जहां बहुत सी मदुमक्खियां बेन-बेनार करती है, मदुमक्खियां फूलों से मकरंद, मीठे रसे करती हैं, और इसे अपने चत्त में भंडारित करती है, छत्ते में भंडारित हैं ताकि पूरे बस इसका उप्यों किया जा सके हम इसे चत्तों में मधुमक्षियों द्वारा बंडायत बोजन का सहथ की रूम में उप्यों करते हैं यह आपका देखी रहा हुए ठीक है यह उसका रिप्टी भी है जब हट जाएगी तो इस तरह का में मिल जाएगा ठीक है इसी में आपका सहथ निकलता है पता है अगर आप लोग गांव से हो तो मुझे लगता है भी बहुत जानदा समझ में आता होगा कि यह आप लोग पैक्टीकली हैं वहां देखा होगा आप अब बात करते हैं जन्तू क्या खाते हैं जन्तू खाते क्या है आंके क्या आपने क ऑफर में कोई ऐसा पालतू फसू है जिसकी आप देखबाल करते हैं कुट्ता विल्ली भैस या बक्री फिर आपको इसकी जानकारी भी आवस्थ होगी कि आपको पालतू जानबर क्क्या खाता है अन्य जंतू क्या कहते हैं क्या आपने कभी गिलैरी कभूतर छिपकली या नाम लेखे हैं, उन में से कुछ जन्तुओं द्वारां खाय जाना वाली बोजन भी लेखे हैं, फैस जैसे, एक घास खली, बोसा अनाज पत्ती खाती है, बिल्ली, छोटे जन्तुओं पक्ची दूद खाते हैं, चुबा जैसे आपका, गेंगों के ये भी खाता है, बिस्कु कुछ द्यान से देखिए, इसके जन्तुओं तीन बर्गों में व्रभाजित किया गया, पहले बर्ग में केवल उन जन्तुओं के नाम लिखे हैं, जो केवल पोधे और उत्पाद खाते हैं, उन्हें साकारी जन्तु कहते हैं, जहां कुछ जन्तु यसे हैं, जो दूसरे पर आट जातों कि पॉदे और पॉदोर्षी उतपाद को साकारी जनतुप कहते हwość यहां कुछ जनतू यहां कुछ जनत्व यह की यह सब्राव्य0 का सब्राई यह निर्का क्या है यहां को सब्सक्राअन। वर जन्तु दोनों ही होते हैं इन्हें तीसरे बर्ग में रखते हैं इन्हें सर्वाहरी कहते हैं मानों भी एक सर्वाहरी है गाया आपका साकाहरी है सेर आपका मासाहरी है कोवा आपका साकाहरी है हम जानते हैं कि हम एसे बहुत से लोग ऐसे हैं जिन परियाप भोजन नहीं मिलता है हमैं ऐसे उपायक भोजन चाहिए यहीं परियाप नहीं होगा बलकि हम Tuya से भी उपाय कोजने चाहिए जिन से यह सुनश्यत हो कि यह होजन हम मैं से पिते को आसानी से उपलब्द हो सके तो आज हम लोगों ने देखा है प्रमुक सब्द कौन कौन से देखें संगठक जो दो चार मतलब जैसे चाबल में आपका चाबल और जल मिलाके इसे ही संगठक क मिलाके परिभाथा सीख लई हम लोगों क्यों हमें यहीं समझाए गया है साहरान से इसका क्या है भारत के विभिन के देशों में खाये जाने बाले भोजन में बहुत अधिक पेवित्ता है क्योंगी आपकी जैसी बहुत बहुत हो ली दिसा होगी उसी तरह आप लोग भोजन करेंगे हमारे भोजन के मुख सरोत पौधे तथा जन्तु जो जन्तु के बल पादप खाते हैं उन्हें हम लोग साकाहरी कहते हैं जो जन्तु के बल जन्तु को खाते हैं उन्हें हम लोग मासाहरी कहते हैं जो जन्तु पादप तथा दूसरे प्राणिक दोनों खाते हैं उन्हें हम लो डाउनलोड करते रहना तो यह था हमारा फर्ष्ट चेप्टर आने हम लोग बात करने बाले हैं भोजन की गटक की बारे में चलिए तो हम लोग बात करने हैं NCEIT कर्च अच्छाटवी की बिज्ञान के बारे में ठीक है तो इसमें अभी तक हम लोग एक चेप्टर ततम कर चुके हैं भोजन यह कहां से आता है इसके बारे में लोग बात कर चुकी है आज हम बात करने बाले हैं भोजन के गटक के बारे में किसका भोजन के गटक याद रखिए NCEIT से संब्दीत आपके जितने भी लेक्चर हैं वो सभी NCEIT पूर्ण कबरेश के नाम से आपकी जो पिलेलेक्ष्ट सूची है उसी में दली हुए हैं भोजन के गटक अध्याय एक में हमने क्या बड़ा उन खात बदारतों की सूची बनाई थी जिने हम खाते हैं भारत के विमिन भागों में खाये जाने बाले भिन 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 बेंजनों के बारे में भी हमने बताया था इन्हें मानचित में अंचित किया गया था इस पेकार के भोजन में चपाती दाल और बैगन कबरता हो सकता तो दूसरे में चाबल साबर तथा भिन्डी हो सकती है इसके अधरिक अन्न भोजन में भी अप्पम मचले तथा सब्जियां हो सकते हैं जिस भोगोले की स्तिति में आप रहते हैं उसी की तरह उसी के अनुसार आप लोग खाना खाते हैं आम तोर पर हमारे आहार में अन्न से बड़ा बना कम से कम एक ब्रण्जन होता है दूसरे खात पदायतों में दाल या मास्क कोई ब्रण्जन तथा सब्जी हो सकती है इसमें दई मठा अचार भी सामिल हो सकता है इस तरह के अहार के कुछ उधारन शाइड़ी में दियेगों कभी कभी हम अपने भोजन में वस्तुता इन बेंजनों को नहीं लेत पाते हैं यदि यह हम मात यात्रा में हूं तब हम वही खा लिते हैं जो रास्ते में अपलब दो हमें से कुछ लोगों के लिए यह संभाव नहीं हो पाता है कि इस तरह के पिविद्बेंजन हर समय खा सकें आहार में विविद्ब खाद पदार्तों के इस तरह के विद्रन का कोई ना कोई आधार होना चाहिए कि हमारे सरीर को विसे इस पेवजन के लिए विविद्ब फिकार की भोजन की आवस्ता होती है विवेन विकार की खाद पदार्तों से, पदार्तों में होता क्या है? पंजाब, विवेन चेतनों राज्यों के कुछ सामाने बोलें, ठीके उसकी भावलिक इस्तिति के अनफार पंजाब में आपकी मक्के की रोटी, राजमा, सरसों का साग, अन्न बेंजन में दही और गी, आन्द पिदेश में चाबल, अरहर की दाल या रसं, कॉंदरो, मठा, गी अचा हम जानते हैं कि पित एक बंजन, एक या एक से अधिक पकार की कच्ची सामग्री से बना होता है, जो में पात्पों या चंतुओं से मिलते हैं इस गच्ची सामगरी के संगटक क्या है इस कच्ची सामगरी में हमारे सरीर के लिए कुछ आवसक गटक होती हैं इन गटकों को हम पोसक कहते हैं हमारे गज़न में मौकत पोसक कारगुईडरेट, वसा, प्रोटीन, भीटामिन, खनेल लवड हैं इसके अतरिक हमारे बोजन में रूप छांक था जल्बी सामिले जिनकी हमारे सरीर को आवस्टता होती है क्या सभी खात पतालतों में इस सभी पोसक उपलब्द होते हैं कुछ साधारन विदियों से हम या जान सकते हैं कि कच्ची सामग्दी या पके हुए बोजन में कौन सा एक या ओदिक पोसक उपस्टत हुता हैं कार्बो हईड़ेंग प्रोटीन तथा बसा की परीक्षन अन पोस्टकों की परीख्चडों की अब्एक जसरल है इन परीख्चडों को करने के लिए आयोडीन और कास्टिक सोडा विलن की यावस्टता होगी आपको कुछ परक्नेलियों कि एक डॉपर की भी आज़ता होती है इन परीक्षणों को पके हुए भोजन तथा कच्छी सामभग्री पर करें इन परीक्षणों सिप्राप्त पिच्छेडों को नीजन परीक्षणों को सावधानी से किजिए किसी भी रसायन को खाने या चकने का पिरयास मत किजिए यदि आवस्त हो कि तो बिलियन ततकाल उफिल्प्त नहीं है तो आपकी अध्यापक निम्नविदी से उपने तेयार कर सकते हैं आईए बेपर ने खाद पदालतों की जाच करके देखें जिसमें कार्भो हाइडेट उपस्ते थे कार्भो हाइडेट कई पिकार क्यों होते हैं कुमारे वोजन में पाई जाने वाले मोख के कार्भो हाइडेट मंड तथा सरग करा के रूम में होते हैं यदि किसी खाद पदात मंड है तो इसका मतलब आसानी से परिक्षण कर तकते हैं आयोडेन का तनूब बिलेन बनाने के लिए जल से आधी भरी परकनली में कुछ भूनी भूने टेंचर आयोडेन को मिला दिया जाता है कॉपर सलफेट बिलेम, 100mm जल में दो गराम कॉपर सलफेट भूने से बनता है 100mm जल में 10 गराम कास्टिक सोडा भूने से हमें angled के परिक्षण परिक्षण के लिए खाद पदात है, कच्छी सामक्री की अलब मात्रा लेज़े इसमें तनु आईवरीन बिलेन की दो-तीन बूने डाली है, खाद पदारतों के रन में होने बाले परिवर्ण को देखिए, क्या है नीला या काला रन मंड की उपस्तिति को दरसाता है, ठीक? इस परिक्षन को किसी अन्न खाद पदारतों के साथ दोहरा हैं और जाच कीजिए कि इसमें मंड है ठीक? यहां समझाने की यह कॉसिस की गई है, किसी पदारत में कोई अगर खास पदारत है, तो उसमें कौन-कौन से पोसक्तत हैं आपकी, वह इनकी पहचान क्या है आकर इनी स सब्दों को समझाया जा रहा है अब जैसे कि आपका प्रोटीन के लिए परिक्षन, प्रोटीन के परिक्षन के लिए किसी खाद पदारत की थोड़ी मातरा लीजिए, जिस खाद पदारत का परिक्षन करना है यह दिवाइफोस है, तो पहले उसका पेश्ट अथवाद चौ प्रोटीन को एक साफ प्रखनली में डालने और दस प्रोटीन जल डालकर उसे अच्छी तरह हिलाएं, आप दोपर किसायता से प्रखनली में दो बूंत कॉपर सलफीट का बिलियन तथा दस बूंत काश्टिक सोड़ा का बिलियन डालिए, अच्छी तरह हिलाकर कुछ परखनली, बैगनी लंक का होगया है, बैगनी रंक खादबदार्था में प्रोटीन की उपस्तिती को दरशाता है समझ में आए कि बैगनी रंग जो होता है खाद पतार्थ में प्रोटीन किया उपस्तिती को दर्जाता है ठीक है और जैसे इसी तरह आपका बसा के लिए परिक्षण दिया गया है खाद पतार्थों कि अलग मात्रा लेजिए इसे एक कागज के टुकड़े में लपेट कर पतार्थ के सामने लाएं कि आपको इस दब्बे से उकर आने वाला धुंदला प्रिकास दिखाई दिता है कागज पर तेल का धब्बा खाद पतार्थ में बसा की उपस्तिती दर्जाता है समझ में आया अगर पतार्थ में तेल का तेल है उसमें बसा की उपस्तिती को वो द कुछ समय के लिए कागज को सुखा दीजे ताकि यदि पदायत में उसे कुछ जल आया हो तो वह सूप जाए इसके बाद यदि कागज पर तेल का कोई धबा ना रहे तो यह पता चलता है कि खाद पदायत में वसा उपस्तित नहीं है यह परीच्ट क्या दर्साते हैं क्या वस कि पोसक कार्बोहाइडेट प्रोटीन बसा के लिए खाद पदारतों का परिक्चन किया था विटामिन तथा खने लवड जैसे अनपोसक भी हमारे विवेन खाद पदारतों में उपस्तित होते हैं विवेन पोसक हमारे सरील के लिए क्या करते हैं जो पोसक पते हैं यह हमार प्रेसरी को उर्जा प्राप्त होती है वसा से भी हमारे उर्जा प्राप्त होती है में बास्ट भी किया है कि कार्बो हाइडडेड की तुल्ना में वसा की समान मात्रा से में अधिक उर्जा प्राप्त होती है वसा और वसा और कार्बो हाइडडेट भोजन को उर्जा देने वाला भोजन भी कहती है यह आपका सकरकंद है, यह आपका आलू है, कार्बो हाइडडेट के सरोथ है थीआ यालु है गन्णा है आपका पपीता हैं तरभूच है आम है मक्का है ठीक बाजरा है चाबल है ग्यमू है इनसे मां गारो हैटृट हुआAR्ट है कारो हटरे गिर और तेल, या मैं तेल, सहसुग, मास की बात करना हैं, पभी मास है, मचली, दोध, क्रेम, मक्का, वसागे प्रमक सरोत है, ठीप है, यह हैं आपके बिटामिन के कुछ सिरो, प्रोटीन, यह पी प्रोटीन के सरोत है, मोंगो, प्रिचाय, चना हुआ, आपका, तुवयर हो, हो राजमा हो, सोयाविन हो, मतर हो, मास हो, मचली हो, पनीर हो, अंडे हो, तेल की बात करें तो आम, पपीता, बिटामिन आपको आम से भी मिलता है, गाजर से, पपीता से, ठीक है, और अब हम बिटामिन B की बात करें, बिटामिन A, आम, गाजर, पपीता से मिलता है, ठीक है, बिटामिन जो B है यह हमें ग्यांओं व्यक्रिद चावब से मिलता है बिटामिन C है जो आपका संत्रा, टमातर, अंग्रून, मेरिच, नीवी, नेवी आन्ला में होताई सबसे जदा बिटामिन आपका किरесяँ बिटामिन D की बात करें तो यह होता है और मचली में टेका मख़न दूर में होता है विटामिन C का सबसे ज्यादर शरू हमें सूर से पराप्त होता है तो प्रोटीन की आवस्षत्था शरीर की पित्थी प्रोटीन के आवस्ता सरीर की पित्थी तत्म स्वस्त रहने के लिए होती है प्रोटीन एक भोजन को प्रया सरीर वर्धक भोजन भी कहते हैं प्रोटीन एक भोजन को क्या कहते हैं सरीर वर्धक भोजन विटामिन लोगों से हमारे सरीर की रख्चा करते हैं विटामिन हमारी आंक, अस्थियां, दांत और मसूरों को सवस्त रखने में भी सहायता करते हैं विटामिन बैसे कई पेकार के होते हैं जिनने अलग अलग नामों से जाना जाता है इन में से कुछ को बिटामिन A, बिटामिन B, बिटामिन C, बिटामिन D, बिटामिन E तथा बिटामिन K के नाम से जाना जाता है बिटामिनों के एक समोग को बिटामिन B कॉम्पलिक्स कहते हैं हमारे शरीर को सभी बिकार के विटामिन के अल्प मात्रा में आवस्चता होती है। विटामिन A हमारी तुछा तथा आँखों को स्वस्थ रखता है। विटामिन C से रोगों से लड़ने में हमारी मदद करता है। बिटामिन C, बिटामिन D हमारी अस्थियों और दांतों के लिए केलसियम का उप्योग करने में हमारे सरीर की सहायता करता है। आयोवीन से यह आपका सरोथ हैं आयोवीन की ठीक हाद रखो फर शाहे पालगो। हमारे सरीर में सूर के उबस्तिती से बिटामिन D बनाता है। इन दconoह कोई पी शूर के पेकास में नहीं रह udah पाता है। जिससे लोगों में इसकी खमी हो जाती हो। दिदमगों, लोहे के कुछ सिर्orts है, ठीओ? केल्दियम के कुछ सिर्त है, हमारे सनीर में खनेज लबणों की यावश्य सकता अल्भमातराग में होती है, शरीर के उचित विकास तथा अच्छे स्वास्ट के लिए पिते खने जिलबड की यावड़ सकता होती है अधिकांस खात पादार्थों में एक से अधिक पोसक तत्त होते हैं फिर भी किसी कच्छी सामाग्री में एक निश्चित पोसक तत्त की मातरा दूसरे पोसक मातरा से अधिक हो सकती है वो धारन के लिए चावल में हाइट्रो कार्बो हाइडरेट की मातरा दूसरे पोसकों से अधिक होती है इस आधार पर हमें कह सकते हैं कि चावल, कार्बोहाइडरेट सम्द्ध भोजन है इन पोसकों के अलावा हमारे सरी में को आहारी रेसों तथा जलकी भी आवसकता होती है आहारी रेसे रुपचान्स के नाम से भी जाने जाते हैं हमारे खाने में रुपचान्स की पूर्ती मु मुक्ष्रोज सावुत खादान, खाद्यान, डाल, आलू, ताजे फल और सब्जिया हैं। रोप्षांस हमारे सरीर को कोई पोसक पिदान नहीं करते हैं। फिर भी है हमारे भोजन का आवत्सक अवयव हैं। इसका आयतन बढ़ा देते हैं। रोप्षांस बिना पचे भोजन क को बाहर निकालने में हमारे सरीर की साहता भी करते हैं। जल भोजन में उपसे पोसकों को आवसोसित करने में हमारे सरीर की साहता करते हैं। यह कुछ अपसिष्ट पदार्तों जैसे मूत तथा पसीने को सरीर से बाहर निकालने में साहता करता है। सामानता हमारे सरीर को जि उसके अत्रिक्त हम जो भी भोजन पकाते हैं उसमें भी पानी का प्योग होता है एक टमाटर अत्वा नीवू जैसा कोई फल लें इसे छोटे-छोटे दिस्टों में काट लें क्या ऐसा करते समय आपकी हाथ गीले होते हैं जब भी आपके घर में किसी फल या सब्जी को काटा जाता है तब ध्यान पूर्वग उसका निरिक्षन करें क्या ऐसा करते समय आपको किसी ताजे फल या सब्जी के बारे में पता चलता है जिसमें पानी की मातरा नहीं होती हम देखते हैं कई-कई-खाथ-पदायातों में जल होता है कुछ सीमा तक हमारे सरीर के लिए आवस् सामानता पूरे दिन में जो कुछ भी हम खाते हैं इसे आहार कहते हैं हमारे सरीर की विर्दी और अच्छे स्वास्त को बनाये रखने के लिए हमारे आहार में वे सभी पोसक्तत उचित मातरा में होने चाहिए जिनकी हमारे सरीर को आवस्यक्ता होती है कोई भी पोसक्तत ना आवस्ता से अधिक हो और नहीं कम हो। हमारे आहर में परयाक्त मात्रा में रुप्छांस तधन जल्बी होना चाहिए। इस पेकार के आहर को संतुलित आहर करते हैं हम लोग। क्या आप सोचते हैं कि पितेक आयूबर्ग के लोगों को एक ही पेकार के आहर की आवस्ता होती है। क्या आप यह भी सोचते हैं कि हमारे संतुलित आहर है हमारे सारीरिक कार पर निर्वर करता है। एक सब्ताई की आवदी में आप जो भी खाते हैं उसका एक चार्ट तियार क किति दिन जो भोजन आप करते हैं उसमें से सभी पोसकत अपस्तित हैं डाल मोंफली सोयावीड अंकुरित बीज किडविद भोजन दश्चन भारतिय भोजन जैसे इतली आटे का मिस्टा रोटी थेपला अनाल वद्दालों से बना केला पालक सत्तु गुड उपलब्द उचित पिकार के अन्न भोजन कई पोसक उपलब्द कराते हैं इसलिए कोई भी ब्यक्ति अल्प बेर में भी संतुलंग आहाल खा सकता है उचित पिकार का भोजन करना ही परयाप्त नहीं है इसे उचित तरीके से पकाना भी जरूरी होता है पोसक तक तो नश्ट ना हूँ क्या आप जानते हैं कि पकाते समय कुछ पोसक नश्ट हो जाते हैं छिलका उतार कर यदि सब्जियों और फलों को दोया जाए तो यह संभाव कि उसमें उनके कुछ बिटामिन नश्ट हो जाए सब्जियों और फलों की तुच्या में कई महत्कून बिटामिन तथा खनिज लवड होते हैं चाबाल और दालों को बार बार दूने से उनमें उपस्थित बिटामिन और कुछ खनिज लवड अलग हो जाते हैं कि अगे हम सभी जानते हैं कि पकाने से में बोजन का स्वाद बढ़ता है इसे पचान्य में आसानी होती इसके साथ पकाने में कुछ ओशक तक्नों की रहाँ हो सकती है यदि जल का उपयोग किया जाता है вдब contractor और बार में उसे फेक दिया सब्ची सब्जियों को समलित करें बूजुओं ने पूछा कि हम हर समय वसायुक्त खाना इस सर्वोत्तम भोजन हैं एक कटोरी कार्वो हाइडरेट भोजन की अपिप्चाई कटोरी वसायुक्त भोजन अधिक फूर्जा देता है चैसा नहीं होता अता उसने तली हुई चीजें समोसा पूरी मलाई रबड़ी पेड़ा आधि पिचर वसायुक्त भोजन ही खाया है इसके अलावा कुछ नहीं क्या आप सोचते हैं कि वह ठीक था नीशन्दे नहीं इतना अधिक वसायुक्त भोजन खाना हमारे सरीर के लिए ठीक है प्यादर कि अभाव जन रोग एक भैक्ति खाने के लिए परयाप्त भोजन पा रहा है लेकिन कभी कभी उसके भोजन में किसी विसेश पोसक की कमी गो जाती है यदि यह कमी लंबे अवधी तक रहती है तो वह भैक्ति उसके आवाव से गर्सिस हो सकता यह कि आधिक पोसक का अभाव हमारे सरीर में रोग अत्वापिक करती का विक्रितियां उत्पन कर सकता है बे रोग जो लंबी अवधी तक पोसकों के अभाव के कारण होते हैं उन्हें हम लोग अभाव जन रोग कहते हैं क्या कहते हैं बे रोग जो लंबी अवधी तक पोसकों के प्रोजन हम रोग कहते हैं यदि कोई व्यक्ति अपने भोजन में परयात प्रोटीन नहीं ले रहा है तो उसे कुछ रोग हो सकते हैं जैसे कि ब्रद्धी का अवरुद्ध होना चेहरे पर सूजन बालों के रंग कवड़ना तोचा की मिमारियां और पेचिस आदी यदि प्रो बहुत दुबला पतला हो जाएगा वह इतना दुबला दुबल हो जाएगा कि चलने भी आसमर्थ होता है विभिन बिटामिनों और खनिक लपड़ों के अभाव से विभिन रोग अत्पा बिक्यतियां हो सकते हैं सभी आभाव जन रोगों की रोग थाम संतुलित आहार लेन से की जा चकती है इस अध्या में हमने स्वंग से यह जानने की कौसिस की है कि विभिन चित्रों के बोजन में इतने अधिक बिवित्ता होते हुए भी आहार में पोसक तत्तों का वित्रण समान है या वित्रण हमारे बोजन में आवस्तिक पोसक तत्तों की उपस्तित उपस् पेड़ता दृष्टी हींता होती है कमजोड दृष्टी अंधेरे में कम दिखाई देना कभी-कभी पूरी तरह से दिखाई देना बंद हो जाता है विटामिन भी बन की कमी से बेरी-बेरी रोग होता है दुर्बल पेस्तियों और काम करना है कि उड़ जामें कमी विटामिन C की कमी से इसकर भी होता है मसोणों से खोन निकलना गाव भनने में अधिक समय का लगना विटामिन C की कमी से होता है विटामिन D की कमी से लिकेट्स होता है अस्तियों का मुलायम होकर मोड़ना केल्सियम की कमी से अस्तियां और दंत चह होता है कमजोर अस्तियां औ तॐ होता है गhmm और भी कहते हैं इसे गरादन गर्दन की जो ग्रंथी का होती है वो फूल जाती है saun में मास्टक दिखलांगता होती है लोही की कमी से अरक्तता होती है कंजोरी आती है ठीक है इसमें हम लोगोने देखा है संत्तोल इन हर के बारी में भीचाना है वेरी वेरी लोग के कार्भो हाइडेट को भी देखा है, उर्जा को देखा है, वसा को देखा है, खनिज पदालतों को देखा है, पोसक तत्तों को देखा है, प्रोटीन को भी देखा है, लोग छांस को देखा है, इसकर भी को देखा है, मंद को देखा है, और वेटामिन को भ इनके अत्रिक्त भोजर में आहारी रेसे तथा चल भी होता है कार्बोवाइडिर्ट तथा वसा हमारे शरीर को मुख रोग से उज़ा बिनान करते हैं प्रोटीन तथा खनेज लवण की आवसकता हमारे शरीर की गिद्दी तथा अनूर रक्षण के लिए किया जाता है विटामिन हमारे शरीर को रोगों से रख्चा करने में साहता करते हैं संतुलित आहार में हमारे शरीर के लिए आवसक सभी पोसकत्तों तथा पर्याप्त रुप्छांस और जल्द उचित मातरा में पश्तित रहते हैं हमारे आहार में लंबी यवदी तक एक या अधिक पोसक्त अत्रों की नियुंता से विश्टिष्ट रोग अत्व अभिकार उपन हो सकते हैं। फिरसे यही बोलूँगा मैं तो कि इसमें समझाने लाग कुछ भी नहीं है। बहुत ही साधारन समद्व में लिखे हैं। मुझे खुछ समझ में नहीं आता है कि मैं आप आप लोगों वह समझाओ कैसे। क्योंकि आप लोग नॉर्मल है वह समझ में आ जाता है। मेरा उत दिश सरफ इतना है कि आप या तो कहीं से डाउनलोड करके या पर कहीं से खरीद के बुक्स एक बार नॉर्मल पढ़ लीजे। या एक आग बार सुन लीजे एक दो बार। अपने आप समझ में आ जाएगा। फिर से बोला हूं कच्छा आटवीज तक की जो भी NCEIT बुक्स हैं यह आपका concept के लिए करेंगी। इनसे डारेक्ट कोई IES में आने वाला नहीं है ना PCS में। जो नौ से बारह होती हैं वो हमारी लिए बहुत महत्तपून होती है। वहां जो भी समझाने लाइक होगा मैं समझाओंगा और आप भी समझाएं ठीड यह आपकी अभ्यास के लिए questions हैं देखते रही हैं। और आपकी टेलीगराम पर डाल दी मैंने PDF ठीक है। डाउनलोड कर लेना। तो यह था हमारा दूसरा चेप्टर। आने बात करेंगे तंतु से ववस्त तक। ठीक है। चलिए तो हम लोग बात कर रहें थे NCEIT कर्चा चटवी की बिग्ज्यान के बारे में। ठीक है। तो इसमें अभी तक हम लोग दो चेप्टर कदम कर चुके थे। पहला चेप्टर था आपका भोजन, यह कहां से आता है। दूसरा था भोजन के घटक। इसमें बात करेंगे हम लोग तंतु से वश्त तक। याद रखिए, आप लोग इसमें समझाने लाइक जाना कोई टेम्स नहीं है, नहीं जैसे कोई कठिन सब्ते हैं, जो आपको समझ में ना है। मैं यही कहूँगा कि एक दो बार इसे कहानी की तरह पढ़ लीजे या फिर सुन लीजे, क्योंकि आपके कॉंसेप्ट किलियर हो जाएंगे इतने में। क्योंकि यह कहानी के रूम में आपको जो भी मत्वूम सब्त हैं, उनके बारे में समझाए गया है। तो चलिए देखते हैं हम लोग, पहेली और भूजो ने अपने स्कूल में आयोजित की गई बिज्ञान, पिस्नोत्तरी, पिती यहुगिता में पिथम पुरुसका जीता, बे दोनों अत्यदे उत्यजित थे। उन्होंने प्राप्थवी पुरुसका राती से अपने माता पिता के लिए वस्त खरीदना कर निश्चे किया। बे कपड़े की दुकान फो वस्त सामगरी की विस्तत्य विवित्ता देख कर उलजिने में फस गई। दुकानदार ने उन्हें यह समझाया कि कुछ कपड़े अथ्वबस्त सूती हैं जो कुछ तो कुछ संसलेश्ट किंतिम हैं। इसके पास उनके पास पुनी मफलर तथा साल भी थे। दुकान में बहुत सी रेसमी साडियां भी थे। पहली तथा बूजो अत्य देख वो तेजित दिखाई दे रहे थे। उन्होंने इन कपड़ों को इसपास किया और उनके बारे में जानकारी प्राक्त की। अंत्य में उन्होंने एक उनी मफलर और एक सूती साड़ी थी। कपड़े की दुकान का भिरमर करने के पश्चा पहली और भूजो ने अपने आसपास बिविन पेकार के वस्तों को ध्यान में से देख देखना आरंग किया। उन्होंने देखा कि बेड़ सीट, विस्तर पर विच्छाने की चादर, कंबल, परदे, मेज़ पोस्त, तोलिय और जाडन, डस्टर आधी ये सभी भिन भिन पेकार के कपड़ों से बने हैं। यहां तक कि उनके अपने वस्ते बोरे भी किसी पेकार के वस्ते से बने हैं। उन्होंने इन सभी वस्तों की पहचान सूटी उनी, रेसम, अत्वा संसिलश्ट किंदिम के रूम में की, क्या आप इन वस्तों बस्त्रों से कुछ की पहचान कर सकते हैं। यहां आपको समझाए गया है कि हमारे बस्ते किस से किस से बन सकते हैं। को बन से हो सकते हैं। कहानी की रूम में यह है। अब बात करते हैं बस्तों की विवित्ता, बस्त्रों की विवित्ता। अपने पास के किसी दर्जी की दुकान का भेमर कीजिए, सिलाई के बाद बचे कपड़े की कत्रन एकत्तित कीजिए, कपड़े की पिते कत्रन को इस परस करके उनके इस परस का अनुभाव कीजिए, दर्जी की साहता से उसे पूँच कर कुछ कपड़ों पर सूधी, रेजमी, उनी संसलेश्ट के लेवल लगाने का प्रियास कीजिए क्या आप यह जानना चाहते हैं कि यह बिविन कपड़े किस बिकार की बनती हैं जब आप किसी कपड़े का ओलुपन करते हैं तो वह एक सत तुकड़ा पितीत होता है तो यह सूती कपड़े का ओवही टुकड़ा चुनिये जिस पर आपने क्रिया क्ला एक में लेवल लगाये इसके सरे पर कोई धीला धागा या तागा दूनने का प्रियास कीजिए इसे बाहर कीजिए यदि कोई धीला धागा दागा दिखाई ना दे तो फिर नतबा सुई की साहता से या एक तागा धीरे धीरे बाहर कीजिए कर चकते हैं हम यह देखते हैं कि तागों की ये साथ विवस्थित करने पर वस्थ बना है क्रिया क्ला सेकेंड तंतु किसी सूती कपड़े के टुकड़े से कोई तागा बहार निकालिए इस तागे को टुकड़े को मेज पर रखिए इस तागे के टुकड़े के एक सिरे को अपने लड़ीयों में विभाजित हो जाता है इस तरह देख रहा है कि तागा पतली लड़ीयों में विखंडित हो जाता है हुँ है त degli प्रवर पिरूने डाल्लें डालने कप्रियास करने हैं है आपने ऐसा ही फिक्चे किया हुगा कही भार तागे का कंशी कुछ पथली लड़ीयों में बिवा जाता है ऐसा होने होनने न पर तागे कोछी के नौक से गोजारना कठिन हो जाता है, धागे की ये दिखाई देने बाली पतली लड़ियां भी और अधिक पतली लड़ियां से मिलकर बनी होती हैं, जिने हम लोग तंतु कहते हैं, वर्स्त तागों या धागों से मिलकर बनते हैं, तधा तागे भी धागे भी आंगे तंतु स कसे मिलकर बने हैं कुछ बस्तों जैसे सूती जूट रेसमी ओनी कि तंतु पादपों तथा जंतूंओं से प्राप्त होते हैं इने हम लोग प्राक्तिक तंतू रहते हैं रुई यत्वा जूट पात्कों से प्राप्त होने वाले तंतूं के उधारने उन तथा रेसम जंतूं से प्राप्त होते हैं उन आपको भेड बकरी की कार्तित उन से प्राप्त होती है इसे खरगोच या या उन्टों के बालों से भी प्राप्त किया जाता है रेसमी तंतु रेसम कीट को कून से खीचा जाता है हजारों वर्स तक बस निर्माण के लिए केवल प्राक्तिक तंतु का यह उपयोग किया होता था पिछले रगबक सौ वर्सों से ऐसे रसायन निक पदात हों जिनका स्रोर पादब अधवा जंतु नहीं है से तंतु का निर्माण तंतु का निर्माण किया जा रहा है इन्हें हम लोग संसलिष्ट संसील लश्ट तंतु कहते हैं पॉलिस्टर नायलॉन एक्रिलिक संसलिष्ट तंतु के कुछ उधारन है कुछ पाद्ल तन्तु रूइए कि आपने कभी तेल के लेंपों के लिए बत्तियां बनाई हैं, इन बत्तियों को बनाने के लिए आप क्या उपयोग मिलाते इस रुई का उप्योग गद्वों राजाईयों अत्वा तक्यों में किया जाता है कुछ रुई लीजिए इसे खीच कर पिथक कीजिए और इसके किनारे को ध्यान से देखिए आप क्या पिच्छे पिच्चर किया एक छोटी पतली लड़ियां जिने आप देख रहे हैं कपास तंतुओं से बनी है रुई कहां से आती है इसे खेतों में उगाए जाता है रुई को साधारन तक कपास के पोदों पोदे वहां उगाए जाते हैं जहां की मिर्दा काली अत्वाज जलवायू ऊश्न होती है क्या आप ऐसे कुछ राज्यों के ना पता सकते हैं जहां हमारे देश में कपास की खेती के जाती है कपास पादक के फल कपास गोलक होते हैं कपास को लटबग नेवो की माप पूर्ण परिपक्त होने के बीच तूटकर खुल जाते हैं कपास आपके पता है गुजरात और महराश्ट के बाद गुजरात महराश्ट रुट्य लंगाना में भी इसकी खेत दिखी जाती है कपास की आपकी आप कपास तंतुओं से ढखे बिनो ले कपास की बीच को देखा जा सकता है कि आपने ऐसा कपास खेत देखा है जो कपास चुने जाने के लिए त्यार हो चुका है इस समय खेत कपास के परी फुलों रोगों से इतना सोईत हो जाता है जिसके ढख जाता है यह आपका कपास पादब खेत दिखराए साधारनता इन कपास बॉलों से कपास को हस्त चैन द्वारा प्राप्त किया जाता है इसके बश्चात कपास से बीजों को कंग तन द्वारा पिथक किया जाता है इस पिक्रिया को कपास ओटना कहती पाराम पर एक डंग से कपास हाथों से ओटी जाती थी आजकल कपाल ओटने के लिए मसीनों का उपयोग किया जाता है यह है आपका देखी बात करते हैं जूट पर्सन क्या जूट पर्सन पर्सन तंतु को पर्सन पादप कितनी से ब्राप्त किया जाता है भारत में इसकी खेती वर्शारी दूमें की जाती है में बारत में पटत्सन को प्रमुकृ से पस्च्च मंगा लिहार असम में उगाए जाते हैं सामानत पट्सना पात फसल को पुस्पन अवस्था में कार्ती हैं फसल कटायी का पात्कों की तनों को कुछ दिनों पिता कर्द दिया जाता है यह है आपका पट्सन पादक बस्त बनाने से पहले इन सबी तंतुओं को तागों धागों में परिवर्थित किया जाता है यह आपका चर्खा है रोई से तागा बनाना सोती दागे की कटाई तागे या दागे की कटाई आप सेम सोती दागा बनाने का प्रियास कर सकते हैं एक हाथ में कोई रोई पकड़िये दूसरे हाथ की अंगूटे तर्जनी के बीच कुछ रोई की चुटकी भरिये और इसे धीरे धीरे रोई से बाहर की और खीचिये रेसों को लगातार एटते भी रही है तो आप दागा बना पाणे रेसों से तागा बनाने की पिक्रिया को कताई कहते हैं रेसों से धागा बनाने की पिक्रिया को क्या कहते हैं कताई इस पिक्रिया में रूई के पुंज से रेसों को खीच कर एटते हैं ऐसा करने से रेस से पास-पास आ जाते हैं। धागा बन जाता है आपका। कताई के लिए एक सरर्वुकति हस्त तकुगा का उपयोग किया जाता है जिसे हम लोग तखली कहते हैं। हाँ सिप्नू क centraleet कताई मेंे उपयोगोंने वाली एक अन्यूकति चर्खा भी है। चर्खे के उप्यों को राष्ट पिता महत्मा गांदी ने सुदक्ता अंदुलन के पक्ष के रूम में लोग पुरियता पिदान की थी, उन्होंने लोगों को हाथ कते तावों से बुने बस्तों को पहनने तथा बैटेन की मीलों में बने आयतित कपड़ों को बहसकार करने के लिए प्रोफसायट किया जब, खादी के पिचलन को बढ़ावा देने के लिए भारसरकार ने 1956 में संगठन का निर्मान किया, जिसे खादी एवन ग्राम उत्देव आयों कहते हैं लोगों, बेहत प्यमा ने धागों की कताई का कार कताई मसीनों की साहता से किया जाता है, कत इनमें दो प्रमुक बिदिया, बुनाई तथा बनाई जाता है, बुनाई, आपने यह ध्यान दिया होगा कि बस्त दागों की दो सेटों, जिन्हें इलसाद विवस्तित किया जाता है, से मिलकर बनते हैं, दागों के दो सेटों को आपस में विवस्तित करके बस्त बनाने की विक्रिया को बुनाई कहते हैं विविन रंगों को दो कागच की सीट लीजे दोनों में से 30 सेंटीमीटर लंबाई तथा 30 सेंटीमीटर चोड़ाई की वरगासर सीट काटिए अब इतन दोनों सीटों को आधा ओड़िए एक सीट दिखाया है अनुसार रेखाया है कि दूसरी स सीट का चित बारे दो में दिखाया है सर सीट दोनों सीटों को खी गई रेखाओं के अनुस काटिए फिर सीटों के मोडों को खोल कर इने फैला दीजे एक सीट की पट्टी पट्टियों को एक एक करके दूसरी सीट के कि इस तरह देखें बारे सी में दिखाया नुसार बुनिया पट्टियां बुनने के बश्चत नवुना दिखाया गया है यह आपका स्वेटर बुनाई आपने लेगा होगा अगर आपके गार में कोई मुनता है माम इस तरह मुनाई होती है इसे डंग से द्धागों की दो सेटों को बुनकर बस्त बुने जाते हैं द्धागे बास्ता में कागच की पट्टियों की तुलना में बहुत पतले होते हैं बस्तों की बुनाई करगों पर की जाती है, करगे हस्त पिचालेद और अत्वाब विद्धुद पिचालेद होते हैं, इस तरह, यह आपका हद करगा, एक बिसेस फिकार की बुनाई, कभी-कभी आपने यह ध्यान से देखा होगा, कि स्वेटर किस फिकार बुने जाते हैं, इ किसी तागे को खीच का देखा है, जब आप ऐसा करते हैं, तब क्या होता है, एक लदागा लगातार खीचता चला जाता है, तथा वस्त उधरता जाता है, मोजे बहुसी अन पहनने की बस्तुएं ऐसी बुनाई द्वारा वस्त बने वस्तों से बनाई जाती है, इस पिकार क गुनाई का उपयोग विविने पिकार की वस्तों के निर्मार में जिया जाता है, इन वस्तों का उपयोग पहनने की बिदियां विवित बस्तों को बनाने में होता है, अब बात कर लेते हैं, वस्त सामगरी का इतिया, क्या आपने कभी यह जानने का प्रयास किया है, पत्तियों अत्वा जंदूओं की चर्म खाल और समूर से अपने सरीर को ढखते थे किस किरसी समुदाय में बसना आर्म करने के पस्चात लोगों ने पतली पतली टहनिया तता घास को बुनकर चटाई डलियां टोकडी बनाना सीखा लताओं जंदूओं की उन अत्वा पालों को आपस में हटन देकर लंबी लड़ियां बनाईने इनको बुनकर बस्त तेयार किये पूर में भारतवासी रोई से बने बस्त पहनते थे जो गंगा नदी के निकटवर्थी चित्रों में उगाई जाती थी फलेक्स अभी एक पादब है जिसमें प्राक्तिक तंतु प्राप्त होता है प्राचीन मिस्त में बस्तों को बनाने के लिए रुई अथवा फ्लेक्स की किरिसी नील नदी के निकटवर्टी चित्रों में की जाती थी उन दिनों में लोगों को सिलाई करना नहीं आता था, उस समय लोग अपने सरीर के विविन भागों को बस्तों से अच्छा दित कर लेती थे, लिए सरीर को अच्छा दित करने के लिए कभी विविन डंगों का उप्यों कर देती, सिलाई की सुई की अविस्कार के साथ लोगों दोतियां लूंगियां पग्णियां का बिना सिले बस्तों के रूम में उपयोग किया जाता है जिस पेकार समस्त दिस खाये जाने वाले भोजन में अत्य देख विवित्तक देखने को मिलती है ठीक उसी पेकार बस्तों यो पहनने की बस्तों में भी अत्य देख विवित्ता मि क्या होती है, बस्त कैसे बनते हैं, तंदू क्या होती है, कताई कैसे होती है, बुनाई कैसी होती है, तागा या दागा के बारे में जाना है, पता है आप इन सभी चेप्टरों में आपको यही समझाने की कोसिस की जाएगी, इन ही सब्तों की, जैसे इस चेप्टर में हमें करतू कताई गोनाई दागा के बारे में बताइए इसमें सम्झाने लाइए आप तो मेरी राय तो यहीं बोलती है कि कहीं से डाउनलोड करके एक दोबार पढ़ लीजे या अच्छे से कहीं से सुन लीजे बस इसका सारंस क्या है वस्त सामक्री अतवा वस्तों में बिवित्ता होती है जैसे सोती रेसमी उनी पॉलिष्टर वस्त तागों से बनते हैं जिने तंतूं से बनाये जाते हैं तंतू या तो प्राक्तिक होते हैं या संसलिष्ट, रेसम, ओन और जूट कुछ प्राक्तिक तंतू हैं जबकि नायलोन, फॉलिष्टर, कुछ संसलिष्ट तंतूओं के उधार हैं, रोई और जूट जैसे तंतूओं पाधकों से प्राप्तों किये जाते हैं, तंतूओं से त टेलीग्राम पर डाल दी थी फीडिया, ठीक है, वहां से डाउनलोड करके देखते रहना है, देख लिया तंतू से बस्त तक, आँगे अब लोग बात करेंगे बस्तूओं के समूव बनाना, बस्तूओं के समूव बनाना, तो चलिए हम लोग बात करें, NCEIT कर्चाचटवी की विज्यान के बारे में, साइंस के बारे में, तो इसमें अभी तक हम लोग तीन चेक्टर खतम कर चुके हैं, इसमें बात करने वाले हैं, बस्तूओं के समूव बनाना, याद रुखिए, आपके जितने भी NCEIT से सम्बंदी चेक्टर खतम होते जारे हैं बस्तूओं के समूव बनाना, याद रखिए, फिरसे मैं वही बोलूँगा, कि आप लोग इसे कहानी की तरह सुनिये, पर चाहे पढ़िए, क्योंकि इसमें कोई जाला, ऐसे सब्द नहीं है, कटिन, जो आपको समच में ना सकें, ठीक है, लाश्ट में इसका जूनिसकर्स ह बता ही दिया जाता है, तो जिससे और जो सब्द यूज होते हैं, जो इसने हैं कि हमें परिवासा समझाए गई है, उनके बारे में भी बता दिया जाता है, ठीक है, तो जाना टेंसर मत लीजिए, तो मेरी इस तो सलाह यही है, कि आपको टेलीग्राम पर पीडियेप डाल द दियाता है, तो अगर आप जल्दी में हैं तो वहाँ से डाउन लोड करके पढ़ते रहे हैं, हमारे चारोम और की बस्तुमें हमने देखा है, हमारे भूजन बस्तों में बहूत अधिक विवितता है, हरिस्थान पर इसी प्विवितता बाली अनेक बस्तों होते हैं, हम अप अध्वा गुड भिंडविन होते हैं अपने चारों और देखिए तना गोल आगती की बस्तुएं पहचाने हमारी सुची में बिंड़ प्रकार की गैन जैसे रवड की गैन फोटवाल कंचे समलित हो सकते हैं पियादी हम अपनी सुची में लगवक गोल बस्तुओं को भी समलि इस सोची में उन सभी बश्तू को संभी सकती हैं जैसे आपने सेव की बात की थी बात की ति मान लेजिए छिक की बनी बस्तू आता है तो बार्टी है लंच वॉक्स होने जलपात पाईव इसी विकार कि बहुत सी बस्तूओं को इस शमुब में इस इस्थान मिल सकता है अता समुबाज समुब बनाने के बहुत से भंगे उपय उधारन में हमने बस्तूओं को समुब में उनकी आक्टियों और तथा जिस पदार्त से भी बने हैं कियाधार पर बांटा है हमारी चारों और की बस्तुएं एक अत्वा एक स्यदिक पदार्तों से बनी होती है एक पदार्त कांच दातुमें पिलाश्टिक लकडी रूई कागजपंग मिलदा हो सकती है यह है आपकी देख रहे हैं आई हम ला सकते हैं कुछ बस्तुएं कक्चा की कमरे से या थवा विद्ध्याले की वारसी कतित कर सकते हैं हमारी संग्रे में हमारी पास होगा चाक पैंसिल नोटबुक रवर्ट डर्टर हदोड़ा कील सावन पजी का आरा वैट बल्ला माचिस की डिपी नमक आलू हम बस्तुओं क इसी सूची भी बना सकते हैं जिनके बारे में हम इबल सोची सकते हैं कप्चा की कमरे में ला नहीं सकते हैं उधारन के लिए दीवा वेक्ष दरवाजे टेक्टर और सड़क इस संग्रह में संग्रह से उन सभी वस्तुओं को पितक कीजे जो कागज अत्वा लकडी से बनी ह कि वस्तुओं इन पितरात से से नहीं बनी होते हैं इसी ही कर हम खाना ऑक पकाने में बहुत प्यायुग होनेबाली वस्तौем को बिधक कर सकते हैं आईए हम कुछ अधिक यूज नवद्ध होते हैं इकतित की गई सभी बस्तूओं की सायणी सोची में बनाईए पितेग बस्तू जिन जिन पतारतों से बनी हो उनको पहचानने का प्रियास कीजिए इतनी लंबी सायणी बनाना है जिससे जितनी बस्तूओं संभा है उन सभी के बारे में सूचना एकतित करके लेखना है एक कुटोख हो सकता है एकतित की गई बस्तूओं में से कुछ बस्तूओं की बदारत के बारे में पता लगाना है प्रखिर कार पितीत हो सकता है ऐसे पिकरणों में पदार्थों की पहचान के लिए अपने मित्रों से चगो अभी भाग से विचार में मस कर सकते हैं जैसे पिलेट थाली इस पात काँच पिलाश्टिक अन्न की भी बनाई जाती है पैन आपका पिलाश्टिक धातु का भी बनाई जा सकते हैं कुछ सामान पदार्थ की सूची भी दी गई है इसके अत्रिक आप अपनी जानकारी के और अधिक पदार्थों कोलम में जोड़ सकते हैं अब प्रयास करके अपनी जानकारी के देने को फ्योग में आने वाली उन बस्तूओं के बारे में विचार कीजिए जो मुक्ता इन ही पदार्थों से बनी है उन्हें कॉलम दो में सूची बदगी लगया इन सभी साइणियों में हमें क्या पता चलता है कि पहले हमने इक पदार्थे बनी होती है तो ऐसा होता है कि एक ही बस्तू कई पदार्थों से बनी हो सकती है और फिर एक ही पदार्थ के उत्हिए कि इस प्राप्त करने की आवस्ठता होती है लप देगई बस्ति हैं हो सकती है आपके कुर्सी मेज, बैल, गाड़ी, इसके पजी है, तागज, पुस्तर, नोटबुक, समाचार, खिलोने, किलेंडर, इसी तरह आपके चमड़ा से हो सकती है, बैल्ट, आपके जूते, इसी तरह कि आपके कई बाहने वाले जो स्वेटर होते हैं, जरकन प्दार्थों के गुड़ों के बारे में जानते हैं, कि आपने जानने का प्रियास किया गिलास कपड़ी का क्यों नहीं बनाया जैस क्ता, कपड़े के टुपड़ों के साथ जो पयो haro हमने किया था, कपछत, sorry, अध्यातीन में, उसे याद कीजिए कि और यह ध्यां में हस्ते अप प्रापिती धोप नहीं होगा गिलास मनाने के लिए हमें कांच पिलास्टिक धातू अब कोई ऐसा पदार्थ उस पदार्थ के गुड़ों उपयोग की जाने वाली बस्तूं की पेयोजन पर निर्वाय करता है अता पदार्थों के वह सब गुड़ों क्या हैं जो उसके व्यूद के लिए मत्पूंड होते नीचे कड़ों की विवेजना के गहूब पदार्थ प्राइख दूसरे शेर्विऊ से भेंन दिखाई दीता है लखडी लोहniestाता लोहा तामा एलूमीनियम से बिष्ण दिखा लगे ताह परदुपृवी लोहा तामा एलूमीनियम चमकीली पदार्थ को एक संभू में पितक कीजिए अब जैसे कि आप आपकी सिक्षप पिते पदार्थ को दो भागों में बांकी काटें तारी कटे प्रिष्टों को दियान से देखिए आपने क्या पाया कि क्या इन पदार्थों में से कुछ की तारीक टिफ वेस्ट चमकी ले इन बस्तुम को भी चमकी ले पदार्थों के समगों में समलिक की जिए क्या है अनपदार्तों सेस्पकार करको कोई चमक अत्वा धूति देख सकते हैं जैसे कि संभव सकिं डंक से उने काटिे दात उंहें कि टुग्रों को अनकी धूति दे जो ठीए धूति मान या धूति हिन दूति वान कि हिन फZटान कि सूची वना हिये दरगड़कर यह देख सकते हैं कि दूती वान है यह अत्वा नहीं है पदार्थ जिनमें इस पेकार की दूती होती है बेद धातू होती है लोहा तावाय अलूमिनियम तथा सौना धातून के उधार है कुछ धातूं बहुदा अपनी चमक खो देती है दूती है निस्पर देखाई देती है जब जब आप किसी लोहार अत्वा बरक्सोप भेमर करें तो धातू की छड़ें चड़ों के ताजी कटी प्रेश्टों को देखने का क्रियास करें वह या देखें कि इनमें तो दूती है या अत्वा नहीं कठोड़ता जब आप बीविन पतारतों को अप संपीडित हो जाती है दातू की एक चावी लीजे इससे लकड़ी अलूमिनियम पत्थर का टुकड़ा केल मम बती चाक अन्न कोई पदारत अत्वा बस्तू के पेश्ट को खरोंचने का प्रियास कीजिए आप कुछ पदारतों को आसानी से खरोंच सकते हैं जबकि कुछ अन आप लोगों को आखिर इसमें समझांगे क्योंकि मुझसे वहतर आप लोग समझ सकते हैं पढ़ेंगे एक दो बार आराम से समझ जाएगे अब देखिए इसमें कॉमल पदार की परिवासा कितने आसान सब्दों में लिखी गया जब अपने पदारत जिने संपेडित करना पदारत कहते हैं उधारन के लिए रूई अथवा इसपंज कोमल हैं जबकि लकड़ी आपका कठूर हैं दिखापट में पदारत हुमें विविन गुड़ हो सकते हैं जैसी ती बदकठूरता रुख्च खुरदरा अथवा चिकना होता हैं क्या आप इन गुड़ों के बारे अभिलेय की परिवासां दी गई कुछ ठोस पदार जैसे चीनी नमक चार पाउलर बालू रेत अथवा लपड़ी के बुरादे के नमूने एकत्यत कीजिए काच के पांच गिलास लेजिए पिते गिलास के लगबग दो तेहाई भाग में जलबरी है पहले गिलास में कुछ म कुछ मिनिट तक पिदीक्चा कीजिए पेक्षण कीजिए और पता लगाईए कि जल में मलाय के पदात का क्या होता है नमक जल में पूरता लुप्त हो जाता है जल में पूरता लुप्त हो जाता है चीनी भी आपकी जल में पूरता लुप्त हो जाती है तो बालू नहीं लकडी का पुरादा भी मिल जाएगा उसमें लेकर पूर्ट तरह से लुप्त नहीं होगा इनका असर रहेगा आप यह पाएगी कुछ पदार्स जल में पूरता लुप्त हो जाते हैं घुल कर विहीन हो जाते हैं हम यह कहते हैं कि यह पदार्स जल में बिले हैं जो पूर्ट जल में आविले कहलाते हैं चुकि जल बहुत से पदारतों को बिलीन कर सकता है इसलिए हमारे सरी में फिकारों में इसकी मत्मूर मून क्या है सिर्का नीवू करा सरसों का तेल नारीयल का तेल मिट्टी का तेल अत्वान किसी द्रब नमूने एकतित कीजे कांच का एक गिलास लीजे इसे यादा जल से वरिये अब इसमें चम्मज बर कर कोई द्रब मिलाईए भली माती बिलो डिद कीजे इसे पांच मैट के लिए छोड़ दीजे पिक्छन कीजे क्या यह द्रब जल के साथ मिस्तरित हो जाता है जितने अधिक अन्य द्रब आपको उपलब दो सकें फ्योग दुराईए का हम देख यह देखते हैं कि कुछ द्रब जल में पूंड़ता मिस्तरित हो जाते हैं कुछ अन्य द्रब जल में मिस्तरित नहीं होते हैं समय तक ऐसे छी छोड़ देने पर अपने पिधक पर्ग बना लेते हैं सिरका बलीवाती मिसरित हो जाता है कुछ गैसें जल में बिले हैं जबकि अन नहीं सामानता जल में कुछ गैसें थोड़ी मात्रा में बिलीन होती हैं दारण के लिए जल में बिलीन ऑक्सीजन गैस जल में रहने वाले जन्दूओं और पात्कों की उत्तर जीविता के लिए मत अतेंद मत होई बस्तुएं जल में तेर अथवा डूप सकती हैं जल में आविले ठोस जल से प्रिथख हो जाते हैं कुछ द्रव के साथ ही देखा होगा इन में से कुछ पदार जो जल में मिसरिक नहीं उपाए बिजल के पेश्ट पर पेश्ट पर आकर तेरने लगते हैं जल में डूपती है तवा तेरती बस्तुएं अन्डूप कर गिलास की तली में पहुँच गए थे क्या सच नहीं है कि हम यह से बहुत से उड़ारन देखते हैं जिन से जिन में पदार जल में तेरती रहते हैं अत्वा डूप जाते हैं किसी तालाक की सतय पर गरी सुकी पत्तियां वह कंकर जो आप इस तरह तलाब में फ्यक दीते हैं सहितो कम कछ भूने कि जिन água गिलास की तेरते हैं अत्वा डूग जाते हैं पर पारदरिश्टा आपने लुका चुपी का खेल खिला हुआ उन इस्थानों में कि बारे में बिचार करिए जहां आप खेलती समय चिपना चाहेंगे तक कि आप दूसरों को दिखाई ना दें आप इन इस्थानों को ही क्यों चुना है क आपने कभी सीषे की खिर्की के पीछे चिपने का प्रियास किया है इस पर टूप से नहीं क्योंकि ऐसा करने पर आपका मित्त सीषे से देखकर आपको पता लगा लिया उन प्रदायतों अधवा सामक्रियां जिन से होकर बस्तूओं को देखा जा सकता है पारदर्सी कहते है कांच जलबायू कुछ प्लास्टिक पारदर्सी पत्रों में रखना अधिक पसंद करते हैं ताकि खरीदार इन बस्तूओं को आसानी से देख सके एक ही दुकार में रखी पारदर्सी डिब्बे इसके भी प्रीत कुछ ऐसे पतार भी हैं जिनके होकर आप बस्तूओं को नह नहीं देव सकती इन पतार्तों को आपारदर्सी करती है आप यह नहीं बता सकते हैं कि बंद लकडी के बाक्स गट्तिक डिब्बे अधबध्धातु के पात के विता जब लखड़ी कट्ता अधवध्धातु में इसके में दो-तीन पून खाने का तीर या मक्षन डालकर इस कागज के उस बात से जहां तेल प्यदीप कर बलब को दुबारा ध्यान से देखी अब आप क्या देखते हैं कि अब बलब हमें पहले से ही अब एक्छा हो रहा दे कि इस पश्ट दिखाई देता है पर दू क्या आप इस चिखने कागज से उकर पितिक बस्तू को पूरता इस पश्ट देख लेते हैं कदाचिक नहीं ऐसे पदा जिनके होकर वस्तू को देख तो सकते हैं पर नतुब बहुत इस पश्ट नहीं देख अजा सकता उन्हें हम लोग पारभासी कहते हैं कागज पर लगे उस तेली धब्बिक को याद कीजिए जिसका उप्यों हमने खात को पारदर्सी अफारदर्सी अथवा पारभासी के रूम में समों में माट सकते हैं पहली किसी अंदेरे वाले स्थान पर टौच के काच को हतेली से डखने का सुझाओ देती हैं टौच का स्वीच ओन करके हतेली के दूसरी और का फिक्चन कीजिए वह यह जानना चाहती है क आपके अतली पारदर्सी है अत्वा यह पारवासी है हुआ हमने यह सीख लिया कि पदरत्तों की अपने भिन्ध दिखावा ठुथी तला इनके जल अत्वा न दरहो में मिशित होने के धण बिन बिन होते हैं, वेजल में तेर अत्वा डूप सकते हैं, अत्वा पारदर्सी या पारवासी हो सकते हैं पदारतों का समुवन उनके गुड़ों में समानता हूं, अत्वा विविनता हूं के आदार पर किया जाता है हमें पदार्थों को सम्मूव में रखने की आवस्ता क्यों बढ़ती है। देनिक जीवन में हम प्रया पदार्थों को सम्मूवन अपनी सुगदा के लिए करते हैं। घर में हम अपनी बस्तूओं को बंडारन सामानता। इस पिकार से करते हैं कि एक जैसी बस्तुएं एक साथ रखी जाने, इस पिकार की विवस्था अधवार हम आसानी से उनका पता लगा सकते हैं, इसी पिकार कोई पंसारी प्रयास सभी पिकार के विसकोटों को अपनी दुकान के एक कौने में रखता है, सभी सावनों के वो अन गोडों को किनी भी पैटर्नों का उलोखन करना सुविदा जनक बांद रखता है इसके पिसे में और अधिक अध्यानम कुछ कक्छाओं में मतलब आगे की कक्छाओं में पढ़ेंगे अब देखिए अमनों लोगों ने यहाँ कौन-कौन से सब्दों की परिवासा जानी है कठोर सब्द देखा है अबिले सब्द देखा है धोती माय चमकीला पदार्द देखा है धादू देखा है अपारदर्सी देखा है रुक छिया अखुरदरा देखा है बिले देखा है पा हैं हमारी चारों और की बस्तों अनी पिकार के पदारत का उप्योग मैं किवा एक ही पदार्त से बनाना संभाव हो सकता है, अत्वा उसे बिविन्य पिकार की पदार्तों से बनाना बनाया जा सकता है, बिविन्य पिकार की पदार्तों की गुड़ भिन्य भिन्य होते हैं, कुछ पदार्त दिखावट में चमकदार होते हैं, जबकि अन नहीं होते हैं, कु अन्य जैसे लक्री दातुएं आपारदर सी होती हैं कुछ पदात पारवासी होती हैं पदात को उनके गुड़ों में सामानता एवन विभिन्नताओं क्यादार पर समूव में बाटा जाता हैं बस्तुमों को सोविधा तथा उनके गुड़ों के अध्यन के लिए एक साथ कुछ अब भी आसके लिए कुश्चन से हैं देख लिए ना आपको वैसे भी टेलीग्राम पर चैनिल वोटली भी है पीडियर वहां से डाउमलोड कर लिए और रख लिए आपको आंगे भी जरूरा पड़ती रही है तो यह था हमारा फोर्त नंबर का चप्टर आंगे करने चली तो हम लोग बात कर रहे थे एंक रियंती कक्षच्चिए की बिग्ज्यान के बारे में साइन्स के बारे में तो इसमें अबी तक हम लोग चार चैpflichtर आपके देख चुके थी इसमें बात करेंग आप पांच बैच्ब चेक्तर के बारे में पतालत्य का पित्थक कर पदार्थों का पित्थक करन, याद रखिए, फिर सो मैं वही बोलूँगा कि आप लोग इसे एक कहानी की तरह सुनिए, ठीक है, क्योंकि इसमें जानदा कुछ दिमाग लगाने वर लाइक कुछ है भी भी नहीं है, ठीक, हमारे देनिक जीवन में हम ऐसे बहुत से उधारन द पित्थक किया जाता है, फसल कटाई के बश्चात अनाज को भूसे से पित्थक किया जाता है, मखन को पित्थक करने के लिए दो दook दाहई कमंधन किया जाता जैसा कि हमने अधिहाय टीर में सीखा है की रेसों के से बीजों को पित्थक करने के लिए हम कपास को ओंटते हैं कदाचित आपने नमकीन दलिया अथवा पुहा खाया होगा यदि आपने यह पाया होगा कि इसमें मिरिच है तो खाने से पहले उन्हें सावधानी पूरवग बाहर निकाल दिया होगा कलपना कीजिए कि एक टोकरी में आम और अमरूद भरे हैं और आपसे इन्हें पित्थक करने के लिए कहा जाए तो आप क्या करेंगे इसके लिए आप एक पिकार के फलों को उठा कर किसी पित्थक बरतन में रख देंगे क्या यही ऐसा करना सहल पितीत होता है परन्तु यदि पित्थक की जाने वाले पदाट आम या मरूदों की तुल्ला में बहुत छोटे हों तो उन्हें पित्थक करने के लिए क्या करना होगा कलपना कीजिए यदि आपको रेत और नमक के मिस्तरन से भरा कोई गिलास दिया जाता है तो मिस्तरन से रेप के कड़ों को हाथ से बीन कर पित्थक करने की सोचना भी संभव नहीं है या आपका दूद या दही का मंतन करके मक्षन निकाला है इस तरह ऐसे सार्णी 5.1 कॉलम एक में पित्थक करन के कुछ प्रक्रम है जिसके लिए हम पित्थक करने को हम क्या करते हैं चाबलों से पत्थरों को पिथक करना, दुभिन परंत उपयोगी पदार्थों को पिथक करना, हम ठोस अबयब को फेग देते हैं, मक्षन प्राप्त करने के लिए दूर का मंधन करना, अनुपयोगी अबयब को दूर करते हैं, हम असुद्धियों को फेग देते हैं, चाय की पत्तियों पिठक करना, हानिकारक अवयव, अत्वा असुद्धियों को हम दूर करते हैं, हम दोना अवयव का उपयोग करते हैं, हम देखते हैं कि किसी पदार्थ का उपयोग करने से पहले, हमें उसमें मिस्तित हानिकारक अनुपयोगी पदार्थों को पिठक करने की आवस् कि आम आथवा दरभ भिन्न हो सकते हैं एंसे कोई नियुक्त करती है जिनके गुर्धर्मों में अत्यधिक भिन्न दाओ अभा पदार्तों के पिथक करण की कुछ शाधारन विदियों का और लिख करेंगे इन में से कई बिदियों का उपयोग आपने अपने देने करिया कलाफों में देखा हुआ दुकान से खरीदे गए अनाज का एक पैकेट कक्छा में लाईए अब अनाज को कागज की सीट पर फैलाईए क्या आप कागज पर एक ही पकार के अन कड़ पाते हैं हस्त चैन इस बिधी का उपयोग गय हूँ, चावल डालों से कुछ, बड़े मिट्टी के कड़ों, पत्थर तथा भूसे को पिथक करने में किया जाता है, ऐसी असुद्धियों की मातरा प्रेयाप बहुत अधिक नहीं होती, ऐसी स्तिती में हस्त चैन द्वारा पदार्कों को पिथक करना एक आदू, एक सुविधा जनक विधी लगती है, अनाज से पत्थर की टुकड़े का हस्त चैन, त्यू, थ्रेसिंग, क्या है, थ्रेसिंग, आपने खेत अत्वा खलियानों में ग्यहूं या चावल की सूखी डंडिया की गठ्ठ देखे होंगे, सूखे पौद पर लगे अनकड़ों की संख्या की कल्ब न कीजिए, किसान अनकड़ों को सूखे पौदों के इतने गठ्ठों से नाजियों को कैसे पिथक करते हैं, आमों और अम्रूदों को बैक्षों से तोड़ा जा सकता है, परन्तु अनकड़, आम और अम्रूदों की तुला में अनकड़ों अत्वा अनाज उपिथक करने की पिक्रम को थेसिंग कहते हैं, इस पिक्रम में डंडियों को पीट कर अनकड़ों को पिथक किया जाता है, कभी-कभी थेसिंग का कारवेलों की सायता से किया जाता है, अतितिक मात्रा की अनकड़ों को डंडियों से पिथक करने क लिए थेसिंग मसीनों का उप्यों भी किया जाता है जैसे आपने देखा होगा टेक्टर ठीक है यह डंडे से करें थेसिंग अब टेक्टर वाला भी आ गया है ठीक है बहुत सीच सुद्दाएं हो गए निस्पाव निस्पाव वन सूखी रेद अध्वा लगडी के बुरा द कि अब ध्यान से देखिए क्ए आप दोनों अवैबों को आसानी से बित्हक कर सकते हैं क्या दोनों अवैबों के कड़ों के आप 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 समानें क्यास्त चाहन द्वारा इस पतार्थों को बित्हक करना संब्भव है अभाश्य मिसर अधिक bias meer अध्वां में ले जाई किसी पकड़ कर हवा में कंदी की मुचाई तक ले जाकर थोड़ा सा टेड़ा कीजिए ताकि मिस्रण धीरे दीने नीचे फिसले क्या होता है? क्या दोनो अवयवत रेग एवं बुराता एकी स्थान पर किरते हैं? क्या कोई अवयव ऐसा है जो बाईवू द्वारा दूर उड़कर देता हो च्या बाईव मिस्रण के दोनों अवयवत को पिठक करने में सफल हुई है किसी मित्रण के अवेवों को इस पेकार पित्थक करने की विदी निस्फावन कहलाती है निस्फावन उपयों की पहनो अत्वा बायू के जोंकों द्वारा मिर्स्रण से भारी अत्वा हलके अवेवों को पित्थक करने में किया जाता है साधारता किसान इस बिदी का उपयोग हलके बुसे को भारी अनकड़ों से पित्थक करने के लिए करते हैं यह है जिसे यह कर रहे हैं हवा की दिसा है सू यह नीचे गिर रहा है और भुसा है है अगर आप गाउं से हैं गिरामी डिक्षेते से हैं तो आपको बहतर समझ में आ रहा होगा जो भी हम लोग पढ़ रहे हैं क्योंकि आपने थेसिंग भी देखी हुगी इस तरह की इस तरह की आप लोगों ने जो अलग किया जाता है नाज और भुसा इसे भी देखा होगा आप लोगों ने आते से ब्रण बनाने की इच्छा होती है हम इसमें उपस्ति चोकर अनसुध्यों को उपर थक ने की आवस्द्रे तब हम क्या करते हैं इसके लिए हम चालानी या चल्नी चंड्नी का व्यू करते हैं उसमें आटा डालते हैं आटे के छोटे कड़ चालनी के छिद्रों द्वारा निकल जाते हैं, जबकि बड़ी असुद्धियां चालने में रह जाती हैं, तो यह आटे की मिल में ग्याहूं को पीछने से पहले पत्थरों अथा तथा भूसे जैसी असुद्धियों को अटाया जाता है, साधर्ण तक ग्याहूं की बुरी को एक तिरिची चालने पर डाला जाता है, चालन द्वारा पत्थर डंडियां तथा भूसा जो निस्पादन तथा थेशर के बाद ग्याहूं में रह जाते हैं, वो दूर किया जाता है इस विकार से, आपने इसी विकार के बड़े-बडे च चालनों को भवन निर्माण वाले स्थानों पर रेश से कंकर अथवा पत्थर पितक करने के लिए उपयोग मिलाते हुए देखा हुगा इस तरहें कंकर तथा पत्थरों को रेश से अलग करते हुए कच्छा में एक चालनी चन्नी तथा छोड़ा सा आठा घर से लाईए इस में चन्न का चालन कीजिए क्या हम चालन द्वारा चाक का पाउडर तथा आठा का पितक कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं चालन बिदी का उपयोग मिलाते हैं के दो ऐसे अभवों जिनकी आमापों में अंतर हो को पितक करने में किया जाता है बात करते हैं हम लोग आउसाधन, निस्तारण, निसेंदन कभी-कभी मिस्तारण के अबवों को निस्वावधन अत्वा हस्त चैन द्वारा पिथक करना संभव नहीं होता है उधारण के लिए चावल तथन दाल में धूल, मिट्टी जैसे हलके कण हो सकते हैं चावल तथन दालों को पकाने से पहले इस पकार के असुद्धियों को कैसे पिथक करते हैं फिर या पकाने से पहले चावल या दालों को जल में धोया जाता है जब आप चावल या दाल में जल डालते हैं तब उन पर चिपकी वी असुद्धियां जैसे धूर के कड़ पिथक हो जाते हैं यह असुद्धियां जल में चली जाती हैं अब सोचिए बरतन की तली में कौन डूबेगा चावल या धूर क्यों क्या आपने देखा है कि बरतन को थोड़ा सा टेड़ा करके जल को बाहर ग्राय जाता है मिसरन में जल मिलाने पर भारी अबयों के नीचे तली में बैठ जाने के पिक्रम को आउसादन कहते हैं आउसादित मिसरण को बिना हिलाये चलको मिट्टी से उड़ेलने की फिक्रिया को हम लोग निस्तारण कहते हैं अब हम ऐसी अन्य मिसरण को पता लगाते हैं जिसमें आबयवाँ को आउसादन निस्तारण विदी द्वारा पिथक किया जलते हैं मिट्टी का एक मिट्टी एवं जल का मिट्टी नीचे यही शित्धान ऐसे द्रवों के मिट्टी को पिथक करने के लिए भी उपयों मिलाया जाता है जो आपस में मिट्टी नहीं होते हैं तो धारन के लिए तेज पता जल को उनके मिस्तरा से इसी विदी द्वारा पिथक किया जा सकता है यदि द्रव के ऐसे मिस्तरों को कुछ समय के लिए रखा रहने दिया जाये तो भी दो पिथक पिथक पड़तों में बढ़ जाते हैं इसके बाद जो अब उपरी परत बनाता ह उसे निस्तारन द्वारा पित्थक कर सकते हैं, फिर इसे ठोस तथा द्रब के किसी मिस्रण पर बिचार करें, चाय तेयार करने के बाद आप चाय की पत्तियां पित्थक करने के लिए क्या करते हैं, अक्सर आप चालनी कौपियों करते हैं, आए निस्तारन बिदी कौपियों क करके दीखती है इसके द्वारा कुछ सहायता मिलती है आप जो कि आप आपको चाय में कुछ पत्तियां अब भी मिलती हैं अब चाय को एक छनी में डाल दीजिए ज़ए कि सारी पत्तियां चनी में रह जाती है इस पेक्क्रम को हम क्या कहते हैं निसेंदर फ्रेटर करना कहते हैं अब सोचिए तेजार चार से चाय की पत्तियां पित्थक करने में निस्तारण और निस्तारण से मैसी कौन सी विधी अच्छी है अब हम अपने उपयोग में आने वाले जल के उधारन पर विचार करते हैं, क्या हम सभी को हर समय पीने के लिए सुरक्ष जल मिलता है, कभी-कभी नालों से गंदला जल प्राप्त होता है, तालावों तथा नदियों से एकतित किया गया जल भी पंकिल हो जाता है, विसे इसकर करन की कुछ विधियों द्वारा है, जल से मिट्टी जैसे आविले असुद्धियां दूर कर सकते हैं, तालाव या नदी का पंकिल जल लीजे, यदि हम यदि ना मिल सके तो ये गिलास जल में थोड़ी सी मिट्टी मिला लें, इसे आदे घंटे के लिए छोड़ दें, जल क करें, अब जल को बिना हिलाए गिलास को थोड़ा तेशा कीजी, इस गिलास के उपर के जल को दूसरे गिलास में उड़े लिए, अब इस दूसरे गिलास का जल अभी अंकिल अत्वा बूरे रंका है, अब इसका निस्त यननन कीजी, कि Z चाय वाली छननी से याई, प्का दागों या धागों के भीच में छोटे-छोटे छिद अतवा रंद होते हैं कपड़े की इनी छिद्रों का उपयोग निसंदन की रूम में किया जाता है यदि जल्ग अब भी गंदला है तो असोदियों को फिल्टर पत द्वारा निसंदित कर सकते हैं जिसमें और भी छोटे रंद हो सकते हैं फिल्टर पत का एक ऐसा निसंदन होता है जिसमें अतयन्द सूप्छुन चिद होते हैं फिल्टर पत के उपयोग से संबंदित विभिन ने चड़ दरसाए गए हैं फिल्टर पत को संकू के रूम में मोड कर कीम में लगा दिया जाता है इसके बश्चात मिस्टरन को फिल्टर पत के उपर उड़ेलते हैं मिसरण के ठोस कड़ इसके छिद्रों से नहीं गुजर पाते हैं और फिल्टर पत परी रह जाते हैं देखिए इस तरह साधर्ण तब फलो और सब्गियों की रसों को पीने से पहले और बीजों तथा ठोस कड़ों को पित्थक किया जाता है निसंदन विधी का उपयों घरों पर पनीर बनाने में भी होता है आपने देखा हो गया कि पनीर बनाने के लिए दूद को बाद ले से पहले उसमें नीवू को रस मिलाया जाता है इससे पनीर के ठोस कड़ों तथा द्रवों का मिसरण पिराप्त होता है पनीर को इस मिसरन से कपड़े या छनी से फिल्टर करके पिथक किया जाता है अब बात करते हैं हम लोग वास्पन की वारे में वास्पन एक बीकर में थोड़ा सा जल लेकर उसमें दो चम्माच नमक डालिए तथा अच्छी तरह हिलाईए क्या आप जल की रंग में कोई परिवतन देखते हैं बिलाने के बाद क्या आप बीकर में कोई नमक देखते हैं नमक जल से भरे बीकर को गरम किजिए बास्पन की विक्रिया का प्योग करते हैं नमक युग जल से भरा भी करें इसकी डिया के लाब में हम मिस्रण से जल तथा नमक को पिथक करने के लिए बासपन की पिक्रिया का प्योग करते हैं याद रखिए कहानी के दर है चोटे-चोटे-चोटे-टम्स हैं जो आपके सब्सक्राइब उन्हें समझाने की कोशिश की जा रही है अब देखिए आप देखी रहेंगे जल से नमक को पिथक करने के लिए बासपन की पिक्रिया का प्योग किया जाता है अगर पानी को नमक मि करने की पिक्रिया को हम लोग वासपन कहते हैं जहां जल जहां पर जल होता है वासपन की पिक्रिया निरंतर होती रहती है आपके विचार में से नमक कहा से आता है समुद्ध के जल में अत्यदिक मात्रा में लवड मिस्रित होती है इन्हीं लवडों में से एक लवड साधार नमक है जब समुद्ध के जल को बड़े उतले गड़ों में भरकर छोड़ दिया जाता है तो सूर के पिकास से जल गरम होकर वास्पन दुआरा धीरे धीरे बास्पन में बदल लिल लगता है कुछ समय बाद सारा जल बास्पित हो जाता है तत्था ठोस लबड नीचे बच जा की एक से अधिक विधियों का उपयोब वर्य overlap किया है रहा किसी तरफ WOMAN में उपशुत Biv Grind Ass XML को पित्थक करने में किवल Eising का उपयोब आप नहीं होता है एसी सिति में एक से अधिक विधियों का उपयोब करने की अवस्यता होती हूए रेत और नमक का मिसरन लीजे इसे आप कैसे पिठक करेंगे हमने पहले भी देखा है कि हर्स्त चैन विधी इसके पिठक करन के लिए बेवारिक नहीं होती है इस मिसरन को बीकर में रखिए इसमें कुछ जल मिलाईए इसके बाद बीकर को कुछ समय के लिए एक पूर रख किया आप यह देखते हैं कि रेत बीकर की तली में बैठ जाती है इसे निस्तारण या यंदन द्वारा पिठक करते हैं निस्तारे दिर्व में क्या है क्या आप सोचते हैं कि जल में वही नमक है जो आहरव में मिसरन में था ऐस अब इस निस्तारे दिर्व से नमक बाद जल क पितक करना है इस द्रब को किसी केदली में भरकर इसका धकन बंद कर दिये आप कुछ समय कि सब केदली को गरब कीजिए क्या आप केदली की टॉंटी से भाब निकलते देखते हैं इस तरह देखिए और नमक भाब के जरी आपका जल पूरा ओड़ जाएगा बासपन हो जिस पर कुछ बरब रखी हो पिलेट को केदली की टॉंटी के ठीक उपर पकड़िए जैसा की उपर इस तरह आप क्या देखते हैं कि केदली के सारे जल को भाब में बदल दीजिए जब आप भाब से ठंडी की गई पिलेट के संपरक में आती है तो असंगनेत होकर द्रब जल बन जाती है पिलेट के नीचे से बूने होकर नीचे गिनने वाले यह जल संगनन द्वारा भाब बनाए जल बास्तु से उसकी द्रववस्था में परिवतन होने की पिक्रिया को संगनन कहते हैं क्या कहते हैं संगनन जल बास्तु के रूम में उपर जाता है और द्रवव वस्था में परिवातित होता है तो उस फिक्रिया को हम लोग संगनन कहते हैं कि आपने कभी जिस पात्र में दूद को थोड़ी देर पहले उबाला गया हो तो उस पर ढकी प्लेट पर संगने जल की बूने कुद देखा हुआ आपने जब देखा हुआ कि कुछ भी गरम करते है उस पर अगर हम लोग प्लेट रख देते हैं तो उस पर प्लेट पर कुछ बूने दिखती है मैं पाने की वही आपकी संगने जल की बूने हैं जब सारा जल वास्थित हो जाता है तो फिर केदली में पीछे क्या छूप जाता है नमक इस पर कार हमने मिसर्ण से नमक देथ त पर बेश्थे नमक की पुनाःब प्राप्ति की समस्य है उसने नमक के संपून फैकेट को रेट की थोड़ी मात्रा में मिलाय था फिर उसने क्रिया कलाब में सुझाएगी विदी द्वारा नमक को पुनाह प्राप्त करने का प्रियास किया है परतु उसने पाया कि वह तो लिए गए नमक के किवद थोड़ी से भाग की पुनाह प्राप्ती कर पा दी उसने कहां तुटी हुई होगी क्या जल किसी पदारत को कितनी मातरा में गोल सकता है हमने अद्ध्याय शार में पढ़ा है कि कई पदारत जल में गोल कर बिलेन बनाते है तब हम उन पदारतों को जल में बिलेई कहते है यदि हम जल की मातरा निश्चे रखकर उस पदार्थ की मातरा को नेंतर बढ़ाते जाएं तो क्या होगा इस कार के लिए आपको एक बीकर अत्वा गिलास एक चम्मच नमक तथा जल की आवसकता होगी आधा कब जल बीकर में ओड़ी लिए एक चम्मच नमक इसमें डाल कर तब तक बिलोडित कीए जब तक कि ये पूरी तरह से गोलना जाए अब फिर एक चम्मच नमक डालिए और भली बात ही बिलोडित कीजिए इस इपकार एक एक चम्मच करके नमक मिलाते हम बिलोडित करते जाएं कुछ चम्मच भर नमक मिलाने के बाद कि आप यही बाते हैं कि कुछ आविले नमक बज जाता है और वीकर की तली में बैठ जाता है यदि हाथ तो इसका आज। यह हुगा कि इस जल में अधिक नमक नहीं गुड सकता है अब यह बिलेन संत्रिप्त बिलेन कहलाता है क्या कहलता है संत्रप्त बिलेन यहां एक संकित है जो यह बताता है कि उस समय संभावता क्या गलत हुआ जब पहेली ने रेट में अधिक मात्रा में मिली नमक की पुनाप्राप्ती का प्रयाज किया था कदाचित नमक की मात्रा संत्रप्त बिलेन बलाने के लिए आवसक मात्रा से बहुत अधिक हो थी आविले नमक रेट के साथ मिला रहे गया जिसे पुनाप्राप्त नहीं किया जा सकता है वो अधिक मात्रा में जल का उप्योग करके अपनी समस्या हल कर सकती थी कलग ना कीजिए कि उसके पास में सारी नमक को बोलने के लिए परयात मात्रा में जल नहीं है क्या किसी अन उपाय द्वारा जल की उसी मात्रा में संत्रप्त बिलेन बनने से पूर पहले से अधिक नमक गोला जा सकता है बीकर में कुछ जल लीजिए उसमें तब तक नमक मिलाईए जब तक की इसमें में और नमक और नमक न बोल सके इस पकार हमें नमक का जल में संत्रप्त बिलेन प्राप्त होगा अब इस संत्रप्त बिलेन में कम मात्रा में नमक मिलाईए और इसे गरम कीजिए आप क्या पात गोरा जा सकता है, इस बिलेन को ठंडा होने दीजे, क्या भीकर की तली में नमक पुना बैठता दिखाई देता है, यह किरिये क्रिया कलाव सुझाता है कि गरम करने पर नमक की अधिक मातरा गुली जा सकती है, ठीक है, अब आँगे बात करते हैं, क्या जल में बिलेन बिले प को दालता हों, कि समान मातरा गुलती है, आईए हम लोग जानते हैं, दो गिलास लेजिए, पितेक में आदा कब पानी बरिये, एक गिलास में एक चमच नमक मिलाईए, और तब तक बिले, गलोडिद कीजिए, जब तक की वह बोलना जाए, एक चमच नमक की मातरा बिलेन, सं किनी कुछ से दोरा हैं, आप इसको जल में बिलेन अन पदालतों से भी दोरा सकते हैं, आप क्या जानकारी पराप्त करते हैं, क्या आपने पाया है कि जल बिलेन पदालतों की बिलेन मातरा को गोलता है, हमने पदालतों के पित्धकरन की कुछ विदियों के विदियों के बि पिश्तु पित्धकरण की विधियों का प्योग बिज्ञान पिर्युप सालाओं में किया है। हमने यह भी देखा है कि पदार्थों को द्रब में गोलने से बिल्यन बनता है। जबी बीराइन में और पदा ना बोल सकुर्टे तो हैं संत्रेक्त में हैं किस पांट में अधियां में जाना हमाब अगर आप लोगों को फिर भी समझ में इस अब्द ना आए हुआ तो एक बार और जरूर देखिए इसका जो साहरांस था उसके बारे में हम लोग बात कर ले थे हर्स्तिचैन निस्पादन चालन आवसादन निस्तारन निसंदन मिसरण से उसके अवेवों को पिठक करने की कुछ भी दिया है अनाज से भूसा और पक्त्रों को हस्त चैन द्वारा पिठक किया जा सकता है भूसा अनाज के बारी बीजों से निस्पादन विदी द्वारा पिठक किया जाता है किसी मिसरण के कड़ों की आमाब में अंतर का उपयोग चालन दथा निसेंदन पिक्रियाओं द्वारा पिठक करण में किया जाता है रेत और जल की मिसरण में रेत के भारी कड़ तली में बैठ जाती है और निस्तारण की विधी द्वारा जल को पिठक किया जाता है कुम रों के द्रव को यह द्रव के अबिलेंगय पदार्तों के अभवों को निस्सतें और के अभव सिetzt tomar को इंदन के उप्यों करने की पिक्रिया को वास्पन केथे वास्पन की वीदी का उप्योंग को उपित करने में किया जा सकते हैं जिस billion में कोई पदारत और अदिक ना गोल सके वह उस पदारत का संतिप्त billion होता है किसी पदारत के billion को गरम करने पर उसमें और अदिक पदायत गोला जा सकता है जल बिले पदातों की विभेंट मात्राओं को घुलता है यह आपकी कुछ अभ्यास के लिए कुश्चन से वैसे भी आपकी PDF डाल दी है वहाँ टेली गराम पर तीए उसमें से देखते रही है बना स्कीन सौट ले लिए जैसा आपको सहूलियत हो एक दो बार आप लोग सुनेंगे अपने आप समझ में आए आएगा पता है क्योंकि जान्दा कुछ इसमें टैंसन वाली कोई बात ही रही है नॉर्मल किताब में लिखी गई है कख्छाट भी तक कि जो भी आपकी NCRT है बहुत ही नॉर्मल सब्दों में लिखी गई है तो यह मुअ हम्यमारे चारहो की परीवरत नहीं हम बात करेंगे हमारे चारहों और की परीवरत हैं हमारे चारों ओर के परिवर्तन हमारे चारों ओर के परिवर्तन याद रखें आपके इतने भी चेप्टर खतम हुते जा रहे हैं वो सभी NCE IT के पूर्ण कभरेज के नाम से जो आपकी प्लेलिस्ट तूचिए उसी में डाल देता हूं और ही तरह हम लोग बात कर चुके हैं साम कि यर्ट कल्पना कीजिए कि यदि हम आपको अपने चारों ओर किसी भी बस्तों में परिवर्तन करने की कोई जादवी सकती आचानक मिल जाए क्या या एक बड़े मज़े की बात नहीं होगी वे कौन सी बस्तों हैं जिनें आप बदलना चाहिए बास्तों में हमारे पास बड़न सकते हैं सायद बहुत सी बस्तों हैं क्या आप कुछ हैसी बस्तों की सूची बना सकते हैं जिनें आप बिना किसी जादवी का प्योग करके बदल सकते हैं देखिए गुबबारी को समझे रहे हैं विस्तर हो जरंग अपना गेटव ठ्यू इस तरह हैं हमारे चारों और बहुत से परिवर्तन अपने आप होते रहती हैं केतों में फसले हैं समयानुसार बद oni रहती हैं पत्यां रंग रंग बद दी हैं सौख खर पेड़ों से गेशाती है फोल किल ते और फिर मुझे जाते हैं क्या कोई परिवर्तन आपके सरीर में भी होता हैं आपके हैसु चुगाएगी आपको कि चारों और हर समय बहुत से परीवतन होते रहते हैं क्या कुछ परीवतन के साथ समू में रख सकते हैं हम विभिन पिकार के परीवतनों को समू में कैसे रख सकते हैं इनमें हमें इनमें यदि कोई समानता मिलेगी तो है हमारे लिए सहाइक होगी जब मुझे खुछ समझ में नहीं आता है यार कि क्या तुम्हें इस चेप्टर में समझाओं क्योंकि इतने नॉर्मल सब्द लेखे गए हैं एक कहानी की तरह लेखे गए हैं जो टंग्स होता है उसकी मतलब परिवासा दे देते हैं उसी कहानी में तो यह अगर एक दो बार आप स्वें पढ़ते हैं या देखते हैं अपने आप के लिए रुजाएगा कॉंसेप्ट फिर से वोड़ा हूं कच्छा अटवी तक की जो भी आद की जन्ती यह आटी हैं उनमें दिवांग जांदर लगाना ही नहीं आपको ठीक है एक दो बार पढ़ना है ठत्मकल या सभी परिवर्तन सधियों किरमेत किये जा सकते हैं एक गुबारा लीजे उसे फुलाईए सावधानी परतियों कि वह फटना जाए गुबारे का का एवाप एवं आमाप बदल गया है अब उसकी हवा निकल निकल जाने में इस तरह एक कागज का टुकड़ा लें इसके आप उसे 6.2 की अनुसार मूड़ें इस तरह है इसके इससे कागज आपकी कागज के टुकड़ा खिलोना हवाई जाहाज में परिवर्तित हो जाते हैं आपको इस हवाई जाहाज को कुछ समय तक उड़ाने में बहुत मज़ा आएगा यदि आप ठक जाएं तो कागज को पुना सीधा कीजिए गुंदे गुंदे हुए आटे की एक लोई बनाई है इससे रोटी बेलने की कुसिस कीजिए सायद आप इसके आकार से खुष्णाओं और इस रोटी को दुबारा लोई में परिवर्तित करना चाहें इस तरह अब आपने क्रिया कलाब एक दो तीन में जो परिवर्तित देखें उसके बारे में सोचिए उनमें एक जैसा क्या है क्या एसंभाव है कि गुबारा अपने पूरु आकार और आमाब में बापस आप जाए क्या कागज का आमाब पहले और हवाई जाज बनाने के बाद समान है क्या गुथे हुए आटे से पुना लोई बनाना संभाव है आपने क्या निसकर्च निकाला क्या इन तीनों क्रिया कलापों में संभाव है कि जिस पदार से यह क्रिया कलाप पहरम किया गया था उस पदार को बापस पाया जा सकता है यदि हां तो इसका मतलब है कि जो परिबतन इन किरिया कलापों में हो रहे हैं, उन्हें पुनाहा पूर इस्तिती में लाया जा सकता है। आईए इने क्रिया कलापों को कुछ अलग ढंसे करते हैं बोग। उस गुबबारे को लीजिए जिसका क्रिया कलाप एक में उपयोग किया है। उसके उपर आमाप लाइए। उसके मुख को पतले धागे से कसकर बांदिये। गुबबारे में अपनी नुकेली पैंसे से छेद कीजिए और गुबबारा भट गये। अब वो क्रिया कलाप फायो। वह ही कागज का टुकड़ा लीजिए। जिसे आपने क्रिया कलाप दो में प्रेव किया था। उसके उपर एक हवाय जहाज कर रेखा चित्व बनाई है। तता उसे बाहरी रेखा के साथ काटी है। इस तरह है। अब क्रिया कलाप 6 गुदे हुए गुदे हुए आटे पीलुई को से रोटी वे बेल कर उसे तावे पर सेंखिए। यदि आप आप से वही तीन पूंचे जाएं जिनके उत्तर आपने क्रिया कलाप 3 करने के बाद दिये थे। तो इस बार उनके उत्तर क्या हुए। हम देखते हैं कि जो परिवर्तन क्रिया कलाप 4-5-6 में हुए उनको बापस नहीं किया जा सकता है। आप पैंशिल और रवर का उपयोख करते हैं। इनके बार से आकार और आमाप में परिवर्तन हो जाता है। क्या इस परिवर्तन को उलट सकते हैं। आप कुमहार को अपने चाक पर काम करते जरूर देखा हुए, वह मिट्टी के डेर को परिवर्तनों में बदल देता है, क्या यह परिवर्तन उतक्रमित किया जा सकता है, वह अब मिट्टी के परिवर्तन को भट्टी में सेचता है, क्या अब इस परिवर्तन को उतक्रमित किया जा सकता है, साइनिट 6.1 में कुछ सामान परीवतन देखे गए आपके विचार में इनमें से किन परीवतन को उतकरमित किया जा सकता है हमने देखा कि परीवतनों का वर्गी करण का एक तरीका है कच्चे अंडे से उबला हुआ अंडा हाँ हो सकता कच्चे अंडे से उबला कर सकते हैं न गाड़े गोल से एडली बनाया जा सकता है गेली कपड़े से सूखे कपड़े होंगे उन के धागे से बुनाव बस्वेटर बनेगा आनास से बनाया आठा हो सकता है ठंडे दूर से गरम दूर किया जा सकता है सीधी डोरी से कॉंडली डोरी, कली से फूर, दूद से पनीर, गाय की गोबर से वायोगेस हो सकता है ठीक है? क्या परिवतन करने के अन्न तरीके भी हो सकते हैं? हम सभी ने मिट्टी को खोदने बाले ओजार देखे होंगे कि आपने इनों वजारों में देखा है कि लोरी के फलक को कैसे एक लकड़ी के हत्ते पर जड़ दिया जाता है इस तरह अगर आप लोग गरामीड शित से हैं, तो आप लोगो रोज मरया की जिन्दगी में ये चीज़ें देखते होंगे सब इन वजारों में लोगे के फलक में एक बलए होता है जिसमें लकड़ी के हत्ते को फसा दिया जाता है साधान ता इस बलए का आमाप लकड़ी के हत्ते के गेरे से थोड़ा छोटा होता है हत्ते को बले में फसाने के लिए बले को गरम करते हैं जिसे उसका आकार बढ़ा हो जाता है पहल जाता है अब हत्ता आसानी से इसमें जड़ दिया जाता है जब बले ठंडा होता है बले तो सिकुड जाता है जिसे यह हत्ते पर कस जाता है इस पेकार के परिवात तन कावपयो बैलगाडी के लकडी के पहिये पर लोहे के रिम को कसने के लिए भी किया जाता है दातू के रिम को लकडी के पहिये के गहरे में थोड़ा सा छोटा बनाएते हैं गरम करने पर रिम पहिये इस तरहे चड़ जाता है अब पहिये के किनारे के ऊपर ठंडा पानी डालते हैं जिससे रिम ठंडा हो जाता है पहिये के ऊपर कश जाता है जब हम जल को बरतन में गरम करते हैं तो कुछ समय के बाद यह उबलना शुरू हो जाते हैं अगर हम इसे लगातार गरम करते रहें तो जल की मात्रा बरतन में गटनी शुरू हो जाती है, जल्व वास्व में परिवर्तित हो जाता है, अध्याय 5 में हमने क्रिया कलाब में 7 में आपने देखा कि जल्वास ठंडा करने पर द्रव जल्व में परिवर्तित हो जाता है, हम सभी ने बरब को बिगलते हुए देखा है, गरम करने पर बरब एक छोटी सी मौम्बत्ती लेकर उसकी लंबाई स्केल से मापें इसे एक उच्छित स्थान पर लगाता है जलाएं उस समय बाद इसे जलने दें मौम्बत्ती को बजा दें फुना उसकी लंबाई मापें किया जासकता है जदी हम कुछ मौम्बत्त लें और करें तो किया इस परिवत्तन को उतकरमenth किया सकता है क्लिया कि साथ को दौत्ती से दोहाना कि जब कर तक यह पूरी तरह से जल जाये जले पितिक चाता है दूप बत्ती में क्या परिवतन दिखाई दिए दूप बत्ती चलने पर कुछ नए परलायत बनाती है ये कुछ राख तथा गेस के रूम में हम इन गेसों को देखें तो देख तो नहीं सकते हैं परन्तु उनकी मन भावन सुगंद के कारण उन्हें मैसूस करती है क्या इस परिवतन को उत्करमित किया जा सकता है इसी पेकार माचस की तीली में क्या परिवतन हुए जिसे मौमबत्ती को जलाने में उपयोग किया है अभी तक हमने परिवर्तनों को नियत बस्तूं नियत बस तुम या इनके आत्पदार्थ पर देखा है, जब दूपदार्थ एक मिस्टन के रूम में हो, तब होने वाली परिवर्तन इस पिकार होंगे, अध्याय चार में हमने नमक को जल में गोला था, क्या आपके अनुसार उस समय जल या नमक में कोई परिवर्तन हुए था, क्य क्या हम यह कर सकते हैं, कि नमक को पानी में गोलने से हुए परिवर्तन को उत्केमित किया जा सकता है, पहली ने पूंचा कि क्या आपने दही को जमते हुए दिखा है, गुर्मोने गरम दूद में दही को थोड़ी सी मात्रा में मिलाया जाती है, दूद को हिला कर कुछ में दूद दही में परिवर्तित हो जाता है, क्या इस परिवर्तन को उत्केमित किया जा सकता है, हमने देखा है कि पदार्तों को गरम करके या किसी अन पदार्तों के साथ मिस्रेट करके उसमें उनमें कुछ परिवर्तन लाया जा सकता है, हमने यह भी देखा है कि कुछ पर को उत्किरमित किया जा सकता है इस विकार हमारे चारों और परिवर्तन को दो वर्गों में विवाजित किया जा सकता है परिवर्तन जिने उत्किमित किया जा सकता है और परिवर्तन जिने उत्किमित नहीं किया जा सकते है अपनी उच कक्छा में इस परिवर्तन को करने की परिवर्दन जाना है, सब्द की परिवासा जानी है, संगुचन की परिवासा जानी है, वास्पन की परिवासा जानी है, पिसार जाना है, गलब जाना है, ठीक है? कहानी के रूम में इन सब्दों की परिवासा समझाई जी है, इस पाठ का आकिर सारांज क्या है? कुछ परिवर्तनों को उतकर में किया जा सकता है तथा कुछ को नहीं पदार्थों को गरम करके या किसी अन्पदार्थ के साथ मिस्वित करके उनमें परिवतन लाया जा सकता है यह आपकी अभ्यास के लिए questions है पर टेलीग्राम पर आपकी पीडिएप डलीए उसी डाउनलोड कर लें उसी अपने पास रख लें ठीक चाहे फिर निकल वालें आप लोग फ्रेंट आउट उसका जैसी आपको अच्छा लगी जैसा भी तो यह था आपका छटवा चैप्टर आंगे हम लोग जाने के पोधों को जाने है मैं से एलु दोस्तों है तो चलिए एंटि एपर करें तो बात कर रहें थें सी एई एटी कक्चा छटवी की विज्ण के वारे में साइंस के वारे में इसमें अभी तख हम लोग अपने चैप्टर खतम कर चुकी है, यह साथवा चैप्टर है आपका, इसमें बात करेंगे बोधों को जानना है, किने बोधों को जानना है, याद रखिए, मैं फिल से आपको वही सलाय दूँगा, कि इन्हें कहीं से भी डाउनलोड करके, या मैंने पीडियेप डाउनलोड की दीद क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इसमें समझाने लाइक कुछ भी नहीं है, पर इसे बता रहा हूँ, अगर मैं पढ़ाओंगा, मैं बता रहा हूँ, क्योंकि मैंने तो उठाया है, मुझे तो पूरा करवाना है, तो मेरी तो मजबूरी है, कि छोड़ भी नहीं सकते हैं ना, कि समझने लाइक ना हो, तो इसलिए आप लोग वहाँ से जल्दी खतम कर दिजिए, आठ तक की जो भी आपकी बुक्स है, इन्हें एक सब्ता है, बहुत से बहुत देख सब्ता है, मैं खतम कर देनी चाहिए आपको, ठीज, तो चलिए हम साथवा चर्टर देख लेते हैं, पौधों को जानना है, बाहर निकल कर अपने चारों और पौधों को पेच्छर कीजिए, कि आप देखते हैं कि कुछ पौधे चोटे, कुछ बिसाल का है, जबकि कुछ धर्दी पर हदे, धब्बों की तरह दिखाई देते हैं, कुछ पौधों की बत्तियां हरी होती है, पौधों की रास्ते में, बागमगी चे, इवन विद्ध्यालय प्रांगर में, अनेक हरी पौधे देखे होंगे, आईए, हम पौधे के विभिन भागों की बिसाय में जाने, इससे हमें बेहन पेकार की पौधों, पौधों के बीच अंतर समझने में सहायता मिलेगी, उन पौधों के तने और साखाओं को ध्यान पौध देखिए, जो आपसे कम लंबे हैं, जिनकी लंबाई लगबग आपके बराबर हैं, जो आपसे बहुत अधिक लंबे हैं, तने को इसपस कीजिए, तथा यहां जानने के लिए कि तना को मल हैं, अतपक कठोड़ें, इसे दीरे से, दीरे से एक और मोड़ना का प्रयास करें, त्याहां रखेंगी यह टूटे नहीं, लंबे पौधे के तने की मोटाई में आपने का प्रयास करें, पौधों के संबर्ग, यह पौधों के नाम हो गया, पौचाई हो गई, हरा, कॉल्म तना हो गया इसका, और साख, इसी तरह से देख लें, हम यह भी जाना चाहिए, हमें, की साखाएं भूमी के पास्त के तनी के अधार से अत्वा, कुछ उंचाई के बाद निकलती है, हम पिच्चे सभी पौधों को साइनी एक में, साथ एक में, बर्गिलित करें, कुछ उधार न दिखाएं, आप और अधिक पौधों के लिए एक और दो और तीन कॉलम को भर सकते हैं, इस अनुचेट के बाद अंस को पढ़कर कॉलम चार को भरें, पौधों को कम से कम छती पहुंचे, इसलिए आप चार से पांच विद्ध्यारतियों के समूबक में कार कर सकते हैं, कॉमलतने वाले पौ पौधे सुता ही होगाते हैं, क्या आपने किसानों को इस खरबार्दवार को खेतों से उखाडते हुए देखा है, इन लक्षणों के आधार पर हम अधिकास पौधों को तीन संबर्गों में वर्किकित करते हैं, इस संबर्ग हैं आपके साख, जाड़ी, द्रक्ष, ठीक है हमें हरे इवं कौमल तने वाले पौधे साख कहलाते हैं, यह सामानता छोटे होते हैं, और अक्सर इन में कई साखाएं होती हैं, तुछ ए आपका साख है, जाड़ी आप यह बी वाला, ठीक आपको, और बैक्ष है आपका, सी वाला, ठीक, कुछ पौधे पौधों में साखाएं तने के आधार की समीब से निकलती है तना कट्वोर होता है परंतु अधिक मोठा नहीं होता है इन्हें हम लोग जाड़ी कहते हैं कुछ पौधे बहुत उचे होते हैं तथा इनके तनू सुद्रण एवं गहरे होते हैं इनकी साखाएं भूमी से अधिक मुचाए इस पर तने के उपड़ी भाग से निकलती है इन्हें हम लोग क्या कहते हैं व्यक्ष ओप्यक्त अभी लक्षणों क्या दार पर क्या है आप सुचिवत पौधे को बरगी कर सकते हैं कमजोर तने वाले पौधों सीधे खड़े नहीं हो सकते और ये भूमी पर फैल जाती हैं इसे हम लोग विसरफी लता कहते हैं जबकि पौधे कुछ पौधे से पौधों की साहिता से उपर चर जाते हैं, ऐसे पौधे और वो ही कहलाते हैं, यह जाड़, साख, जाड़ी, पेड़ों से फिनने, समभावता आप अपने विद्याले अत्वा घरों पर कुछ पौधों की देखमाल करते होंगे, अपने घर अ बिद्याले में पाये जाने वाले बैप्च, जाड़ी, विसरफी लता के दो दो पौधे के नाम बताने हैं, याद रखिए, अब जैसे यहां आपने देखा होगा, कुछ पौधों में साखा हैं, तने ग्याधार की समीब से नेकलती हैं, तना कठोर होता है, परंतु अधिक मोटा नहीं होता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, जाड़ी, जाड़ी की परिवासा एक लाएं में दे दी होने, बहुत ही सेंपल सकतों हैं, अब देखे की परिवासा क्या दी गई हो, कुछ पौधे बहुत उंचे होते हैं, तथा इनके तने सुद्रण एवं गहरे होते हैं इनकी साखाएं भूमी से अधिक मुचाई पर तने के ऊपर उपरी भाग से निकलती हैं, इन्हें हम लोग क्या कहते हैं, बैच कहते हैं, अब बात करते हैं तना, अपने आसपास के पेड़ पौधे, पौधों को देखें, तथा उनके तने पर पाई जाने वाली विबहन सर प्रजनाओं एव भागों का को देखें, अपने अवलुकन की तुल्ला, अपने साथी द्वारा किये अवलुकन से करें, आपने क्या देखा हैं, तने में पतियां साखाएं, कला, कली, फल, फूल होते हैं, यह तना क्या कार करता है, गिलास को एक तहाई जल से भरें, जल मे दिन इस साखाओं का उलुकन करें, क्या इस साखा, इस साखा साख के कुछ भाग लाल नजर आते हैं, आपने देखा कि तने के रंग ऊपर चड़ गया, तने में रंग ऊपर चड़ गया, अगर इसे लंबे समाज तक रखा जाए, तो रंपत्रियों वो सिराओं में भी आज जाता है, तो क्या आप बता सकते हैं कि यह लाल रंग यहां तक कैसे पहुंचा है, इसकी क्रिया कलाम में हमने देखा कि जल तने में ऊपर की उड़ चड़ता है, तना जल का सम्भन करता है, लाल से आई की बादी, जल में बिलीन खनीज जल के साथ तने में ऊपर पहुंच जाते हैं इस तरह जैसे हमारे सरीर में हर भाग तक क्जो आपका खनेज होता है या मतलब कुछ भी होता है रोटीन हो या कुछ भी जो जरूरन की चीजें होते हैं उन्हें खून त्वरा बिलेड़ के द्वरा पहुंचा दी जाती है इसी तरह पानी इसमें आपके जो खनेज होते हैं इन्हें सभी भागों तक पहुंचा देते हैं पेड़ों में ठीए पत्ति अपने आसपास के पोदों की पत्तियों को देखकर अपने नोट मुप में उनके चित बनाएं क्या इन सभी की आक्ति आकार के वमरग एक जैसे हैं यह तने से किस पेकार जुड़ी है पत्ति का हुआ है भाग जिसके द्वारा हुआ है तने से जुड़ी हुई है यह तिया फ़ड बेंद कहलाता है क्या कहते हैं फ़ड बेंद पत्ते के चप्ते हरे भाग को फलक कहते हैं क्या आप अपने आसपास के बौदों की पत्तियों में इन भागों की भैचान कर सकते हैं कि आप सभी पत्तियों में पढ़ बेंद होता है यह पटल हो गया यह इतना हो गया वह पढ़ बेंद हो गया ठीक है आगे बात करते हैं लोग पत्ति के विशाय में और और दिफ्चान कारी प्राप्त करने के लिए आईए उसकी छाप लें यदि आप सोचते हैं कि पत्ति विशेश छाप नहीं छोड़ सकती तो यह क्रिया के लाप आपको पुनर विचार पर मजबूर कर देगा एक पत्ति को एक सफेद कागज अत्व अपनी कौपी के परने के नीचे रखिए इस तरह हैं तरीके से एक ही इस्थान पर दबाकर पकड़ कर रख लिए अपनी पैंसिल को तिर्चा पकड़िए तथा इसकी नौक से कागज के उस भाग को जिसके नीचे पत्ति है धीरे धीरे रगड़ि है क्या आप कुछ रेखाओं के साथ चाप दिखाई देती है क्या यह चाप पत्ती की तरह है पत्ती की रेखे तरचा को सिरा कहा जाता है क्या कहते हैं सिरा क्या आपको पत्ती के मद्द में एक मौटी सिरा दिखाई देती है इसे हम लोग मद्द सिरा कहते हैं पत्तियों की सिराओं द्मारा बनाए गए डिजाइन को सिरा विन्यास कहते हैं, यधी यह डिजाइन मद्ग सिरा के दोनों और जाल जासा है तो यह सिरा विन्यास जाली का रूपी कहलाता है, आपने देखा होगा कि gift की बत्थियों में यह सिराओं दूसरे के समानतर हैं, ऐसी सिरा विन्यास को समानतर सिरा विन्यास कहते हैं, विविन पौधों की पत्तियों को बिना तोड़े उनके सिरा विन्यास का अध्यान करना है, आवसक सामक्री साख पौधा, फॉलीथिन के दो, फारदरसी थेले, तथा कुछ धागा, इस पत्तियों कि रिया कलाब को दिन की समय करना चाहिए जब धोग खिलती हो इसके रिया कलाब के लिए आपको सौस्त भली बाती सिंचित और धूम में रखे हुए पौधों को लेना चाहिए किसी पौधे की पत्ती वाली साखा गुचित अनुसार एक पौली थन की थैली में से ढग कर क्रागा बांग कर धूम मैं रखती जिल कुछ घंड़ों के बाद का पौली थन की थैली कые यहांतर प्रिश्ट को जहां करवक देखे हैं आप क्या देखेंगे किया किसी थैली के अंदर जल की में दिखाई देती है किसी थैली में जल की कि दूमने दिखաՈ देती क्या आप पॉली तन की थेली को अठाना मदोगना इस तरह पारदर거든 पत्तियां और क्या का करती हैं जलकी बूर ने फत्ती से याद रूजर के जलकी बूर ने पत्ती से जल वृस्प के रों में निकलती है इस क्रिया को वास्त पूरतmbolcin कहते हैं देखिए जाहां आपकी वास्थोध सर्जन की परिभासा बताईए जल की एहवूने जो पत्ती से जल वास्थ के रूम में निकलती हूने हम लोग क्या कहते हैं वास्थोध सर्जन इस विटकरब के दोवारा पौधे बड़ी मात्रा में जल को वायू मंटल में छोड़ते हैं कि आप इसके विटकर में इस विटकर में चोड़े में अच्छे से पढ़ेंगी हमने पत्तियों के ऊपर थैली को क्यों मांदा था क्या पौधे को वास्थोध सर्जन से निकल निकली जल वास्थ को हम अन्यथा देख पाते हैं अध्या जो अच्छता में उसमें पढ़ा था कि जल वेविन वावस्थाओं में बदल जाता है क्या आप इनके नाम बता सकते हैं उस पे क्रम का नाम बताईए जिसके कारण जल की भूनों के रूम में पुनाह पॉलितन की थेली बाद दिखाई देती हैं पत्तियों का और भीक आरे इसका देन करते हैं तो से आवस्थ सत्वलक्तिरी पत्ती प्रेंट इस प्रेंट भीकर फराकनगली वड़ना जल पले इम युलें को रखिये में एक पत्ती रखिए, तथा उसमें परियाप्त मात्रा में इस पिट डालें, जिससे पत्ती उसमें पूरता डूबी रहें, अब इस परकनगली को जल से आदे, भरे बीकर में रखिए, बीकर को समय तक गरम करते रहें, जब तक कि पत्ती से हरा रंग पूरता बहार नहीं न लाईं आप क्या देखती है आपने पिछेड के दूलना अध्यायदों में खाद पॉटे नियर पोशंग की उपस्तिति का पर इंज कि ऐसका स्अधिय।ण की पत्ति में मन्द है हमने अध्यादों में देखा था कि कच्चे आलू में भी मंड उपस्तित होता है, आलू में यह मंड पोधे के अन्वाब से आकर इकतित होता है, फरंत पत्तियां प्रकास और हरेड़न के कारण के एक पदार्थ की उपस्तिती में अपना भोजन बनाती है, इस पर क्रिया में जल एबं कारवन डाय ओक्साइड का उप्यों करती है, इस पेक्रम को हम लोग प्रकास संसलेशन कहते हैं, अब याद रखिए यहां प्रकास संसलेशन को समझाने के लिए इतनी कहानी बताची लिए है, इस पेक्रम में उक्सीजन निस्कासित होती है, पत्तियों दादन द् बिवशन भागों में मंडल के रूम में सन्गीत होता है, यह लिश्षती है, बैग नीरन इनी अा आयोडिन ब्लेन अब तक हमने जो भी क्रिया के लाग किया है उनसे हमने देखा है कि तना पत्ती को जल पहुंचाता है तना पत्ती को जल पहुंचाता है पत्ती जल का उपयोग अपना भोजन बनाने के लिए करती है पत्तियों से जल की कुछ मात्रा का है द्वारा होता है तन्य वपत्तियों को जल यह कार जड़े करती है जड़े अब जड़ के बारे में देखना है पहली और बूजो ने बूजो में से कौन अपने पौदे को ठीक प्रकार से जड़ दे रहा है क्या लिखा हुआ था कि जड़ से पौधा जड़ से पत्ती ने जाता है तो यह डारेक्ट पत्ती को दे रहा है यह आपका जड़ों को यह सही दे रहे है पौधी का कौन सा भाग मिट्टी के अंदर है आए निमने क्रिया कलापों के द्वारां पौधे के स्भाग के वारे में और अधिक जानगारी पराप्त करते हैं आवसक सामगरी दो गंगले कुछ मिट्टी खुरभी विलेड अत्वा कहची एवं जल यह क्रिया कलाप चाल से पांच पिद्धे हटी होंगे समों में करना चा खरपतवार के एक पौधे को एक गंबले में मिट्टी डाल कर लगा दीजिए दूसरे पौधे की जड़न को काट कर दीजिए अब इसे दूसरे गंबले में लगा दीजिए इसे में नेमे रूप से जल दीजिए एक सब्ता पश्चा इनका पेक्छंड कीजिए क्या दोने पोदी सर्ष्थ हैं, दोनों पोदों में नेमित रूप से जड़ दिया गया, परतुर एक ही जड़ नहीं थी, क्या आप इसकी रियाकलाब से जड़ के एक मत्मून कारी के विशय में जान पाते हैं, जड़ का एक अन्निकार जानने के लिए आए, एक और की रियाकलाब करें, मक्का और चने की बीज, रूई, कटोरी, तथा जड़, दो कटोरियां लेजिए, इनमें भींगी हुई रूई रखिए, एक कटोरी में चने की तीन-चार बीज, और दूसरी में मक्का के दाने रखिए, जड़ डालकर रूई को हमेशा नम रखिए, जब तक की बीज बीज, सल्दा से रूई से बाहर में खिट जाता है, क्यों? क्रिया कलाप छे में हमने देखा है कि हम पोधों को भूमी से खिंच कर आसानी से नहीं निकाल पाते हैं, उन्हें मिट्टी खोद कर निकालना पड़ता है, जड़ें, पोधे को मिट्टी में मजबूस से जमाय र करते हैं, इन्हें मिट्टी में पोधे का इस्तरक कहा जाता है, आपने देखा है कि इतने इवन पत्तियां विविन पेकार की होती है, क्या जड़ों में भी विविलता दिखाई देती है, आईए अब इसका भी पता करते हैं, ध्यान पूर्वक पिच्छे फेक्छन कीजे, अब चने के पौधों की जड़ों को देखिए, क्या है, चित सोले, साथ दसमलों सोले, एक के समान दिखाई देता है, इस तरह है, अध्यान चित की तरह है, मक्का के पौधे की जड़ों की आक्तियों के चन, चित के साथ मिलान कर, खाली स्थान में मक्का एवन चना लिख द और वक्षान काम की जढ़ों में क्या समानता है किस रोप से मैं एक दूसरे से बहन रहाए जड़ों की दो पिकदिन क्या जड़ों की कुछ और भीड़ों को पिस लिए है जञें मैं इसका उतल हुरों और यह प्लोग्ड शायत 마РИों से इसमें हम बताएंगे तो हमें लेक्चर बाई लेक्चर बताना खुड़ेगा ठीक चक्टर वर चक्टर तो बहुत टाइम लगेगा लेकिन मैं करता रहूंगा इसी तरह ठीक है आप जहां से भी आपको सहूलियत लगी वहां से पढ़ते रही है क्रिया कलाब 9 को देखते है खुलेद मैदान में जाईए जहां उसके खर्पदवार ओव रहे हैं कुछ खर्पदवार पौदों की मिट्टी कोद करने का लिए और जड़ों से मिट्टी दोकर अलग कर उनका निरिक्षन कीजिए क्या आपने ध्यान दिया है कि सभी खर्पदवार पौदे की जड़े है या तो चित की तरह एकी तरह हैं या चित वी की तरह है उपर देखा उनकी तरह है जिन पौदों की जड़े है साथ दसम्वलों सत्तर है की तरह है इस तरह है और पी ए कितरे हैं उनकी मुख जड़ को क्या कहते हैं मुसला जड़ कहते हैं इसको हम लोग मुसला जड़ कहते हैं अब यतना समझ मैं है कितनी कहानी इसलिए बताएगी कि मुसला जड़ की आपको परिवासा पता चलते हैं दूसरी है चोटी जड़ों को Пारस जड़ कहते हैं। जिन पौध्य की जड़े हैं, सत्र आबी के समान होती है, उन्हें कोई मुक जड़ नहीं होती है, सभी बड़े जड़ें एक समान दिखाए देती हैं इन्हें हम लोग जकड़ा जड़ या तबार रिसेदार जड़ कहते हैं इकतित किए कि खरपदवार पौदे को उनकी जड़ के आतार पर दो समूव में छाटिए मुसला जड़ वाले पौदों को समूव A में समूव B के पौदों की पत्तियों को देखिए, इसका सिरा विन्यास किस पेकार है क्या आपने ध्यान दिया है कि पौदों की पत्तियों कि सरा विन्यास के पेकार मैं एक रोचक सम्बंद है कि वो सभी पोधों जिनका आप अध्यान करें चुके हैं कि पत्तियों का सिरा विन्यास एक जड़ के तरिकार को साइटी दोमेर में भर सकती है हमने देखा है कि जड़ें मिट्टी से जल का आउसुसरन करती है तथा तना जल एवं खनिच को पत्ति और पत्ति एवं पोधों क कि अन्न भागों तक पहुंच जाता है पत्तियां भोजन संसलेशित करती है यह भोजन तने से होकर पोधे के विविन भागों में संगेत हो जाता है इस पिकार की कुछ जड़ें जैसे गाजर मूली सकरकंद सल्जम टैपीयो का आदी को हम खाते हैं हमें पोधों के अन्न भ प्रोटीन हो पिर चाहे हो कोई खनेज लवड़ हो कोई भी हो उसकी जरूरत होती है तो खुन बिलड़ के जड़िये पहुंचा दिया जाता है एक जगे से दूसरे जगे धमनियों द्वारा जाता है इसी तरह पोधे का भी भाग होता है कि जहां उसे जरूरत होती है प्रोटात उपर की हो जाते हैं और कौन से नीचे की हो राते हैं अंगले परिच्छे में हम पुस्प की रचना अगध्य करेंगे यह पुस्प गुलाब के पोधे की तीन आरेक साथ दसमला उन्नीस एबीसी में दर्शाए गें कौन से इसक्ति में आप पोधे की कूब भली वाधी पहचान सकते हैं कि साथ देख में पूस्प को रगने केलिए आप से किस रंग का प्योग किया था कैसा ही पूस्प रंग बेरंगे होते हैं, क्या आपने घंस भी हैं मक्का, आम अदबाव अमरूत के पॉस्ट पे भी देखें हैं, चांकी ले आए हैं, आईए कुछ पुस्ट निक जाफर को करते हैं tee यह आपका गुलाब, पत्ती भी ही न है, यह आपका पत्ती शाह cynoth Hey or क्रिया किला दस आवसक सांपक्री का एक पुस्प कली का तथा निम्नमे से किसी पौदे के दोस्प धतूरा गोडल गुलाब सरसों बेगन बिंडी गुलमोहर एक बिलेट इसलाइड का अथवा काज आवर्दक लेंस इवंचल इसमें प्योग करें त्यानपुर्व के आवलोक यह बाहदल है छिले हुए पुस्प का प्रमुक भाग कौन सा है यह पुस्प की पंकुडियां है विविन पुस्प की पंकुडियों अलग-लग रंगों की होती है आपके विच्छार में कलीका में यह पंकुडियां कहां बंद थी कलीका प्रमुक भाग कौन सा था क्या सब्सक्ति की बाती दिखाई देता है इन्हें हम लोग बाहदल कहते हैं पुस्प के बाहदल एवं पंखुडियों का बलीभाती आउकल दोकन कित करना है इसमें कितने बाहदल हैं क्या यह आपस में जुड़े हैं या सुतंत हैं बाहदल एवं पंखुडियों किन रंगों की ह ओती हैं आपके पूल में पंखुणियां की चंखया कितनी हैं क्या इक दूसरे से जुड़ी हैं अत्वा सुतनत हैं क्या जुड़े हुए बाहदल वाले पुस्व की पंखुणियां अलग लगें या सय अपनी कथ्षा के सभी विद्धियार थिनों द्वारा उस सब्सके अध्यन संबंदी पिच्छे पर करना है गुलाब जैसे बाहिदल की संख्या अनेते रंग इसका लाल पंखुणियों के रंग पांच है ठीक पंखुणियों से जुड़ी है पिठाक है वह किसर सुतंत अथवा पंखुणियों से ज अन्वगीचे में जाकर विवेन पुस्वों का अध्यन कीजिए अपने पेच्छन की सायणी में लिखें इस सायणी में के अंतिन दो कॉलम मरें आप पास्टों के पुस्व के आंत्रिक भाग को इस पट्रूप से कब देख सकेंगे जब पंखुणियां जुड़ी हों अध इस पर दोग से देखने के लिए बायादल की पंखुणियों यह उन पंखुणियों को फटा दीजिए इस तरह है कि यह में पोस्वों में पाए जाने वाले विवित प्रिकार की पंखीशों दिखाए गई है यह आपकी प्राकुस्प यह आपके पंखीशों रहा है यह आपके इस तरी के सर है क्या पंखीशों के दोनों भागों को पहचान सकते हैं अपने पोस्वों में पंखीशों की संख्या ग्याद कीजिए एक पंखीशों का चित्त बनाकर उसे नावांकित करना है पोस्वों के केंदब मैं इस्तित भा क्या है परापोस और तमतुर यह आपका वर्थिकाग है उपर आपका वर्थिकाग और अपने पोस्व के इस्तिकेसर का स्वक्ष नावंकित चित बनाना है आईए अब हम पुस्व के अंडा सय की रचना का अद्यन करें यह इस्तिकेसर का सबसे निचला एवं फूला हुआ भाव हुता है इसकी आंद्रिक स्वक्ष ना के अद्धन के लिए इसे काटना पड़ता है यह जानने के लिए कि अंडा सय कुप किस पेकार काटा जा सकते हैं अंडा सय को एक स्लाइड यह हो अनुसार रखकर इस तरह है दो वेकार से काट सकते हैं अनुदेर्द काट सकते हैं और फुरस्त पूरा प्रयोग के साथ प्रयोग साहला की तरह बताये गया है इसलिए बोला हूँ आप लोग और पढ़ेंगे खुछ से तो जाना समझ में आ अनुबस्त में काट कर अंडा सय की काट को सूखने से बचाने के लिए पिते काट पर जल की भूने रखिए आवर अरदक लेंस की साहता से अंडा सय की आंत्रिक सरचना का अद्यान कीजिए कि आपको अंडा सय में छोटी-छोटी गोल सरचना दिखाई दीती हैं इन्हें हम कुछ और पुस्त का अध्यान के लिए अपने अध्यापक के साथ कि देहालायात्वा किसी पार्क केपगीची में जाएए और अधिक से अधिक पौद इनसे अलग भाग भी मिलते हैं, क्या आप आपने ऐसे पुस्प देखें, जिनमें बाहिदल और पंकुडियां समान होती हैं, क्या कोई पुस्प ऐसा भी है, जिनमें बाहिदलों की संख्या और पंकुडियों की संख्या आसमान हो, क्या अब आप इस बात से सहमत हैं, कि सभी पुस्पों की सरजना सदेविक जैसी नहीं होती है वेविन पुस्पों में बायदल पंखुडिये पुंकेसर एबं इस्तरी केसर की संख्या में अंतर हो सकता है कुछ पुस्पों में इनमें से कुछ वाग अनुपस्तित भी हो सकते हैं आपने पत्ती तना एबं जड़ के अच्छा में पढ़ेंगे तो अब समझे यहाँ हमें क्या क्या बताएगा है सद्या प्रमुक सब्द आरोही समयन विशर प्रिलता रेशिदार जड़े साख पार्स मद सेरा सेरा विन्यास बीजांड समांतर सेरा विन्यास पंखडियां प्रकास संसलेशन इस्तरीगेसर जल प्रिका रूपी सेरा विन्यास बाहदल जाड़ी पूंकेसर मोसलाजड बास्पोस सेरें वेट्च सेरा याद रखिए अगर आप लोग एक चेप्टर खथम कर देते हैं इसके बाद भी अगर आपको इस सब्दों की परिवासा समझ में नहीं तो आपने या तो द्यान से परिए परें अगर इन सब्दों की परिवासा आपको किलियर हो जाती है तो आप समझ जाएए कि हमारा चेप्टर कम्प्लीट है सारांस इस चेप्टर का सारांस जो है सामाननता पोदों का बरिक्रण उनकी उंचाई तने एबं साखाओं के आदार पर साख एबं जाडियों ब्यक्ष में किया जाता है तने पर पथ्यां पुस्वर्ड तन्हट थफल होता है सामनता पती में पढ़वन और फलक होते हैं पती में सिराओं का पिती रुप सिराविन्यास कहला या जलिका रूपी या तबह समानतर हो सकता है पत्तियां बास्पोस्यजन की रिया द्वारा जल को बायू में निस्कासित करती हैं हरी पत्तियां सूर के प्रिकास को की उपस्तिती में बायू बंग जल से प्रिकास संसलेशन की रिया द्वारा बोजन बनाती है जड़े मिट्टी से जल एवं खनिच पदार्थों का आउस् जदर जग्cem celebrate Jyu को जिर्पके शेट डुलॉपी सिरह विन्यासित पत्तियों वाले पौदें की जड़ें मुझला जड़ें होती हैं जड़ानत्र सामात्र सिर्प वन्यास युक्त पत्तियां वाले पोधों की जड़े डिसेदार होते हैं तने द्वारां चुडब द्वारां यड़ों से पत्तियों कोजल पत्तियों से भोजन पोधों के अनभागों तक पहुंचता है विस्वेविन भागोत भाहदल पंकूडी पंकेशुत एबंस्तरिजिये सर्द इस बुक्स में यह भी अच्छा है कि सारा देती है कि पूरा चेप्टर का जो निचोड है उसके बारे में भी आप लोगों को बता दिया गया है कि याद रखिए आपके अभ्यास के लिए कुष्टिन से लगाते रहिए याद रखिए और पीडिया आपकी टेलीगराम पर डलीवी है वहाँ से डाउनलूड करते लिए या स्कीन सॉर्ट ले लिजिए जैसा भी आपको अच्छा लगी तो यह था हमारा साथवा चेप्टर आगे हम लोग बात करेंगे सरीर में गती आठवा चेप्टर चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे साथ चेप्टर खतम आठवा चेप्टर में देखना है क्या देखना है सरीर में गती याद रुखिए आपकी जितने भी चेप्टर खतम होते जा रहे हैं इन सभी आप लोगों पर एक जगह मिल जाएंगे वह आपकी एंसी याइटी पून कबरेज के नाम से जो आपके लेश्ट सूची है उसी में डले हुए हैं ठीक है सरीर में गती याद रुखिए यार बार-बार मैं बोल रहा हुए बोलूगा कि इससे जल्दी से जल्दी खतम कर लिए फिर चाहे आप लोग कहीं से डाउनलोड करके या खरीद के क्योंकि इसमें कुछ जादा नहीं है समझाने लाएं बता रहा हूं ना एक कहानी कि तरह है और अगर आप एक दो बार सुनेंगे या पढ़ेंगे आराम से आपको कॉंसेप्ट जो भी आपके क्लियर हैं वो हो जाएंगे तो चलिए शरूं करते हैं बिल्कुल सांत ओपर बैठिए तथा अपने सरीर में होने वाली गतियों का अनवा कीजिए आप समय समय पर अपनी पलके तो जपकाती ही होंगे सांस लेते समय अपने सरीर में होने वाली गतियों का Fiction कीजे हमारे सरीर में सता정이 या नेक गतियां नेंतर होती रहते हैं जब आप अपने noat publish में लिखते हैं तब आप के सरीर का कौन सा वाग गति करता है जब आप मौड़कर अपने मित्द को देखते हैं तब सरीर का कौन सा भाग गती करता है, उप्युक्त सभी उधारणों के आपके उसी इस्थान पर रहते हुए भी आपके सरीर का कोई न कोई भाग गती करता है। कि आई अपने मित्रों अध्यापकों अभी आपकों के साथ चर्ष्यागर के साढ़नी कि आठ दुस्मला एक भरते हुए यह देखते हैं कि देखते हैं कि जन्तु एक स्थान से दूसरे स्थान तक किस पेकारिक कमन करते हैं चलना तहलना दोड़ना उड़ना छलांगल मालना रहेंगना तहलना इत्यादी जन्तु के एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए कुछ ढंग डंग है जन्तु के एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने की तरीके में इतनी अधिक विवित्ता है क्यों है क्या कारण है कि यह एक जन्तु चलते हैं जबकि सां आपका रहनता है मचली तेरती है जैसे गाये गाये पेर से चलता है चलती है, मनुस भी पहर से चलता है, साप आपका संपूर सरीर, रेंकर, पक्षी आपका उड़कर, कीट भी आपका उड़कर चलता है, बैसे भी चलता है, ठील, मचली आपकी तैर कर मानुसरीर, मानुसरीर एक एवम इनकी इसकी गतियां, जन्तों के विवेद गतियों परध्यान देने से पूर, आईए अपने सरीर की कुछ गतियों का ध्यान पूर्वक देखते हैं, क्या आपको विद्यालाय में सारीरिक व्यायम करते समय, आनंद आता है, विद्यालाय में स कुछ सारी गतियों को करने का प्रयास करते हैं एक कालपनेक विकेट पर कालपनेक गयन फेकने प्रयास कीजिए आप अपना हाथ किस पिलकार गुमाते हैं क्या आप इसे अपने कंदे से विट्टाकार रोप में गुमाते हैं क्या आपका कंदा भी गति करता है पीट के बल ले बुजा को मोडते हुए अंगुलियों से कंदे को चुई आपने अपने हाथ का कौन सा भाग मोड़ा है हाथों को सीधा तानकर नीचे की और जुकने का प्रियास कीजिए क्या आप ऐसा कर पाते हैं अपने सरीर के विविन हिस्सों से गति करने का प्रियास कीजिए जबकि कुछ अंगों को क्यवल एक ही देशा में गुमा सकते हैं हम अपने सरीर के कुछ भागों को गुमाने में आसमर्द क्यों होते हैं पता है आपको इस में आपका फुरियोक साला की तरह समझाए गया है एक प्रमाने को अपने हाथ पर चित 8.1 में दर्साएगे इस्तिती में रखिए जिसके आपके कोहिणी प्रमाने के मद्द में रहे अपने मित्से प्रमाने तथा हाथ को एक साथ बांगने के लिए कहिए अब अपने कोईनी को मोड़ने का फिर्यास कीजिए क्या इसे मोड़ पाते हैं? नहीं क्या आपने ध्यान दिया है कि हम सरीर कि बिविन भागों को इसी इस्थान से मोड़ अत्वा गुमा पाते हैं जहां दो हिस्थों का एक जोप्सरे से जुड़े होते हैं उधारन के लिए कोही नहीं, कंधा, गर्दन, क्या आपने ऐसे कुछ अन्न भावों के नाम बता सकते हैं, इन इस्थानों को संधी कहते हैं, देखिए, संधी की परिवासा बताने के लिए कितनी कहानी सुनाई गई हैं, जहां हमारा जुड़ा रहता है, जो हिस्ता हमारा दो ह इससे आपस में जुड़े रहते हैं, उसे हम लोग संधी कहते हैं, यदि हमारे सरीय में कोई संधी नहीं होती, तो आपके विचार में क्या हमारे लिए किसी भी इस्थान की गती करना संभा होता, बिल्कुल नहीं, वास्ताव में इन संधीयों को कौन सी बस्तू फरस्पर बांती हैं, अपनी अंगली द्वारां मने सरे, चेहरे गर्दन नाग, कान कंदे के पीछे, हाथ पेर अंगली, पांदांगलीयों को दवाईए, क्या आपको ऐसा नुवा हो हुआ है, कि आपकी अंगली किसी खटोर बस्तू को दवा रही है, एक खटोर सरजना अस्थिया है सरजना आपकी क्या है, अपने सरीर के अन्य भावों में इस पे क्रिया को दोराईए, यतनी सारी अस्थिया है कि जब अस्थियों को नहीं मोड़ा जा सकता है, तब हम अपटी कोहिनी को कैसे मोड़ लेते हैं, हाथ के उपरे हिस्से से लेकर कलाई तक एक खीस लंबी सरी के उसी स्थान पर हिलाश या जुका नहीं सकते हैं, ये दूसरे से मिलती हैं, जती धे यहों गतिविदियों एक बिभिन इवन पिकार की गतियों के लिए हमारे सरी में अनेक पिकार की संधिया होती है आयें कुछ संधियों के मारे में जानते कंदुख खलिली का संधि कागज की एक पट्टी को एक बेलन सिलेंडर के रूमें मोड़िए रवड़वा प्लास्टिक की कागज के बेलन इस तरह हड़ दो में दस अगें को गयन पर चिपता सकते हैं गयन को एक छोटी कटोरी में रखकर चारों और गुमाने का प्रियास कीजिए क्या गयन कटोरी में सुतंत रूप से गूमती है क्या कागज का बेलन भी गूमता है अब आप कलपना कीजिए कि काग असी गें वाला गोल ऐसा है दूसरी एस्ति की कटोरी रूपी कोई का में धशा हुआ है ऐसंदी सभी दिसाओं में गती करती इस पिकार कैंगों ken आप इन गतीयों में ओपे प्रिकार की संदी का कोई अनोधार कोज सकते हैं ये सेणी अस्ति है ये आपकी दिख रही कंदुख खली का संदी है ये आपकी जानकी अस्ति है इस अनुभाग में प्यारब में सरी के विबिन भागों को हमारे द्वारा की गई गतियों का इसमयड कीजिए फिर बात करते हैं द्वरांग संदी गर्दंतना सिर को जोडने बाली संदी आपकी द्वरांग संदी इसके द्वारां सिर को आंगे पीछे दाय बाय गुमा सकते हैं इन गतियों को करने का प्रियास कीजिए यदि गति हमारे हाथ की उस गति से किस पिकार बेन्द है? जिसमें कंदो, खलीका, संधी द्वारा हात को पूर्टा, वित्ता कार रूभ में गुमा सकती थी दुराग संधी में बेगना का रिस ती एक चले हैं में गूनती है दुराग संधी यह हात की तिरहाब की हिंजे संदी करके किसी दरवाजे को बारवार पुलिये और बंद कीजे इसके कबजों को ध्यान पुर्वक देखिए या दरवाजे को अंगे और पीछे की और खोलने देता है आईए कबजे की इस गत्य के पिकार को देखते हैं एक मोटे कावे करके छोटी पैंसिल लगाईए गत्य का एक और टुकला लीजे उसको एक पिकार जोड़िए कि आदा बेलन बन जाए जिस पर दूसरे बेलन को सहलता से गुमाया जा सकते आधी बेलन पर रखा पूर बेलन कबजे की भाती पैंसिल लगे बेलन को चलाने का प्रियास कीजिए यह किस पिकार गती करता है यह गती आपके द्वारां बनाए गए कंदुक खली का संधी की गती से किस पिकार बिनने हैं हमने किरिया किलाब एक में कोहिनी में इसी पिकार की गती देखी थी ठीक चित 8.5 में जो कुछ हमने बनाया है वह एक हिंज से बिनने है लेकिन इससे यह पता चलता है कि हिंज एक दिसा में गती होने देता है कोहिनी में हिंज, कबजा, संदी होती है जिसमें जिससे किबल आंगे और पीछे एक ही दिसा में गती हो सकती है क्या आप इस संधी के कुछ उधारन सो सकते हैं गोटने की हिंज संधी यह आपकी गोटने की हिंज संधी है अब बात करते हैं अचल संधी हमारे सरी की अस्तियां हमारे सरी की अस्तियों की बीच की कुछ संधियां उन संदियों से भिनने, जिनकी चर्चा हमने अब तक किये, यह अस्तियां इन संदी पर हिल नहीं सकती है, एसी संदियों को अचल संदी कहते हैं, अब आप अपना मुय खोलते हैं, तो आप अपने निचले, जबड़े को सिर से दोर ले जाते हैं, अब अपने उपरी की चर्चा की है जो हमारे सरी अस्तियों को एक दूसरे से जोड़ती है हमारे सरी के विभिन आगों की को विभिन आती कौम पिदान करता है यदि आप एक गुडिया बनाना चाहते हैं तो आप पहले क्या बनाएगे संभावता गुडिया को एक आकरती पिदान करने के लिए आ कंकाल कहते हैं, मैं बता रहा हूँ न, कि एक सब्दी की परिवासा देने के लिए उसे कहानी का रोप देदी अगया है, जिससे आपको आराम से समझ में आ जाए, देखे एक कंकाल की तरिवासा कितने अच्छे सब्दों में देगी है, क्या देगी है, अग्ति बदान के लिए इक दाचे का निर्मार किया गया है, इस दाचे को क्या कहते हैं, कंकाल, हम कैसे जानते हैं, कि यह मानों का कंकाल है, कि आपको आomyों थिपके बेसे हमें किस पर कारे जान पाते है, सरीर के कुछ अंगों में मौझूद आश्तियों, और उनकी संक्या, तिफ़ा आकती के बारे में में अब तब पता चलता है जब हम उसका उनका अनवा करते हैं X-ray चित में हमें सर्गी की से भी कठो रश्तियों की आकती का पता चलता है यहां मानव कंकाल क्या कभी क्या कभी आपको अपने आपके परिवार के किसी सदस्त का है X-ray हुआ है सरीय की अस्थियों की यक्ति का पता चलता है अपने हाट के अग बंध मुप्रिभाग कि अश्तिय करते मैं कि अभाग की योरिशले की अभन आधकी संदियों की संख्या का पता लगाई अपने गुटने कर दो करनी की अस्थियां ठीक सिब्वार और हिसल रहर creator 2016 ओ टुलना करें रटने एवन गुडने की संद्यों की एकसरेरन चत इस फिरकार होते हैं तुलना करें पितेख भाग में अस्तियों की अक्याद ग्याद कें अपनी अंगुलियों को मूडलिय мом grandfather उन्हें पिते авल्म पर मोड सकते हैं आपकी मद्वक्त मिंदमा। में कितनी हम लोग कारपेल कहते हैं यदि अपने इसमें मत एक ही अस्ती होती तो क्या होता हाथ की अंगली आए गहरी सांस वरकर से इस कुछ समय तक रोके रहे अपने वक्षेवं पीट को हलके से दवा कर अपनी अस्तीयों कारवा कीजिए जितनी पसलियां को आप गिल सकते हैं गिल लेजिए द्यान रहें आठ दस को द्यान से देखिए वक्ष की अस्तीयों की तुल्ला आपने उपयुक्त अनभाव से कीजिए हम देखते हैं यह आपकी पसली पिंजर कि पसलियां में से जुड़ी हुई है विबक्ष की अस्तीयों मेदुदन्द से जुड़कर एक वक्षी की रचना करती है इस संकूर रूपी वक्षी को आप लोग पसली पिंजर कहते हैं इसे वक्ष की दोनों तरब बारे पसलियां होती है हमारे सरीर में कुछ मत्पूर अंग इसमें सुरक्चित रहते हैं अपने कुछ मित्रों को बिना गोटने मोडे जुक कर अपने पाओं की अंगलियां छूने को कहिए क्या यह है चिकनी संतल अतबा अखंड है अपने अंगलियों को अपने मित्र की गर्दन से प्यारम करके उसकी पीट तक नीचे की वो लाई है आप द्वार आपके द्वारां अन्भों की गई सरचना को मेरुदंड कहते हैं क्या कहते हैं मेरुदंड यह अन्य छोटी छोटी अस्तियों से बना है जिसे हम लोग कसे रूका कहते हैं मेरुदंड 33 कसे रूकाओं का बना होता है पसली पेंजर भी वेव चित की इन अस्तियों से जुड़ा होता है यदि मेरुदंड किवल एक ही अस्ति का बना होता है तो क्या आपकी मित इस विखार नीचे जोग सकता था अपने मित को खड़े होकर हातों से किसी दीवार को धक्का लगा यह के लिए कहिए उससे कहिए कि वह अपने हातों से दीवार पर धक्का लगाने का प्रियास करें क्या आप को उसकी कंदों के समिट दो उवरी में अस्थिया दिखाए देती हैं यह कंदे की अस्थियां कहते हैं यह हैं कि कंदे की अस्थियां यह सरचना सेड़ी अस्थिया है यह बॉक्स के समान एक एस्थी सरचना है जहां आपके आमासे के नीचे पाए जाने वाले बिभे नंगों की रख्चा करता है यह कूले वाला हुआ है हिससा है जिसके सारे आप बैठ सकते हैं यह सुरोणी अस्थिया आपकी कोपड़ी अनेक अस्थियों के एक दूसरे से जुड़ने से बनी है यह हमारे सरीर के अत्रिक्त अंग मस्तित को परिवद्य करके उसकी सुरक्षा करती है हमने अपने कंकाल की यह मानों को पड़ी हमने अपने कंकाल की बहुत सी अस्थियों तता संधियों के बारे में सच्चा किये कंकाल के कुछ अत्रिक्त अंग भी है जो हड्डियों जितने कठोर नहीं होती हैं जिने मोड़ा जा सकता हैं लोग उने ओफास्ती कहती हैं ओपास्ती थी ठीक है देखिए ओफास्ती की प्रिवासा अपने कान को इसपरस कीजिए क्या आप किसी कठोर अस्ती का भाग अनुबा करते है जिसे मोड़ा जा सकते ऐसा पितीत होता है किस में कुई अस्ती नहीं है क्या आपको अंगलीयों के बीच दबाने का कठण पाली एवरम इसके उपर के हिस्ते में कोई अंतरमैसुस हुआ है क्या आपको यासा लगाए कि कान का उपरी बाग उतना लचीला नहीं है जितना आपकी कर्ण पाली है परन्तु यास्ती जैसा कठोर भी नहीं है यह उपास्ती है आपकी सरीर की संदियों में भी उपास्ती पाई जाती है हमने देखा है कि मानौ कंगाल अन अने क sujet Sayon संदियों से मलकर बनाया। आप उन में से बहूत बहुत कोदेख सकते हैं उट हान गदी दे सकते हैं अपनी नोड मूप में कंकाल का स्क्ष और अलग बना सा को हमने गदी करने में कौन बनाता है आई इसका भी पता लगाती गैट के अगोटे कि से एक इसी बाजू कि कंधे को चूने का प्रियाश कीजिए इस तरह अष्टी को गत्ती पेसिया से करते हुए क्या आप अपनी ऊपर ही भोजा में कुछ परीवतन उन्पाव करते हैं दूसरे हाथ से इसे छोप कर देखिए क्या आपको कोई उबरा हुआ भाद दिखाई देता है इसे हम लोग पेसी कहते हैं क्या कहते हैं पेसी संकुचित होने के कारण पेसियां उबर जाती है अब आप अपने हाथ को पुना सामा निस्ती में पेसियों का क्या होता है कम क्या अभी भी संकुचित अवस्था में हैं जलते हैं तो आप भागते समय आप पेसियों की पेसियों में से काल करना होता है जब दो पेसियों में से कोई एक सिकुड़ती है तो अस्थी उस पिसा में खिंच जाती है यूगल की दूसरी पेसी सिथिल लंबाई में बढ़कर पतली हो जाती है सिथिल अवस्था में आ जाती है अस्थी को विप्रीद दिशा में गत्थी करने के लिए अब सिथिल पेशी से कुड़कर अस्थी को अपने पूर इस्थिती में खींच दिए जब पहली पेशी अब सिथिल हो जाती है तो पेशी के बल खींच शिच सकती है वह धक्का नहीं दे सकती है अता है एक अस्ती को गती देने के लिए दो पेसियों को सही प्रूप से कार करना होता है क्या गति के लिए हमेंसा अस्तियों विपेसियों की आवद सकता होती है दूसरे जन्तु किस पकार चलते हैं क्या सभी जन्तियों में अस्तियों आई जाती है केंचुवा अत्वय गोंगे में क्या होता है आईए कुछ जन्तु की गतियों का अद्य करते हैं जन्तुओं की चाल केंचुगा बगीक्चे में चलते हुए एक केंचुगे का निरिक चंड कीजे इसे पकड़ कर एक स्याही सोप फिल्टर पेपर पर रखिए इसकी गती का फिक चंड कीजे इसकी पस्चट केंचुगे को एक काच की पट्टी टुपडे टायल किसी चिकनी सतर पर रखिए इसकी गती का फिक्चन कीजे क्या यह गती पेपर पर केंचुगे की गती से भिनना है उपर की दो सतों मैंसे किसी पर केंचुगे आसान से चल सकते हैं यह आपका कैंचुए का सरीर एक सरे को दूसरे सरी से सटा कर रखे गये अनिक चल्णों से बना पितीत होता है कैंचुए के सरीर में अस्थियां नहीं होती है फरन्तु इसमें पेसियां होती है जो इसके सरीर के ग Kingdom is गतने और बड़ने में साहथ करता हुआ चलने के दोरान केंचुगा अपने सरी के पश्च भाग को भूमी में जक्रिडे रहता है तथा अगभाग को फेलाता है इसके बाद यह अगभाग से भूमी को पकड़ता है तथा पश्च भाग को सुतंत कर देता है इसके पश्च भाग को संकुचित करता है तथा पश्च भ जो इसे चलने में साहत अकलते हैं किसे केंचुई को यह अपने सरीर के से कुछ जमीन में किस पिकार टिकारता है इसके सरीर में छोटे-छोटे अनेक सूख बाल जैसी आगती होती है यह सूख पेसियों से जुड़े होते हैं यह सूख मिट्टी में उनकी पकड़ को मजबूत बनाते हैं केंचुई बास्ताओं में अपने रास्ते में आने वाली मिट्टी को खाता है उसका सरीर अनपचे पदार्थों का को बाहर निकाल देता है केंचुई द्वारां किये गए यह कार मिट्टी को उपजाओ बना देता है जिससे पोदों को फायदा होता है अब बात करते हैं गोंगा किसी बगेची में गोंगे का उलोकन कीजिए कि आपने इसकी पीट पर गोल सरचना देखी है इसे हम लोग कबच कहते हैं और यह गोंगे का वाहिकंद का परंतु यह अस्तियों का बना नहीं होता है यह कबच एक कल एकक होता है और यह गोंगे को चलने में को जब यह चलना प्यारम करें, तो सावधानी से काच की पट्टिका को अपड़ें, हातों से अपने स्तिर से उंचा उठा करें, काच के नेक्चे की होग, उसके चलने के डहन का पेक्षण कीजिए। कबच का छेद खुले पर अपने उसके मौटी मासल सरचना का सिर बाहर आते देखा हुए। मौटी सरचना इसका पाद पेर है, जो दड़ पेसियों का बना होता है। अब सावधानी पुर्वक काच की पिलेट को एक और सा जुकाई है। बात पेर को लहरदार गती दिखाई देती है। क्या गोंगे की गती कैंशुए की गती के सितीब अथवाधीमी है। फिर बात करते हैं तिल्चटा। किसी कौकरोच तिल्चटा का पिक्षण कीजिए। तिल्चटा जमीन पर चलता है, तीवार पर चलता है। और बाई में ओड़ता भी है। इसमें तीन जोड़ी पेर होते हैं, जो चलने में सहायता करते हैं। इसका सरीर कठोर बायकंकाल द्वारा ठका होते है। यह बायकंकाल विभिन एकों की परस्वर संद्नियों द्वारा बनता है। जिसके कारण गती संभाव को पाती है। यह आपका तिन चटा। वक्ष में दो जोड़े पंक भी जोड़े होते हैं। अंगले पेर संक्रेव और पिछले पेर चोड़े एवं बहुत पतले होते हैं। तिन चट्टे में विशेष्ट पेसियां होते हैं। पेर की पेसियां उन्हें चलने में सहायता करते हैं। वक्ष की पेसियां तिल चंटे के उड़ने के समय उसके पेरों पर परों को गती देती हैं। पिर बात करते हैं। पक्षी करिया अकलाब आठ में देखते हैं। पक्षी हवा में उड़ते हैं रूमी पर चलते हैं वथक तथा हंस जैसे कुछ पक्षियां जल में तेरते भी हैं पक्षि इसलिए उड़त पाते हैं क्योंकि उनका सरीर उड़ने के लिए अनकूलित होता है उनकी अस्थियों में वायू प्रिकोष्ट होते हैं जिसके कारण इस्थियों चलने एब बैठने के लिए अनकूलित होती हैं कदे की अस्थियों को जटे र के लिए विसेज रूपसे रूपानतित हुती हैं आ हिए यह बक्ची का कंकान ठीक है अब बात करते हैं मचली की कागज का एक नाव बना कर उसे पानी पर इस पकार रखिए कि उसका नुकीला भाग आंगे की ओर हो इसे धीरे से धक्का देजिए क्या यह जल पर आंगे की ओर तेजी से जाता है इस तरह है अब नाव को दोनों से इसकार नाव जल में सल्दा से चल सकती है क्या आपने ध्यान दिया है कि नाव की आक्ति काफी सीमा तक मचली जैसी है मचली का सिर एवं पूच उसके मदभाग की अपेक्चा पतला एवं नुकीला होता है शरीर की ऐसे आक्ति को हम लोग धारा रेखिए कहलाती है इसमें प दे दिया उन्होंने जो भी कफ्चा आट वी तक किया की एंधी आटी है इन सभी को इसकी विशे सकती के कारण जल एदर उधर बाहर निकल जाता है मचली जल में सल्दा से तेर सकती है मचली का कंकाल देड़ पेसियों से ठका रहता है तेरने की पिक्लिया में सरीर का अग भ दूरती है जो तीबता से उसकी पूछ दूसरी देशा में मुड़ जाती है इससे एक जठका सा लगता है और मचली आंगे की के ओ चल शल चली जाती इस पकार की किर्मिक सारीर पर बाख होती है जो टेडाने के समय जल में संतुलन बनायर रखने के लिए एक दिशा निर्धारन में सहायता करते हैं कि आपने कभी ध्यान दिया है कि गोतारपूर अपने पेरों में इन पखों की तरह की विशेस आरित पहनते हैं जो उन्हें जल में तेहने में सहायता करते हैं अब बात करते हैं सरफ के बारे में किसके सरफ साप सरप केते चलते हैं क्या आपने साप को फिसल्दी हुए आंगे बढ़ते हुए दिखा है कि सीधा चलता है सरप का मेरुदंड लंबा होता है सरीर की पेसिया छीड एवं आसंक होती है बेपर्स पर जुड़ी होती है चाहे वेदोर ही किमना हो बेथिया मेरुदंड पसलियों यवन तुच्छा को भी एक दूसरे से जोड़ती है सरप का सरीर अनेक बले में जुड़ा होता है इसी कर रफ कप तेख बोलते है उसे आंगे की हो दखेंता है इसका सरी अनेक बले बनाता है इस पेकार वले आंगे को धक्का देता है इस कारण सब बहुत तेही से गती से आंगे की और चलता है परंतु सर लेखा में नहीं चलता है यह है आपका साफ हमने विभिन जन्तूओं को गती पिदान करने वाली अस्थियों एवं पेसियों के विषय में जानकारी प्राप्त किया है पहली एवं बूजो के पिटारे में विभिन जन्तूओं की गतीयों से समदित अनेक पिसन है इसी पेकार आपके मस्तिष में अनेक पिसन उबर रहे होगी पेसिद ग्रीक दार्शनिक अरस्तों ने अपनी फोष्ट तक ग्रेट ओफ एनिवल्स में स्वयम अपने आपको ऐसी अनेक पिसन पूछे थे विभिन जन्तूओं के सरीर में विभिन भाग क्यों होते है यह विभिन अंग उन जन्तूओं की विषएगती में किस वेकाप सहायक होते हैं विभिन जन्तूओं के सारीरी कंगों में क्या समानता एवं विभिन नता होती है विभिन जन्तूओं के चलने के लिए कितने अंगों की आवस्कत होती है मनों सा कि दो पेर गाय और बेंस के चार पेर क्यों होते हैं बहुत से जंदू संपादी होते हैं क्या हमारे पेरों के मुड़ने का ड़न हमारे हाथों की तुला में अलग है इतने अधिक पिसन है संभाता अपने किरिया कलापों द्वारा हमने कुछ पिश्णों के उत्तर प्राप्त करने का प्रयास किया है हमें कुछ और पिश्णों के उत्तर खोजने है देख लिएते हैं ये क्या है बेश्टर जीवन के लिए योग योग प्री चीन भारती परंपरा का एक अमूल वाहर स्युक्त राष्ट द्वारा 21 जून को अत्तराख्टी है यह दिवस के रूम में घुसेत किया गया है यह व्यक्ति को स्वस्त रखता है यह मेरुदंड को सीधा रखने में मदद करता है जिससे आप सीधे बैठ पाते हैं जोकर नहीं यह की कई मुद्राय ऐसी हैं जिसमें देखा जाता है इससे सरीर की सभी मास्पेसिया सक्की ही रहती है इसे हिदय भी सवस्त रहता है जिससे वह अधिक दक्षिता से कार करता है कुछ यह आसान ऐसे हैं जिससे एक सिख्चक बैक्ति की देखरेक में ही किया जाता ना चाहिए चलिए इसमें हम लोगोंने जो अध्याय देखा है इसमें प्योक्त सब्दों की क्या-क्या देखा है मेरुदन को भी देखा है कंदो खली का संदी को देखा है सूप को देखा है ओपास्ती को देखा है गुईका को देखा है अचल संदी को देखा है जिद्वा की चाल में दे हिंटगी का लेक्व aí चाहेट ही आपके थारी हिरा करने के लिए ऌकी काफिछा च्रब चेसे पढ़े जिस से आपको इन सब्दोंकी परिवासा कोँ पता चल सके ठीक ये इसका अब यह सारांस दिया गया, इस पुस्तक में मुझे यह अच्छा लगता है कि इस सारांस बाद में मैंन मैंन दे दिया, अस्थी एवं उपास्थी मानव कंकाल बनाते हैं, ज़स्तरीर का पिंजर बनाता है और उसे एक आक्ती भी देता है, कंकाल चलने में सहाए है और कांद्रे कंगों की सुरक्चकत है, मानव कंकाल खोबडी मेरुदन पसलियों, वक्षी की अस्थी कंदी, एवं सरोणी मेकला तथा हाथ एवं पाओं की अस्थियों में से बनता है, पेशियों के जोड़े के एकांतर किर्म में सिकोडने एवं फैलने को से अस्थियां गती क करते हैं, अस्थियों की संधिया अनिक पिकार क्यों होती है, यह संधियों की प्रक्यति गती देशा पर निर्वर करती है, फक्षियों को दर्ण पेशियां तथा हलकी अस्थियों मिलकर उड़ने उड़ने में साहयता करती है, यह पंकों को फड़़ा कर उड़ते हैं, मचल सारी अस्तिया उनकी जोड़ी होई पेशियां सब्स्रें के वाय कंते होते हैं वाक्षी की चेरा गट के सल्ड़ को को भूमी पर पकड़ कर बनाने में साहर है गोंगा प्यसी है पाद की साहता से चलता है यह आपके लिए कुछ मत हूं अब ब्यास के लिए कुश्चियन से देख लेना नहीं ल्याद रखिए आपकी पीडियाप उपलब्द करा दी गई है ठीक है तो यह आपका आठवा चेप्टर हो गया आगे हम लोग बात करेंगे सजीद की बिसेश्ता एवन आवास के बारे में नौबा चेप्टर तो चली हम लोग बात कर रहे थे आठवा चेप्टर गतम कर चुके थे आपका नौबा चेप्टर है सजी बिसेश्ता हैं एवन आवास के बारे में ठीक है याद रखिए आप लोगों ने अभी तक जितने भी लेक्चर पढ़े होंगे देखे होंगे आठ लेक्चर तर उससे पहले हम लोगों ने सामाजी के आठ लेवन राज नितिक जीवन भागे एक के बारे में बात की हमारा आदी एक के बारे में बात की विद्वी हमारा आवास है वो भी कक्छा चटवी की योग से देखी यह हमारी लाश्टों के कक्छा चटवी की विद्यान तो उसमें आप लोगों ने एक ध्यान को दिया क 1 अई देखा उगा कि कहानी की तरे सम्झाए गया है वोई भी हम्हाँ अगर बताया गया है तो उसकी परीवाद सामिक हाने के रूम में दी गई हैं व भौत ही सर्ल सबह में दी गई कि हमें ज्यांदर टेंसन नहीं हुए और ऐसा कोई भी सब्द नहीं हुगा जो हमें समझ में ना आया हूँ ठीक है इसे कहानी की तरह सुनिए या पिर कहानी की तरह पढ़िए जैसा की सुठेजर में ठीक है तो इनोबा चेक्टर है हमारा सजी बिसिस्ताए एबं आवास पहेली और बुजो चुट्टियों में अनेक रोमांचक स्थानों की सहर पर गई ऐसी ही एक यात्रा पर विरिसी केस में गंगा नदी देखने गई उन्होंने हमालाय कि हमात्षादित परवस्यंकला के कुछ परवतों का ओधा परवात रोहन कि यह जहां बहुत ठंड थी इन परवतों पर उन्होंने ओप चीड देवदार जिसे अनेक व्यक्ष देखे जो उनके मैदानी चेत्रों के व्यक्षों से बहुत अधिक बेलने थे एक और अभियान में उन्होंने राजिस्थान की यात्रा की एवं उन्होंट पर उस्न मरूस और उसतल की भीगों में यहां से उन्होंने नांपनी के अनेक पेकार की पहुदे भी एक अत्रित कि अंत्में भी पूरी गए और उन्होंने समुद्री तटकी वह सेर की और वहां केजू राइना के व्यक्षी की कतार देखी इन इस्थानों के भियमड के रोमांचत एबं और लास्पूर छड़ों का स्मेट करती है उन्हें अचाना की विचार आया ये सभी एक स्थान एक दूसरे से बहुत भिन्द थे कुछ भहुत ठंडे थे कुछ भहुत ऊश्न थे और सुस्क तदा कुछ इस्थान आद थे पर उन्तुने सभी स्थानों पर अनिक प्रकार की बहुत सारे जीव सजीब बस्तुएं देखी जीब थे उन्होंने यह जानने की कौसिस की क्या पित्वी पर कोई ऐसा भी स्थान है जहां कोई भी जीब नहीं पाया जाता है। फुजो ने अपने घर के आसपास की स्थानों का ध्यान किया। घर के अंदर उसमें अलमारी एवं दरवाजी को देखा। उसने सोच था कि इनमें कोई सजीब नहीं होगा। पर अन्दू उसे एक छोटी सी मकड़ी नहीं पहली ने दूर के इस्थानों की विशाय में पढ़ना एवं सूचना कारम किया। उसे पता चला है कि लोगों ने जो जवादा मुखी के मुख में वी सूच जीबियों की घोज निकाला है। सजीब एवं उनका परिवेश। पहली एवं भूजों के मस्तिस में एक और विचारा है। जिन इस्थानों की उन्होंने सेर की थी, वहां किस पिकार के जीब पाये जाते हैं। मरूस्थल में उट थी, फर्वत पर बकरी एवं वियाक थी, पुरी के समुद्ध तट पर कैंकड़े एवं अनेक पिकार की मचलियां थी, जिने मचवारी पकड़ रहे थी। साथी चीटियां जैसे अनेक पिकार के जीब इन सभी स्थानों पर पुबस्तित थी। इन चिट्रों में पाय जाने वाले भिभिन पिकार के पौदे अन चिट्रों की पौधों की प्रजातियों से बिनते. इन विभिन चित्रों का प्रीवेस का साथ हैं क्या उनका प्रीवेस भी एएग समान था? अभ़ेक्टिकली जानते हैं किरिया किलाँस track आई एक बंद से पैरम करते हैं यहां पाए जाने वाले सभी पौधे जन्तू एवं बस्तूओं के बारे में सोचिए एक जंगल में पाए जाने वाले बस्तूओं जन्तूओं पौधे एवं बस्तूओं को देखें दूसरे छित्रों में पाए जाने बस्तूओं जन्तूओं एवं पौधों की नाम भी लखें साइन में आप इस सद्धिया में दिये गए उधारणों को एकटा कर साइन नो दसम्लों एक को भर सकते हैं अपने मित्रों मातापिता एवं अध्याखपक से भी इस विशाय पर विचारविमस कीजिए तालिका में दिये गए अन्न कोलम में विविन इस्थानों पर पाई जाने वाले जन्तूओं एवं पौधों की नाम लिखे आप पुस्तकाले में उपलब दोन पुस्तकों की सायता ले सकते हैं जिन में जन्तू, पौधों एवं खनुज, खनेज के विशाय में जानकरी देगी हैं इस्थानी के पिते कॉलम में अधिकारी छोटी वड़ी वस्तूएं बजीवों को समलित करने का प्रियास कीजिए जिस पिकार की वस्तूएं हमें मिलती हैं विशाय जीवित जन्तू या पौधे नाम, संभावता ये पौधे की भाग जैसे सूखी पत्ती, पत्तियां, जन्तू क्योसे, हट्टियां हो, हमें विवेने पिकार की मिट्टी एव रोडे भी मिल सकते हैं, अधियाए 5 में हमने इसकी चर्चा की थी, कर चुकि कि समुद्री जल में लबड करते जाएंगे, जब हमन सुरूचक इस्थानों की यात्रा करेंगे, तब सार्णी किवारी में और चज्चा करेंगे, आवास, क्या है, आवास, किरिया के लाप एक में, आपके सूची बद्द, किये वे पौधों ये उन जन्तूं से आपको क्या मिला, क्या आपने अन्यक पकार की सजीब मिले, ताइका नौपट, जीव, मरूस्थल वाले कॉलम्स, और समुद्र वाले कॉलम्स को ध्यान से देखिए, क्या आपको पिदीत होता है कि इन दोनों कॉलम्स की जीब बहुत अलग पकार के होते हैं, इन दोनों शित्रों में किस पकार का परीवेश है, स बहुत कम मातरा में उपलब्द होता है, मरूस्थल में दिन बहुत गरम, रात में ठंडा होता है, मरूस्थल में पाए जाने वाले पोधे, एवं जन्तु, भूमी पर रहने वाले रहते हैं, एवं सोसन के लिए आसपास की बायू का उप्योग करते हैं, समुद्र तथा परिवेश में हमें इन दोनों छेत्रों में बिलकुल बिन पकार के पोधों और जन्तु देख सकते हैं, क्या आसा नहीं है, आहिए दो बिन पकार के परिवेश मरूस्थल और समुद्र से दो जन्तु हैं, उँट और मचली का फिप्चन करते हैं, उट की सारेरिक सरचना उस से उसका सरीरत की गरिमी से दूर रहता है, उनमे मुत्रो शर्जन की मात्रा बहुत कम होती है तथा मलसुस होता है उन्हें पसीना भी नहीं आता है, जिंकि सरीर से जलका, हिरास बहुत कम होता है इसलिए जलक के बिना भी अनेक दिनों तक रह सकते हैं, कौन ऊट ? आईए विवन पिकार की मचलियों को देखते हैं, इन में से कुछ चित 9.0 में दिये गए हैं, परन्तु कि इतने अथिक किस्म की मचलियों में क्या आपको इनकी आक्ति में कुछ समानताय दिखाई देती हैं, इन सभी का सरीर धारा रेखिये होता है, जिसकी चर्चा अध्याय आठ में कर चुके हम, उनकी यह आक्ति उन्हें जल के अंदर विच्रण करने में सहयता करते हैं, मचलियों का सरीर चिकने सलकों से ढखा होता है, इस सलक मचली को सुरक्षा दुपिदान करते ही है, साथ ही उन्हें जल में सोगम गती करने में सहयता करते हैं, हमने अध्याय अध्याया आठ ने चर्चा कि थी, कि मचली के पंग एवं पूँंच चप्ती होती है, जो ने जल के अन्दर दिशा परिवर्वतन, एवं संतुलन बनाए रखने में सहाथा करती है, मचली के गिल्प, किलों वह देजो उसे जल में स्वास लेने में सहाथा करती है, हम देखते हैं कि मचली की सरचना उसे जल में रहने में सहाय होती है तथा उट की सरचना उसे मरुस्थल में रहने में सहायता विधान करती है हमने पित्वी पर पाए जाने वाले असंग पिकार के जनतुओं में से किवल दो धाण लिए हम देखते हैं कि सजीवों कि इन सभी किस्मों में ऐसी कुछ विशिष्ट सरज्जाय होती हैं जो उन्हें अपने परिवेश में रहने यूग बनाती हैं जिसमें वे प्रयाब पाये जाते हैं जिन विशिष्ट सरज्जनाओं अत्वा सौभाव की उपस्तिती किसी पौदे अत्वा जन्तुओं को उसके परिवेश में रहने यूग बनाती हैं उसे हम लोग अनुपूलन कहते हैं विवेंड जन्तुओं भिन परिवेश के पिती अल बदल दर रहता है अब आपने देखा हुआ कि मरुस्तिल में राजस्थां दरप क्या उंट पाये जा रहे हैं वो समुद्ध की तट पर क्या पाये जा रहे हैं आपके मचली पाये जा रहे हैं पानी बाले जीप पाये जा रहे हैं ऐसे जम्मू कस्मीर में जाईए वहां काथ जाक में लेंगे क्योंकि वहाँ पारी पडान पर इसनल इंसान वही बिदल जाते हैं ऐसी है आप दिएखťए कहीं गोरा कहीं काला मतलब जहाँ उनकी भॉदुनिकर सित्धी जिस पर गाल से अपीक आपकर पूरा प्ूर। हुआ है क्योंकि वहां कि बहुबल की स्थान जिसमें वह रहता है उसका आवास कहलाता है देखिए इसमें क्या समझाने लाएगे बताईए आप लोग ध्यान से खुद सुनेंगे एक दो बार आरहम से क्लिए हो जाएगा अपने भुजन बायू सरन इस्थल एवं अन आवसकताओं के लिए जीब अपने आवास पर निवर रहता है आवास का अर्थ वास इस्थान एक घर है विवेने पिकार के पोधों पोधे एवं जन्दू एक ही आवास में सर्वत्रूप से रह सकते हैं इस्थल जमीन पर पाए जाने वाले बुदों एवं जन्दूं के आवास को स्थलिये आवास कर दे उन घर मेदान मरुश्थल या तट्यय विव TOPर वषित इस्थलिये आवास के कुछ उधारने जलासे अटल जील नधिए वं समध जहाब पॉदे एवं जन्दू जलमा रहते हैं उसे हम लोग जिली विश्त के बेविण्श बांगो में पाये जाने वाले बनो घासों के मे्डान मरुल स्थलों त्पटी est RI एवं परवरति चित्रों में बहुत बिसमताएं हैं यह सभी जलिये आवासों के लिए गीच सकते हैं किसी आवास में पाये जाने बाले सभी जीब जैसे की पौदे एवं जन्दू उसके जैब गटक है चटान मिट्टी वायुजल जैसी अनेग नेजी बस्तुने आवास के अजैब गटक होते हैं सुर्व का पिकास एवं उसमा भी परिवेश के अजैब गटक हैं हम जानते हैं कि कुछ पौदे बीजों से उते हैं आईए बीज के अंकुरन से नए पौदे के बनने की पिक्रिया के कुछ अजैब कारगों की भूमिका का अध्यन करते हैं अपने परिवेश में होने बाले परिवत्रों के साथ समंजस इस्थाबित करने के लिए कुछ जीवों में थोड़े समय के लिए परिवत्र हो सकती हैं उधारन के लिए यह अदि हम मैदानी चित्रों में रहते हैं और अचाना की ऊचे परवर्ती छित्रों में चले जाते हैं, तो हमें कुछ दिनों तब स्वास लेने या उम्सारीरिक भ्यायम में आसुब्धा हो सकती है, पहाड पर हमें तीब गती से स्वास लेना पड़ता है, कुछ दिनों बाद हमारी सरीर परवर्ती छित्र की पूलन कहलाता है यह परिवर्तन हजारों बस में हुए अनुकूलन से भिनने क्रिया क्लाब से कि अध्याए एक में किये क्रिया क्लाब पांच का स्मार्ट कीजिए, इसकी क्रिया कलाब में मूम की बीच से अमकुरन निकल आता है, अर्था भी अमकुरित हो जाती है, यह बीच से एक नए बोदे का प्यारम होता है, मूम के कुछ सूखे बीजों को एकतित कीजिए, कुछ बीजों के एक धेर को अलक रखते हैं, त सूखे हुए बीजों को तथा पानी में पूरी तरह डूबे हुए बीजों को बिल्कुल ना खिला है, भींगे बीजों में एक भाग का को धूप बाले कमरे में, दूसरे भाग को पूरे अंधेरे चित में रख दें, जैसे कि अलवारी जिसमें धूप नहीं जाती है, अंत नम रखे हैं और अधिक जल को निकालना, पुष दिन बाद आप क्या देखेंगी, क्या सभी माचो भाग समान लूप से अंकुरित होते हैं, क्या आप प्रिकास से दूर रहे रखे भाग या तिदिक ठंडे परीविस में रखे भाग में अंकुरन की दर में कमी या कोई भी अंकुरन नहीं देखते हैं, क्या आपने पाया है कि बायू, जल, प्रिकास, उसमा जैसे अजयब गटक सजीवों के लिए अतेंत आवसक होते हैं, बास्ताव में अजयब कारक सभी सजीवों के लिए मात्मूर याद रखे, बायू, जल, प्रिकास, उसमा यह आपके हर चाय अंतर बना दिया है, मतलब इसकी एक निश्चत परिवेश बना दिया है, अगर इसमें कोई छेड़ चाड़ करता है, तो ही फरक पड़ता है किसी बाद जीव को, बना प्रकिती ने सब के लिए बरावार बना दिया, तो यू, गांधी जी ने आपने सुना होगा कि गांधी लेकिन किसी एक इंसान की आवस्चता मतलब उसकी इच्छा को पूरा नहीं कर सकती है, इसी तरह ऐसे था, क्या था, अब आप लोग अगर सही पता हो तो लिख देना, ठीक है, हम देखते हैं कि सजीव बहुत ठंडे हैं, बहुत ऊहन परिवेश में भी पाये जाते हैं, चै अनकूलन काम करता है, अनकूलन अलब काल में नहीं होता है, हजारों बस्टों की आउदी में किसी स्चित के अजयेब घटकों में परिवर्तन हो आते हैं, बेजन्तु जो इन परिवर्तनों के पिती अपने आपको नहीं डाल पाते हैं, भी मर जाते हैं, किबल बेजी भी ज हम पुलित कर लेते हैं इसका वेरामिन आवासों में जीवों की विवित्ता का होना है आडिए कुछ आवासों का इसके अजयव घ्त का उसमें रहने वाले विवीन जीव बॉदों में क्या होता है क्या उनमें भी इसी पिकार के अन्पूलन पाए जाते हैं मरुस्थल में रहने वाले चूहे एभं साप के उट साप के उट की बाद बाती लंबे प्र नहीं होते हैं दिन की तेज गर्मी मिशी बचने के लिए भी भूमी के अंदर गहरी बिलों में रहते हैं राक्त्री के सफ़ें जब तामान में कमी आए आती तो विछ जन्दू बाहर दोने निकलते हैं जिक मरुस्थल में? मरुस्थल में उगने वाली कुछ पहदे भी हैं गमले में लगा कर एक कैक्टस तथा पत्तियों वाला एक पोधा कच्छा में लाई है दोनों पोधों की कुछ भाग को पॉलीथेन थेली से ड़क कर उसी पकार बांदिये जिस पकार अध्याय साथ की क्रिय अकलाब चार में हमने पोधी को में वास्पोर्थ सर्जन का दियन करने ते समय बांदा था गमले में लगे पोधी को धूम में रख दीजिए तथा कुछ घंटे बाद इनका पिक्छन कीजिए आप क्या देखते हैं अब दोनों पॉली थन थेलियों में एकत्तित जल की मातरा में वोई अंतर देखते हैं मरुष तलिये पोधे वास्पोर्थ सर्जन द्वारा जल की बहुत कम मातरा निस्कासित करते हैं मरूस्तलिये पौधों में पत्तिया या तो अनुपस्तित होती है अत्वा बहुत छोटी होती है कुछ पौधों में पत्तिया काटों सूल का रूप ले लेती है इससे पत्तियों से होने वाले वास्त को स्यजन में होने वाले जलहरास में कमी आती है नानपनी में पत्ति जैसी जिस सरजणा को आप देखते हैं हुआ बास्तों में इसका तुना होता है इन पौध में विकास संब्सलेशन सामान तड़ तन्ये में होता है तन्य हे पर बात करते हैं परवर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्वर्व परन्तु किया आप उने ऐसे व्यक्चों को अनेक चित्रों में भी देखा यह व्यक्च सामनता संख्वाकार वूती है तथा इनकी साखाएं तिरशी होती है इनमें से कुछ बेक्चों की बतियां सुई के आकार के होती हैं इससे बरसा का जल एवम हिम सरलता से नीचे की वो खिसक जाता है परवतों पर इन बेक्चों से अधिक भिन आत्री एवम आकार वाले बेक्च भी मिल सकते हैं पर्वत पर जीवित रहने के लिए उने में कुछ अन्य पिकार की अनुकूलन हो सकता है परवती ये चेत्र में पाए जाने वाले जन्तू भी वहां की परिस्तिती के पिति अनुकूलेत होते हैं उनमें मोटी तुचा हट ठंड से उनका बचाओ करते हैं उधारण के लिए शरीर को गरम रखने के लिए याक का सरीर लंबे बालों से ढखा होता है, पहाड़ी तिन्धुए के सरीर पर फर होती है, वह यह बरब पर चलते समय उसके पेरों को ठंड से बचाती है, पहाड़ी बकरी के मजबूत होर उसे डालकर चट्टानों पर जाने वाले जीवों के अनुपूर में विवित्ता दिखाई देती हैं है फिरे आपका घंस प्रेस्टर्ण क्या है घंस इस्थर्ण सेर बन में अत्वा घंस स्थर्म में रहता है तथा एक ऐसा सक्ति ही जाता है यहलकि भूरे रंका होता है एक शेर औं हिरन का चित देखिए को कि अंगले पर किना हर लंबे होते है जिन पंढ़ने ऩ कर दान इनunt करते हैं तो था उढईरा कित फिस बोर्धार शंड़ pedestrians सेख़ार के अंधर खेंच कर छपा सकता हैδा क्या सेरर किया यह सरजना उसकी जीवन यापन में सहाथ करती है , उसका मटमेला दूर तक सिकार हो जिने में सहायत्य करती है एक दूसरा है जन्तु हेरन जो बन या घास इस्थल में रहता है बोधों के कट्वोड तनों के उचवाने के लिए इसके मजबूत दाथ होते हैं हेरन को अपने सिकारी सेर जैसे जन्तु जो उसे अपना सिकार बनाता है कि उपस्तिती में जानकारी आवस्चत है ताकि वह उसका सिकार ना बन सके और वहां से भाग जाए उसके लंबे कान उसे सिकारी की कहती भी थी कि जानकारी देते हैं इसके सिर्व कि पार्ष में दोनों और इस्तित आके पितिक दिसा में देखकर खतरा महसूस कर सकती है हेरन की तेज गती उसे सिकाल से दूर भागने में सायक होती है सेर हेरन अत्वा अन्यजनतु हों एवं पोधों में और भी बहुत सी विशिष्ट सरचना होती है उन्हें उनके आवास में जीवित रहने युग बना दिया अब बात करते हैं कुछ जलिये कुछ जलिये आवास देख लेते हैं समुद्ध क्या है समुद्ध में रहने के लिए मचली के अर्पूल लेंग के विशाय में हम चाचा कर चुके हैं विस्थाल से दूसरे बाव से समुद्ध जन्तियों का सरीर भी धारा रेकिये होता है जिसमें जिससे वजल में सुगंता से चल सकती है स्कुद्ध जन्तियों का सरीर आमतोर पर धारा रेकिये नहीं होता है जिस समुद्ध की गहराई में तलहटी वे रहते हैं तथा अपने और आने वाले सिकार को पकड़ते हैं जब जल में वे चत्ते हैं तो उनका सरीर को धारा रेकिये बना लेते हैं जल में स्वांस लेने के लिए इनके गिल या किलॉम होते हैं डॉल्फिन एवं घ यसे जंतुम में गिल नहीं होते हैं इस सिर्फ और इसके नासा द्वार वात्ष छिद्रों दवारा स्वांस लिए इस जल में लंबी समय तक विना स्वांस लिए रह सकते हैं इस समय समय पर संबुतरी सतर पर आकर स्वसंद शिद्रों से जल बाहर निकालते हैं एबन स्वास द्वारा स्वक्च बायू अंदर भरते हैं क्या आपने कभी दूर दसन क्या कभी आपने दूर दसन पर आतवा समुद्री जीवन पर चल चत्त में डॉल्पन की इस रोचक के रिया को देखा है तालाव देवम जील के बारे में बाद करते हैं क्या आपने तालाव जील नदियों नालों में पौदों को उखते देखा है यदि संबाव हो तो समीब बरिती किसी तालाव के वर्मड पर जाएए वहाँ देखाईए कि देने वाले कुछ पौदों को बाहर निकाल लीजिए दिखाई जाने वाले इन पौदों के पत्तियों तन्य और जड़े किस पेकार वियोस्त हैं कुछ जड़िये पौदी है आंसे क्रोप से जलमगन पौदी जिनकी जड़े मिट्टी में इस्तर होती है कुछ पौदी पूरता जलमगन होती है इन में से कोच पौदीये की जड़े जलासा की तलटी की मिट्टी में इस्तर होती है इस थलीये पौदीये में जड़ मिट्टी से जल एवन खनिच पोस्कों के आवसोसन के महत्मून काय करती है परंतु जलीये पौदों में जड़े आकार में बहुत छोटी होती है एवम इनका मुक्रकार पौदे को तलटी में जभाई रखना है इन पौदों का तना लंबा कोपला इवम हलका होता है क्या हलका होता है तना जल की सतय तक बिद्धी करता है जबकि पत्तियां एवन फूल जल की सतय पर फिलवन करते रहते हैं कुछ जलिये पौधे जल में पूर्ण रूपे डूबे रहते हैं ऐसे पौधे कि सभी भाग जल में बिद्धी करते हैं इने में से कुछ पॉदों की पत्तियां सक्री एवन पतली रीवन की तरह होती है यह बहते जल में संता से मुढ़ चाती हैं, कुछ अन जल मगन पॉदिये हैं बहुत अधी बेवाजित होती है, जिससे जल इनके वीश से बहता रहता है, वो पत्ति को कोई छटी भी नहीं पूत होते हैं, जो उन्हें छलान लगाने एवन सिकार पकड़ने में सहायता करती हैं, इसके पश्चपाद में जालिवत पनागुलियां होती हैं, जो उन्हें तैरने में सहायता करती हैं, हमने केवल कुछ ही जन्दूओं एवन पौधों की चर्चा किये, जबकि विभिन अनेक प्रजातियों के बारे में जानकरी कर चुके हैं, कल्पना के जिए कि यदि हम पित्वी के सभी चेत्रों में ओपश्तित पौधों की पत्तियों का एलवन तेयार करें, तो उसमें कितनी विवित्ता होगी हैं, अब बात करते हैं हमारे आसपास के जीवों के बारे हैं हमने विविन आवाज छितरों की यातरह थी और अनेक पौधे यवरम जत्तियों की चल्चा की हैं, घ्रिया कलाव एक में हमने विविन परीवेश में पाए जाने बाले, बस्तुओं, पौधों यवरम जत्तियों की सुची भी देखिएं, कल्पना की जिए कि यदि हम जानन चाहें कि हमारी सूची में सजीव के कौन से उधार हैं, आहिए बन में पाए जाने वाले, बस्तुओं के विशाय में सोचें, बैक्च आरोही लता, विसरपी, लता छोटे बड़े चन्तू, पक्ची सरव कीच, चट्टान, बक्थर, मिट्टी, जल बायू, सोखी बत्या, मिर जन्तू, छत्रक, काई, बन में पाए जाने वाली बिविन बस्तुओं के उधार हैं, इनमें से कौन सजीव हैं और कौन निर्जीव हैं, अपने चारों और जाने वाले, पाए जाने वाली बिविन बस्तुओं के विशाय में सोची है, उन्हें निर्जीव बिवन सजीव मे सुची में बाटी है कुछ प्रिकरणों में हमारे लिए यह आसान होगा उधारन के लिए हमारी कुर्सी अत्वा मेज जैसी बस्तुएं सजीब नहीं है पहली एड़वर्ड लियर द्वारा रचित कंप्लीट नॉंसेंस का यह चंद बढ़ रही है मेज ने कुर्सी किसे का तुम्हें पता नहीं है कि मैं गर्मी में कितनी तपी हूँ एवं अपने पैरों की विवाई से यदि हम थोड़ा ठहल पाते हैं तो हम थोड़ा बोल पाते हैं प्रात ना करो हम बायू ले सकते हैं मेज ने कुर्सी के का कुर्सी ने मेज से का अब पूर्ण बात करती हो, जब तुम जानती हो कि हम चल नहीं सकते हैं, मेज ने ठंडी सांस बरते हुए कहा, कोईसिस करने में क्या है, मेरे पास भी उतना ही पेर हैं, जितने तुम्हारे हैं, हम दो पेरों पर क्यों नहीं चल सकते हैं, पहली वो जो को कविता बहुत मज़ेदा लगी, क्योंकि जानते हैं कि मेज और कुर्सी सजीव नहीं है, अता है ना तो चल सकते हुँ ना ही बोल सकते हैं, हम जानते हैं कि कुर्सी, मेज, पत्थर, अत्वाई एक सिक्का सजीव नहीं है, इसी पिकार हम जानते हैं कि हम जीवित हैं, हमारे ही तरे संसार की सभी, मनस एवं कुर्सी, सळी मन्यश इत्ता कुत्ता, बिल्ली, बंदर, गिलहरी, कीट जैसे जन्तू, सजीव है यहाँ समझ में आए हम जानते हैं कुर्सी मेज पत्थर अथवा एक सिक्का सजीव नहीं है इसी पिकार हम जानते हैं कि हम जीवित हैं और हमारी ही तरह संसार के सभी मनुस कुत्ता, बिल्ली, बंदर, गिलहरी, कीद जैसे जन्तु सजीव में आते हैं हमें कैसे पता चलता है कि कोई बस तु सजीव है कभी-कभी यह नेडर करना इतना आसान नहीं होता है हम कहते हैं कि पौदे सजीव हैं परन्तु बे कुत्ते, अख्वा कभूतर की बाती चल नहीं सकते हैं दूसरी और एक कार बस चल सकती है फिर भी हुआ हमें उन्हें निजीव कहते हैं पौदे एवं जन्तु समय के साथ बिद्धी करते हैं पंतु कई बार ऐसा भी पितित होता है कि जैसे कि आकास में बादल अपने आप आकार में बिद्धी कर रही है तो इसका अरत है कि बादल सजीव हैं नहीं तो आखिर कार हम निजीव उन्त सजीव में अंतर किस पिकार करेंगी कि सजीव में कुछ विसेश लच्छन होते हैं जो उन्हें निजीव पदारतों से अलग रखते हैं आप सवयम सजीवों का बहुत अच्छा उधारन है आप सवयम सजीवों का एक बहुत अच्छा उधारन है आप में ऐसे कौन से विसेश लच्छन है सभी सजीवों को भोजन की आवसक्त होती हैं सजीव को भोजन की आवसकता होती है हमने यह भी सीखा है कि परकासनसलेशनट के द्वारा अपने भोजन सवय मनाते हैं जन्तु भोजन के लिए फोदों अधवा अन जन्तुओं पर निर्वे रहते हैं भोजन सजीव को उनकी बिद्धी के लिए आवस्तिक उर्जा पिदान करता है सजीवों को उनके अंदर होने बाले अन जयब पिक्रवों के लिए भी उर्जा की आवस्तिता होती है क्या सभी जीवों में विद्धी परिलक्षित होती है क्या चार वर्स पुराना कुरता आपको अभी भी ठीक आता है इसे आप अब और नहीं पह सकते हैं क्या ऐसा नहीं है कि इन वर्सों में आप लंबे हो गए हैं आपको इसका आवास नहीं हो रहा है लेकिन आप हर समय विद्धी हो रही है कुछ बर्स बाद आप बर्स हो जाएंगे जन्तुओं के बच्चे भी विद्धी कर वर्सक जाते होती है आपने आवस्चक देखा होगा कि कुट्टे के बिल्ले वर्सक हो जाते हैं एक अंडे से उटित होकर चूजा मुर्गी का बच्चा का बच्चा बिद्धी करके एक मुर्गी यत्वा मुर्गा में परिवर्तित हो जाता है देखिए पौधे भी बिद्धी करते हैं अपने चारों पाए जाने बारे विविन पिकार के पौधों का अउलोकन कीजिए इनमेंसे कुछ बहुत छोटे एवं तथा नवजात होते हैं तो कुछ बिख्षित होते हैं यह सभी बिद्धी की बिविन ने स्थितियों में हो सकते हैं कुछ दिनों और कुछ सब्ताय बात वह दो तुद देखिए आप देखेंगी कुण की लंबाई में विद्धी होगी विद्धी सभी सजीवों में होती है एक पॉइंट याद रखिए जोदी सजीव होंगे जिन में विद्धी सभी में सजीवों में होती है अर्थात जिन में विद्धी होगी वो सजीव का एक कारण हो सकते हैं क्या आप ने सोचा है कि निजीब बस तो विद्धी विदरसित नहीं कर सकते हैं क्या सभी सजीव सोसन करते हैं क्या हम सोसन के बिना जीवित रह सकते हैं जब हम सवास लेते हैं तो बाहर की बायू सरीर के अंदर जाती है जब हम सवास छोड़ते हैं तो सरीर के अंदर की बायू बाहर निकल जाती है स्वांस लेना सुसन किरिया का एक हिस्सा है सुसन में अंदर ली गई बायू कि ऑक्सिजन की कुछ मात्रा का फ्योग होता है इस किरिया में बनी कारवन डाई ऑक्साइड को हम स्वांस द्वारा बाहन निस्कासित कर देते हैं गाय भेसकुत्ता, बिल्ली जैसे कुछ जन्तूं में सुसन किरिया मनुस की तरह ही होती है इन में से किसी भी जन्तू का बिस्राम की अवस्था में फ्यक्षन कीजिए उसके अंदर की गती पर ध्यान दीजिए यह हैं बंदगती, उसकी स्वांस लेने की किरिया को दर्शाती है सुसन सभी सजीवों के लिए आउस्था के गहण किये भूजन के सुसन के द्वारा ही हमारे सरीर को फूजा मिलती है कुछ जन्तूं में गय साधान पिदान का तरीका भी बिन्नों हो सकता है जो सुसन का यह किस्सा होता है उधारन के लिए केचवा तुछा द्वारा सांस लेता है हमने पढ़ा है कि मचली के गिल होते हैं जिनकी साहता से हुआ है जल्वें बिले वायू से ऑक्सीजन आउस्था कर लेते हैं क्या पौदें भी सुसन करते हैं पौधों की सोसन क्रिया में गैसों का आदान पितान मुखो तब उनकी पत्तियों द्वारा होता है पत्तियां सूप छम रंदों द्वारा बायू को अंदल लेती है और ऑक्सीजन का उपयोग करती है वो है कारवन डाई ओक्साइड बायू बायू में इसकासित करती है देती ह कोरते हैं मिदमी पिखास की उपस्तिति में पौदे बाइयू की कारवन डाय ऊक्साइड का उपयोगर बोजन बनाने की लिए करते हैं तथा ऑक्सीजन छोड़ते सोसन क्रिया दिन और रात दोनों में यह नहीं तर चलती रहती है बोजन बनाने की पिक्रिया में निस्कासित आक्सीजन की मात्रा पौधी द्वारा सोसन में उपेप जिए कई आक्सीजन की आप एक चब बहुत अधिक होती है अब बात करते हैं किया सभी सजीब उद्धीपन के पिती अनुकिरिया करते हैं जब आप नंगे पैर टहल रहे हैं तो आपका पैर अचानक की किसी काटे अध्वा नुकिली बस्तू पर पढ़ जाए तो आप किसी पित करिया किस पिकार की अनुकिरिया करेंगे जब आप अपने पिरिये वेंजन को देखते हैं अध्वा उ जब तक कि यह एक तेज पेकास की अभ्यस्तर नहीं हो जाते हैं आपका अप्पिर यह बेंजन तेज पेकास काटा उपयोग इस तीजियों में आपको बाह बातावर्ण में होने बाले परिवत्रों के कोछ़धार होने हम इन सभी पेकार के परिवत्रों के पिति अनुक्रिया करते हैं बातावर्ण में होने बाले इन परिवत्रों को क्या कहते हैं उद्धीपन याद रखिए बातावर्ण में जो परिवत्रों होते हैं इस पेकार के इसे हम लोग उद्धीपन कहते हैं क्या दूसरे जंतुवां में उर्दीपन के पिती अनुपिया होती है, खाना देते समझ जंतु, वसु के बेवहर को ध्यान से देखिया, क्या वे भोजन देखते ही अचानक अधिक चितन नहीं होग जाते हैं, जब आप चिडिया की और कदम बढ़ाते हैं, तो वे क्या करते ह हैं, तो कौकरोच अचानक अपने चिपने के इस्तान पर भाग जाते हैं, क्या आप जंतुवां में उर्दीपन के पिती अनुपिया के कुछ और अधारन दे सकते हैं, क्या पोदे भी उर्दीपन के पिती अनुपिया दर्साते हैं, कुछ पोदों के पुस्व के वर्दात पात्री के समय की खिलते हैं कुछ पौधों के पुष्ट सूर्यास्त के बाद बंद हो जाते हैं छुई मुई कि पौधी की पत्तियां चूने पर अचानक मुर्जा जाते हैं यह पौधों में उद्दीपन के पिती अनुकरिया के कुछ उधारन है कुरिया कलाब चार एक कमरे किट्की जिसमें दिन के समय दूप आती है कि पास ऐक पौधी का कि गमला रखिए इस तरह हैं कुछ दिनों तक पौधे को नेमिक जन देते रहें क्या यह पौधा हुले स्थान पर रखें पौधी कि तरह सीधा उपर की और बिंद्धी करता है यरी इंदी यह सीधा बिंद सभी सजीव बस्तुएं अपने परिवेस में होने वाले परिवत्तनों के पिती अनुकरिया दरसाती हैं सभी सजीव बहुजन करते हैं जीव इस गर्ण किये हुए बहुजन की संपूर मात्रा का अपयोग नहीं करता है आहर का केवल कुछी भाग जीव के सरीर के द्वारा उपयोग में आता है बहुजन के बची हुए से इस भाग का क्या होता है बे इस से आउसिष्ट के रूम में सरीर से बाहर निकाल लेती है बिभिन जब पिक्रमों के फल सरो हमारे सरीर में कुछ अपसिष्ट पदात उत्पन होते है सजीवों द्वारा अपसिष्ट पदातों के निसकासन के पिक्रम को उत्सरजन कहते है क्या कहते है उत्सरजन क्या पौदों में भी उत्सरजन होता है मोला जिससे मोला पौदे को कोई उहानी नहीं पहुशती कुछ पौदह में अखिस्ष्ट रभार्थ gefा découv कर निशकासंस राव के रूमने हाँ छाद है उत्व सजीवों का एफ दूसरा सामन लच्चन उत्व सजीवों का एक दूसरा सामन लच्छन आपको बता एक छोटी सी स्टोरी कि मैं एक बार एक पार्क में गया वहाँ अमरूत का पेड़ लगा हुआ था और साथ साड़े साथ का टाइम का साथ तीस का साम को मैं तोड रहा था मैं पत्तर फेक रहा था उस पर तो दो तीन तीन चाल लोग थे बहुत बजोग मतलब जिनकी उमर बहुत ड़ल चुकी थी असी के करीब 75 से कोई कम नहीं होगा और हो कोई रेटाइड अपीसर थे आधिकारी थे जो भी हूँ तो उन्होंने मुझे बताया रोका मुझे तो मैंने कुछ नहीं बोला तो बोले बता है बेटा मैंने तुम्हें क्यों रोका क्योंकि सो रहे होते हैं बैक्च और जब 6 के बाद ने किसी भी बैक्च को बोले ना तो हिला बाद कुछ जिम जन्तु ऐसे भी होते हैं जो अपना निवास बना लेते हैं तो बोले अगर आप पत्थर माते हो या तोड़ते हो तो उन्हें भी डिश्टब करते हो और फौदों की भी डिश्टब तो मैंने सोचा और यह सही भी बाद है आंगे बाद करते हैं क्या सभी सज प्रजिनन करते हैं क्या आपने कभी कभूतर रत्वा किसी पक्षी के नीड गोंसले देखें भी नीड में अंडे देते हैं कुछ अंडे पूटित होते हैं तथा उन से छोटे-छोटे बच्ची निकलते हैं देखिए यह अंडे यह बच्ची निकलते हैं जन्तु प्रजिन पood बीज उत्पादित करता है हमें उन्हें अंकरिक करके नए पौधे उगा सकते हैं इस पिकार कुछ पौधे बीच के अपने काईक भागों द्वारा भी नए पौधे उठबन करते हैं उधारन के लिए आलू के कलीका वाले भाग से नया पौधे निकल बनना इस तरह है पौधे कलम द्वारा भी उगाए जाते हैं गुलाब देखा होग कलम लीजे इसे मिट्टी में लगाई इसे निरूप नेमित रूप से जल दीजे आपको सी दिनों के बाद क्या देखिए कलम से पौधे बनाना सहलकार नहीं है यदि आपका कलम में बिद्धी नहीं हुई है तो इन निरास हो गए यदि संभव हो तो एक माली से बात करके कल अनेक संतान उत्पन करते हैं विविन जीवों में पिजनन की विदियां बेन बेन होती हैं क्या सभी सजीव गति करते हैं हमें अध्याए आठ में हमने जंतों की गति के विविन तरीकों की चैचा किया एक स्थान से दूसरे स्थान तरीक चाते हैं उनके सरीर में अन पिकार की गति थे दिखाये देटी। पधे के विशा में क्या विच्छार है। कि वे भी गति करते हैं। पधे सामनता पुमी में जक्रे रहते हैं। हता हुआ एक सथां से दूसरी सथां तक नहीं जा सकते हैं परन्तु बेहने पदार्द जैसे जल, घनेज, संसलेसित खाद पदार्द, पौधों के एक बाग से दूसरे में संभेत होते हैं, क्या आपने पौधी में अनपेकार की गती भी देखी है, पुस्मों का खिलना एवं बंद होना, क्या आप याद कर सकते हैं कि बादल, अनकुछ बस्तु हैं इसके उधारने, क्या इनकी गती सजीवों की गती से किस पिकार बेंडना है, प्रक्ति में बिवित पिकार के जीव हैं, लेकिन उन सभी में कुछ लक्षण एक समान होते हैं, जिनकी हमें पहले चच्चा कर चुके हैं, मित्तिव सजीवों के इसलिए कर्फामनलच्चन चुकि जीव की मित्ति होती है, इसलिए जीवों की पिड़जातियां हजारों पश्तों तक तभी अस्तित्व में रह सकती हैं, जब भी पिजनन कर अपने समान, संतान उद्पन्द कर सकती हैं, एक अकिला जीव पिजनन की इविना भी मर सकता है, परंदु सजीब की प्रजाती तभी अस्तित में रहती है जब उसके सदस्सों में पिजनन होता रहता है हमने देखा है कि सभी सजीब बस्तों में कुछ विशिश लच्चन समारूप से दिखाई दिते हैं उन सभी को भोजन की आवसकता होती है उनमें सोसन उतसर्यन उद्धि पिजनन गती बिद्धि होती तथा मित्धि होती किनमें सजीब हो में याद रखे हूं किया हम ऐसे कुछ निरजी बस्तों को जाते हैं जिनमें लचणों में कुछ मैंसे कुछ लचस दिखाई देते कार साही कल गड़ी नदि हल गती करता है आकास में चन्दमा光 करता है हमारे देखते देखते एक बादल के आकार में विधी हो जाती है क्या इन बस्तों को सजीब कहा जा सकता है हमें स्वयम से पिसंद करना हुआ कि क्या इन में सजीबों के सभी अन सभी लक्षन भी पाए जाती है सामानता सजीमों में बेसभी लक्षन पाई जाते हैं जिनके हम चर्चा किये परन्तु निर्जी बस्तों में बेसभी लक्षन एक साथ दिखाई नहीं देते हैं क्या है हमेशा सत्त है, क्या हमें सभी सजीवों में बे सभी लक्षन जिनके हम चाचा किये हमें निच्चे रूप से दिखाई देते हैं, क्या हमें निजीवों में बे सभी लक्षन कभी भी एक साथ दिखाई नहीं देते हैं, उनमें से मात कुछ लक्षन ही दिखाई देते है इस विशाय को और अच्छी बेकार से समझने के लिए, आईए किसी बीच के विशाय में बिचार करें, कुछ विशिष्ट उधारन देखें, उधारन के लिए मुँग के वीच का कि बारे में क्या होता है, क्या यह जीबित है, यह एक दुकान अधवा बंडार में महीनों रख कीजते हैं, तो यह पोधा बन जाता है, क्या महीनों तक दुकान में रखे बीच को भोजन की आवा सकता थी, इसमें से उधारन विद्धी अधवा पजनन हुआ था, हमना देखा है कि कुछ ऐसे भी उदारे हैं, जब हम सलता से नहीं कह सकते कि उनमें सजीबों के लक्चन, फिर भी जीवन क्या है, गेहों की बोरी में अपना हाथ डालिए, क्या आपको कुछ गर्मी उत dobrण होती है, यह गर्मी बीजों की सुसन के कारण उत्फबन होती है, हमने देखा है कि बीजों में सुसन की करिया उस समय भी चलती रहती है, जब अन जब पिक्रम उतने ही सक्र प्रिचे पार्य नहीं होती हुथ हमारी फिसें आतीजीवन क्या है इतना से Cheiness प्राइण ऑर पारनतों आप अपने चारच को देख कर अच्छाना कि मुद्वर मुझ छाता है कि लिए कितना सुन्दर हाऊ तो उसे हम लोगों ने कौन कोन से सबस्ण की परिवासा जान लिये अन्पूर न देखा है जली यह आवाज देखें lost chirjan देखें विधी देखिये और वाज देखें सजीब भी देखें नेजीब भी देखें, पिजनम देखें, सोसन देखें, उदीनम भी देखा है अगर आपने अच्छे से सुना हुगा, या देखा हुगा, पड़ा हुगा तो इन परिवासाओं की इन सब्दों की परिवासा आपको समझ में आगए होगी साहरामस को देख लेते हैं किसी स्थान परिवेश में पोध ही, जन्तु एवं अनजीब रहते हैं, उनका आवास कहलाते हैं वेविन पिकार के पोध है एवं जन्तु एक ही आवास में एक साथ रह सकते हैं पोध हो जीबों के विसेश्ट लच्छन एवं सौभाव जो उन्हें एक आवास विसेश्ट में रहने के अनकूल बनाता है, उन्हें क्या कहते हैं, अनकूलन आवास अनक पिकार के होते हैं, परन्तु सामान तायने इस थलिए जमीन पर एवं जली ए आवास जल में बर्गिकित किया जाता है विवेन आवास में सजीवों के विवेन पर जाती हैं, पौधी एवं जन्तु एवं सूख्छ जीव सहीव प्रूव से जव गटक बनाते हैं चतान मिट्टी वायू जल प्रकास एवं ताप हमारी परिवेस के कुछ अजयव गटक सजीव बस्तुओं के कुछ सामान लक्षने, उन्हें भोजन की आवज सकता होती है विस्सोसन और सर्जन परियावन के पिती अनुकरिया विजनन बिद्धी के विंगती करते हैं यह आपके कुछ अभ्यास के लिए कुश्चन से इसके इन सॉट ले लिजिए या अफर टेलीग्राम से पिडियाव डावलोड कर लिए तो यह नौबा चेप्टर था सजीव की बिसेचता है एवं आवास के बारे में आगे हम लोग दसवे चेप्टर में बात करेंगे गती एवं दूरियों का मापन ठीक? चलिए तो हम लोग बात कर रहे थें NCEIT कक्षाचटवी की बिज्ञान को देख रहें ठीक है? तो याद रखना यह हमारी लास्ट बुक है कक्षाचटवी की क्योंकि इससे पहले हम लोग सामाधिक एवं राजनितिक जीवन भाग एव देख चुके हैं हमारा दीत फर्ष्ट देख चुके हैं पित्वी हमारा आवा से इसे भी देख चुके हैं ठीक विज्ञान में हम लोग अभी तक 9 चैप्टर खितम कर चुके हैं आज बात करेंगे हम लोग दस्वे चैप्टर के बारे में गती एलमदूरियों का मापन मैं बार बार आप लोगों से वही कहूँगा कि दिमाग पर जोर मत लगाई है अगर एक बार आप अच्छे से सुनोगे तो मैं इतना कहता हूं कि 80-85 परसेंट आपकी कॉंसेप्ट किलियर हो जाएगे और दूसरी बार जब आप पढ़ोगे या सुनोगे तो पूरा 99-100 परसेंट आपका किलियर हो जाएगा और पहले आप सुनिये ध्यान से लाश्ट में इसका निस्करस क्या है इस अध्याय का खेर क्या निस्करस निकलता है वो मैं बता दूँगा ठीक बाद में तो इतना दिमाग मत लगाई गती एवं दूरियों का मापन पहली तत्हां बूजो कच्छा के सभी वच्चों के बीच ग्रीसमा अवकास में भिरमण किये गए इस्थानों के बारे में सामान चैच्चा हो रही थी एक वक्च्चा अपने पित्तर गाउन पहले रेल गाडी फिर बस और अंत में बेल नियान से इत्रा की थी एक अन्ह विद्यारती ने उपकास के अनेक दिन अपने चाचाजी गी नाव में सेहर करके मचली पकड़ने में बित्वीत किये थे इसके परशात अध्यापक ने बिद्यार्थियों से समाचारपत के उन लेकों को पढ़ने के लिए का जिन पर उन छोटे पहियों वाले बाहनों के बारे में बर्डन है जो मंगल ग्रह की धर्थी पर चल रहे थे और प्रियोंगी किये गए इन बाहनों को मंगल तक ले जाने का कार अंत्रिक्ष्यांद द्वारं किया गया है इसी बीच पहली प्राचीन भारत के बारे में कहानियां पढ़ती रही तथा आव आय यह जानना चाहती थी कि प्राचीन काल में लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर की यात्रा कैसे करते थे बात करते हैं यात्तायाद की कहानी प्राचीन काल में लोगों के पास यात्तायाद के कोई साधन नहीं थी वे पैदल चलते थे तथा अपने सामान अपनी पीन पर लात कर ले जाते थे बात मिमानव यातायात के लिए पस्मूं का उप्योग करने लगा फ्राचिन काल में जल मारगों में आने जाने के लिए नाओं का उप्योग किया जाता था आरम में लकडी के लक्तों से जिनमें खोकली गोहिका बनाई जा सके नावे बनाई जाती थी इसके परश्चात लोगों ने लकडी के विभिनत टुकडों को आपस में जोड़ कर नाव की आक्ति बनाना सीख लिया ये नाव जल में रहने वाले जीवों की आप खृतियों के सादर्स थी जैसा कि आपने अध्याय आठ और नौ में मचलियों की धारा रेकिये आठती से संबंदित चर्चा की थी उसे ही याद कीजिए पहिये के अविसकार ने यातायात की पेडाली में अतेंत महत्पूर परीवतन किया है पिछली हजारों वरसों में पहिये के डिजाइन में सुधार किये गए पहियों पर चलने वाली गाड़ियों को खीचने के लिए पसुओं का उपयो किया जाता थी उन्नीसवी सत्यात्ती के पहरम तक भी लोग एक स्थान से दूसरे स्थान तर परीवान के लिए पसुओं नाओं तथा जहाजों पर निर्भय रख करते थे वास्प इंजन के अविसकार से परीवान के नए साधनों का भिकास हुआ वास्प इंजन से 40 सवारी गाड़ियां एवन माल गाड़ियों के डिब्बों के लिए रेल की पट्रियों करनिर्वार किया गया इसके पश्चात मॉटर कार ट्रक तथा बस जैसे 140 बहान आए जल पर परीवान के साधन के रुप में मॉटर से चलने वाली नाओं और जहाज के फ्यारम में बर्सों में वायुयान के विकास हो है जिनमें बाद में सुधार किया गया और इन्हीं यात्री और सामान ले जाने योग बनाया गया नहीं बिद्धुत रेल गाड़ी एकर रेल पराधौनिक वायुयान अंतरक्षान बीस-वी सितापती के कुछ योगदान रहे हैं हमारे ट्रिप देखिए यह आपकी साइकल होगई यह वायुयान यह आपकी नाव यह आपकी वैल गाड़ी बस और रेल गाड़ी परिवान के विविन साधन दरसाएगे चित दसमलोव एक में इने प्राचीन तम से अधुनिक परिवान के साधनों के सहीकर में विवस्तित कीजिए क्या है इन में परिवान का कोई है साथ प्राचीन साधन भी है जिसे आजकल उप्योग में नहीं लाया जाता है देखिए लगबख सभी को लाय जाता है अब बत करते हैं यह कितना चोड़ा है लोग यह कैसे पता लगाते थे कि यह कितनी दूरी दूर चले आप यह कैसे पता लगाएंगे कि आप अपने स्कूल तक की दूरी पैदल चलकर तै कर सकते हैं, अत्वा स्कूल पहुंचने के लिए आपको बस अत्वा रिक्से की आवस्त्ता होगी, जब आपको कुछ खडीदना होता है, तब क्या आपके लिए बाजारत तक पैदल जाना संभव होता है, आप इन पिसनों के उत्तर कैसे जानेगे, कोई स्थान कितना दूर है, यह फ्रेया जानने का मत्वोन होता है, जानना मत्वोन होता है, ताकि हमें अनुमाल लगा सके कि वहाँ पहुंचने के लिए हमें कैसे जाएंगे, पैदल, फ्रेया बस से, या फ्रेल गाड़ी से, पानी के जाहाँ से, या फिर वाईवियान से या कोई अंतरिक चान से कभी-कभी ऐसी बस्तुवाइं भी होती हैं जिनकी लंबाई या तब चौड़ाई जानने की हमें आवसकता होती है पहेली तथा बूजो की कप्छा के कमरे में बड़े-बड़े डिस्क हैं जन पर दो-दो विद्ध्यार्थी बैठे हैं पहेली तथा बूजो एक डिस्क पर साथ-साथ बैठे हैं पर उन्तु बहुता हो उन्हें इस बात को लेकर जगड़ा होता रहता है कि उनका उसका दूसरा साथ थी डिस्क के अधिक भाग पर कव्पयोग कर रहा है अध्यापक के सुझाओ पर उन्होंने डिस्क की लंबाई भापने का निश्चित किया डिस्क के ठीक मद में एक चिन बनाया तथा डिस्क को दो बराबर भागों में बाटने के लिए एक रेका थी जी और दोनों भी अपने मित्रों के साथ गिली डंडा खेलने के सौकीन थे बूजो जो सद्यो बूजो तो सद्यो ही अपने पास एक गिल्दी ओर डंडा रखता है गिल्दी डंडे से डिस्क की लंबाई आपने देखा हुगा अगर आप ग्रामिट कि ग्रामी्टिटि चित कहें और सेखरी चित कि आगा, अगर आपने गिली, डंडा खिला है तो उसमें डंडे से लंबाई ना भी जाती है या फिर गिली से लंबाई ना भी जाती है, तो इसी तरह हुआ है उन्हें ने गिल्ली और डंडी का उपयोग करके डिस्की की लंबाई भापने का प्रयास किया ऐसा लगता है कि डिस्की की लंबाई दो डंडों की लंबाई तथा दो गिल्लियों की लंबाई की युग के बराबर है डिस्क के मद में रेखा खींचने पर दोनों पिसन दिखा बूजो का पुराना गिल्डी डंडा खो गया, अब उसके पास गिल्डी डंडे का नया सेट है, अब देखिए भी गिल्डी डंडे के नए सेट का उप्योग करके डिस्क की लंबाई किस बिकार मापते हैं, अब जब डिस्क की लंबाई गिल्डी डंडे के नए सेट से मापी गई, तब डिस्क की लंबाई ऐसी पितीत हुई, जिसे हैं लगफक दो डंडों, तथा एक गिल्डी की लंबाई के बराबर को, वो परन्तु फिर भी डिस्क का कुछ बाग बच जाता है, यह तो एक गिल्डी और बुजो को क्या सुजाओ देंगी, ताकि विड्डिस्क की पूरी लंबाई माप लें, क्या भी लंबाई मापने के लिए क्रिकेट के विकेट तथा गुल्लीयों का उपयोग कर सकते हैं, अत्वा आप सोचते हैं कि ऐसा करने से बैसी समस्या उपन हो सकती है, वह एक कार कर सकते हैं, एक छोटी सी डोरी लें और इस पर दो चन्द लगाएं, यह डोरी की एक लंबाई होगी, विड्डिस्की की चौड़ाई डोरी की लंबाई के पदों में माप सकते हैं, विस डोरी का प्योग डोरी की लंबाई से कम डोरीयों को मापने में किस पेका कर सकते हैं वे डोरी को मोड कर डोरी की लंबाई कर सकते हैं। अब संभा को कर सकते हैं अपनी समस्या हल करने चाहिए, है बास्ता हमें। आप यह ही कह सकते हैं कि उन्हें अपने जेयाली कर्षा ने को ब्रीओक करके अपनी समस्या हल करने चाहिए हां बास्ता में ऐसा किया जा सकता है गूजो ने यह पड़ा कि जब ऐसे मानक प्रिमाने नहीं थे तब लोग दूरियां कैसे मापते थे वह स्वें भी भिन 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 धंगों से दूरियां मापने का प्रियास कर चुगा है ऐसे एनेक आउसर आते हैं जब हमें लंबाई अत्वधूरियां मापने की आवस्ता होती है दरजी कपड़ी की लंबाई यह जानने के लिए मापता है क्यों है कपड़ा कुर्टाप सीने के लिए के लिए परियापते है अत्वाने बड़ाई किसी अलबाई की लंबाई चौड़ाई इसलिए मापता है ताकि हुआ है यह जान सके कि इस लंबाई अलबाई की दरवाजी को बनाने के कितनी लखड़ी की आवस्ता होगी किसी किसान को अपने खेत की लंबाई चौड़ाई यह जानने की इसलिए आवस्ता होत कि आप की लंबाई कितनी है, तब आप ऐसी सरलेखा की लंबाई बताएंगे, जो आप किस सर से आपके पिर की एड़ी तक की रेह खिये लंबाई के बलावर हो, यह कामरा कितना लंबा है, यह डिस्क कितना चोड़ा है, दिल्ली लखनों से कितनी दूरी पर है, पितवी से चन्दमा कितनी दूरी पर इन सभी प्यस्टनों में एक बास समान है, ये सभी दो इस्थानों के बीच की दूरी से सब्मंदित है दो इस्थान, मेज, के दो किनारों की तरह पास-पास हो सकते है इसके विप्री दोष्थान जम्मो और कन्या कुमारी की तरह एक दूसरे से बहुत दूर भी हो सकते हैं आईए अब हम कुछ मापन कर, मापन यह जानने के लिए करते हैं कि जब हम दोरियां अत्पल नमभाईयां मापते हैं तो हमें सही रूप में क्या करना आवस्त होगा कुछ मापन, अब एक किरिया कलाब दिएगा, एक प्योग करके आपको बताए जाएगा जहान से बढ़ते रहे हैं, इतना भी कठिन नहीं है कि समझे में ना आए आप इस क्या कलाब को सम्मूव में एक एक करके किजिए अपने पैर की लंभाई को लंभाई का एक मातरक मानकर अपनी कप्छा में के कमरे की लंभाई जोडाई मापी इनने मापते समय यह सम्मभा है कि आपको यह पता चले कि कुछ भाग मापने से बच गया है तथा यह बाग आपके पैर की लंभाई से छोटा है पहले की बाथी अपने पैर के लंभाई मापने के लिए किसी डोरी का उपयोग कीजिए क्रिया कलाब दो समू में कार की लिए आप में से पिते के अपने वल बालिस्त कुमापने मात्रग मानकर अपनी कच्चा के कबरे में रखी मेज या तबाडिस्क की चोड़ाई माप सकते हैं मापन के लिए यहां भी यह आप यह बाते हैं कि आपको अपनी एक वालिस्त के बरावर लंबी डोरी, इस डोरी के लंबाई के अंसर भावों की आवसकता होगी। अब देखते हैं कि मापन करत किसी आग्यात रासी की उसी पकार की कुछ ज्यात रासी से तुलना करना है। इस ग्यात निश्चित राफी को क्या कहते हैं हम लोग मात्रक कहते हैं किसी माप के पईडाम को दो भाबों में विवक्त किया जाता है एक भाब संख्या दूसरा भाब ली गई माप का मात्रक होता है उधारन के लिए क्रिया कलाप एक में यदि कक्छा की कमरे की लंबाई आपके बारे पैर की लंबाई के बराबर है तो बारे एक संख्या है और पैर की लंबाई एक मात्रक है जिसे मापन के लिए चुना गया है क्या पिते पे द्वारा मापी गई कमरे की नंबाई कि ये सभी माप बरावर हैं क्या सभी के द्वारा अपनी अपनी वालिस्तों में से मापी गई मेच की चोड़ाई की माप बरावर है सायदी पईडाम भिन भिन हो सकते क्योंकि आपके नापने में आपके जो वालिस्त है कि किसी के छोटे हो सकते हैं किसी के बड़े क्योंकि आपकी वलिष्ट में कि लंबाई में आपको मित्रों की वलिष्टों से भिन हो सकती है इस फिकार सभी विद्ध्यार्थियों के पैर की लंबाई में भी कुछ अंतर हो सकता है इसलिए जब आप अपने वलिष्टों या पैर के वालिस्त अदबा पैर की लंबाई जानना आवस्थ हम देखते हैं कि हमें मापन की कुछ ऐसे मात्रों कूपी आवस्थता होती है जो सभी व्यक्तियों के लिए समान हो अब बात करते हैं मापन की मानक मात्रक तो राचिन काल में पैर की लंबाई अंगुली की चौड़ाई एक कदम की दूरी इन सभी मापन का मात्रक के रोव में सामान होता था हड़पा सब्दा के लोग उने आवस्थ से लंबाई बहुत अच्छे मापन का उपयोग किया हुआ क्योंकि यह ख़दाई से में प्राप्त परी सुद्ध जयामितिये रचनाओं को देखने से प्रमाडित होता है कोहिनी से अंग्यूई के छोड़ तक की लंबाई जिसे हाथ कहते हैं लंबाई के मात्रक के रोव में प्राचीन में समय उपयोग किया जाता था जिसे संसार के अन्न भागों में भी मानता प्राप्त थी अपने गाउं में भी देखाओगा लोग एक हाथ मात्ते हैं कि हांसे कभी लखड़ी की लंबाई मापते हैं कभी संसार के विविन भागों में लोग लंबाई के मात्रक के रूम में फुटका उप्योग करते हैं अलग-अलग छेत्रों में फुटकी लंबाई थोड़ी भन्द है लोग एक गज कपड़ा फेली वाहें किस तरह से अपने ठोड़ी तक मापते थे रूम बासी अपने पगड़ अत्वा कदमों से लंबाई मापते थे प्राचिन बादत में छोटी लंबाई हों को मापने के लिए अंगुल अत्वा मुठी का उपयोग किया जाता था आज भी भारत के कई सहरों में हम पुस्प बिखेताओं को पुस्प हारों को बैंशते तम्हें अपनी भोजाओं का उपयोग लंबाई की मात्रक के रूम में करते हुए दे तक्ति हैं सुविधा जैने सुविधा अनुसार शरीर के एसे बहुत से भागों का मात्रक के रूम में जने आई हो नी, वर्स 1790 में, कब 1790 में फ्रांसी सी होने मापन की एक मानक प्रणाली की रचना की, जिसे हम लोग मीटर पदिती कहते हैं। एक समानता के लिए समस्ति संसार के विग्यानिकों ने मापन के मात्रक मात्रोकों को, केल सेट को सुईकार कर लिया। आजकल जिस मात्रक प्रणाली का उप्योग हो रहा है, उसे हम लोग अंतर रच्टी है, मात्रक प्रणाली करते हैं। इसका एसाई मात्रक है टिक लंबाई का एसाई मात्रक मीटर लंबाई का एसाई मात्रक मीटर मीटर प्रिमाना 15 सेंटी मीटर टिक यह आपका लंबाई का ऐसा ही मातरक मीटर है इसमें आपको ज्यामितिय वॉक्स का 15 सेंटी मीटर परमाना भी दिखाए गया नीचे चित में पितेक मीटर म को सो बरावर भागों में बिवाजित किया जाता है जिन्हें हम लोग सेंटी मीटर कहते हैं एक सेंटी मीटर दस बरावर भाग होते हैं जिने हम लोग मिली मीटर कहते हैं इस वेकार एक मीटर बरावर सौ सेंटी मीटर और एक सेंटी मीटर बरावर सौ सौरी दस मिली मीटर एक मीटर बरावर सौ सेंटी मीटर और एक सेंटी मीटर बरावर दस मिली मीटर टीकर लंबी दुनियों के मापन के लिए मीटर 120 जनत मात्रक नहीं है इसके लिए हम एक बड़े मात्रक को परिवासित करते हैं इसे हम लोग क्या कहते हैं किलो मीटर एक किलो मीटर एक हजार मीटर के बरावर होता है जाद रखना एक किलो मीटर एक हजार मीटर के बरावर होता है अब हम अपने सभी मापन क्रिया कलामपों को मानक पिरमानों का उप्यूप करके दोरा सकते हैं लंबाई को ऐसा ही मात्रकों में माप सकते हैं ऐसा करने से पहले ह दूरियां तथा लंबाईयां मापने का सही डन चान ना आवसके बात करते हैं लंबाई की इथार परिसुद माप अपने देनेक जीवन में हम बिविद विकार की मापक युक्तियों का उपयोग करते हैं लंबाई मापने के लिए हम मीटर परिमाने का उपयोग करते हैं दरजी मापक फीते का उपयोग करता है जबकि कपड़े के व्यापारी मीटर छड़ काम में लाते हैं किसी बस्तों की लंबाई मापने के लिए आप किसी उपयोक्ति का चैन करना चाहिए उधारन के लिए किसी बैक्ष का घेर अथवा अपने सीने वाक्ष की माप के लिए आप मीटर पर माने का उपयोग नहीं कर सकते हैं ऐसे मापों के लिए मापक फीता अधिक सुब्दा जनक होता है छोटी लंबाई हैं जैसे आपकी पैंसल की लंबाई आपके लिए अपने ज्यामती बॉक्स के 15 सेंटी मीटर फिर्माने को काम में ला सकते हैं देखा होगा आपने आपकी बॉक्स में निकलता है टिर लंप लंबाई मापती समय हमें निमलिकित सावधानिया बरतनी की आवसकता होते हैं चित 10.07 में दिखाए अनुसार पिर्माने को बस्तू के संपर्ग में इसकी लंबाई के अनुदेश रखिए कुछ पिर्माने के सेरे टूटे हो सकते हैं आप इन पिर्मानों के सुन्यांग इस परष्ट नहीं देख सकते हैं ऐसे पिर्माने के सुन्यांग से माप लेने से बचिए आप पिर्माने का कोई अन पूड़ांग जैसे 1.0 cm काम में ला सकते हैं तब आपको दूसरे सरे के पाठ्यांग से इस पूड़ांग के पाठ्यांग को भटाना चाहिए उधारन के कि माप लेने के लिए आखों की सही स्थिति भी मत्फून होती है आपकी आख जिस बिंदू की माप ली जानी चाहिए उसके ठीक सामने होनी चाहिए इस्तिती भी सही स्थिति में द्यान दे जी के भी से देखने पर पाठ्यांग 7 दसम वो 5 cm स्थिति पर इस्तिति ये और बीच में पाठ्यांग भिनन हो सकता है तो क्या होगा बीच्तिती सही है ठीक बात करते हैं क्रिया कलाब 3 अपने सहपार्टी के उच्छाई पहले बलिस्तों और फिर मीटर प्रमाने का उपयोग करके मापिए अपने सहपार्टी को दीवार के साथ पीट रखकर खड़ा होने के लिए कहिए उसके सरसे ठीक उपर दीवार पर एक चिन्नक अंकित कीजिए अब फ़र से दीवार पर बने इस चिन्न तक की दूरी पहले अपने वलिस्तों से और फिर मीटर प्रमाने से मापिए अन्य सभी बिद्धेहार्थियों से इस लंबाई को इस पैकार में आपने के लिए किये लिए कि सभी पेखचंग शानी तीन में लेखना है विविण बिद्धेहारितियों के द्वारा प्राप्त पर पर दामों को धिजान से अध्यन किये कॉलम दो में परिडाम एक दूसरे से भिन हो सकते हैं क्योंकि विद्धियारतियों के वलिस्तों की लंबाई एक दूसरे से भिन हो सकती है अब कॉलम तीन के परिडामों को देखिए जिसमें सभी माप, मापे मानक प्रमाने द्वाला दी गए है एक पईडाम, एक दूसरे से बहुत समीब हो सकते हैं परंदुक्या है एक दूसरे के ठीक ठीक बराबर हैं यदि नहीं तो आपकी विच्छार से यह अंतर क्यों आकिर सभी एक ही पर्वाने का उप्योग कर रहे हैं बिन्ने में बलिस्तों का उपयोग तो कर नहीं रहे हैं, यह अंतर पेक्षन लेने में ओने वाली चोड़ी तुटियों के कारण हो सकता हैं, मापन की तुटियों को मापने में जानने और बेवार में लाने की मात को युबारे में वच खक्छा में हम लोग बढ़ेंगे, बात के लाव चार, वक रेखा एवी, इस तरह, ठीक, कि लंबाई मापने के लिए किसी धागे का उपयोग की दे, धागे के एक सरे की पर गांट बांदिये, इस गांट को बिन्दू एव पर रखिये, अब धागे को अपनी अंगली तथा अंगुटे द्वारा तना हुआ रखक इसके छोटे बाग की रेखा के अनुदिस रखिये, इस बिन्दू पर अपने एक हाथ से धागे को थामे, अपने दूसरे हाथ से धागे के और दो थोड़े भाग को बक रेखा के अनुदिस पहलाईए, इस विक्रिया को दोराते हुए बक रेखा के बिन्दू बी तक गांट तथा इस पर बने अंतिम चिन्न की बीच की लंबाई माप यह माप वक्रेखा एवी की लंबाई होगी हमने देखा है कि यह सुनिश्चित करने के लिए हम दूरियों तथा लंबाईयों की इथायत माप ले रहे हैं हमें बहुत सी सावधानियां बरतनी पड़ती हैं मा मानक इत्यां तथा म महपण परडान, मवक व्यक्त करने के लिए हमें कुछ मानक मात्रकों की आवस्रता होती हैं हमारे चारह ओ और गत्रीसिल बस्तूं के बारे में जानते हैं उन subscribe बस्तूं को के बारे में सोचिए जो अपने हाल ही आपने हाल ही में देखिए घर एक उड़ती चड़िया गड़ी गड़ी आपकी चलती गड़ी में सेकंड की सुई सुची में स्कूल का बस्ता मच्चर मेज कुर्सियों पर बैटे बैखती इधर वद धर जाते लोग आधी हो सकते इसके अतरिक तितलिया, उत्ते, गाय, आपका हाथ, छोटा बच्चा, जल्मे मचली, घर, फैक्टीर, बत्थर, गोड़ा, गैन, बला, चलती रेल गड़ी, सेलाई वसीन, दीवाल गड़ी, गड़ी की सुईया भी हो सकती है आप जितनी लवी सोची बना सकते हैं, बना लिए, इन में से कौन गटी सीला और कौन बिराम में हैं, आप ने कैसे सुनिश्चित किया कि कोई बस्तू गटी में हैं, अत्वा बिराम में हैं, आपने यह देखा हुआ कि चिड़ीया कुछ समय परश्चाथ पहले पाले स्था इस स्थान पर दिखाई नहीं देखा है, जबकि मेज उसी स्थान पर है, इस आधार पर आपने यह सुनिश्चित किया हुआ कि कोई बस तो गटी में हैं, अत्वा बिराम में हो, आईए और हम किसी चीटी की गटी को ध्याद से देखते हैं, कोई ऐसा स्थान चुनिए जहा इस स्थान पर देखेंगे, किसी एक चीटी के लिए, जब वह कागज की सीट पर तुरंतर रेंग चुकी हूँ, पैंसल से उसकी इस्तितियों के निकट छोटे-छोटे चिन अंकित किजिए, जैसे जैसे इस तरह है, जैसे जैसे कागज पर रेंगती जाएं, आप इस्तिति इस्तितियों पर चिन अंकित करते जाएं, कुछ समय के बश्चात कागज की सीट को इधर उधर हिला कर इस पर से चीनी एवग चीटियां हटा दिए, उन विविन बिंदुओं जिने आपने कागज पर अंकित किया था, कुछ तीरों द्वारां जोड़कर चीटी की गती की साथ दल साइए, वह हम हर बिंदु जिसे आप अपने अंकित किया है, उस सेकॉंडनों के समय अंतराल में चीटी ने कहां-कहां गती किये, कुछ दल साता है, गती किसी बस्तु की इस्तिति में किसी पिकार की परिवलत्म जैसी दिखाए जैती है, क्या आप ऐसा नहीं मानते क्रिया कलाब पांच में बस्तु के समय बनाते समय आपने घड़ी, सिलाई की मसीन, अत्वा बिजली का पंकह जैसी बस्तु को किस समय में रखा है, क्या ये बस्तु ये इक स्थान से दूसरे स्थान तक गती कर रही हैं, नहीं, क्या आप अब इनके किसी भाग में कोई गती देखते हैं, पंके की पंकुडियां, अत्वा गड़ी की सुईयां, कैसी गती करती हैं, क्या इनकी गती, चीटी एत्वा रेलगाडी की गती जैसी हो, आईए, अब हम कुछ प्रिकार की गतियां देखते हैं, जिन से हमें इन विविन प्रिकार की गतियों को समाझने में साह की गती किसी गिरते पत्थर की गती का पेच्छन किया हुआ या किस पकार की गती है सौ सेंटीम सौ मीटर दोड़ पितिय उपता में धावाग भी सरल लेखा की अनुदिस्ट दोड़ते हैं क्या आप अपने चारों देखकर इसी पकार के और अधिक उधारन सोच सकते हैं इन सभी उधारनों में हम यह देखते हैं कि बस्तुएं सरल लेखा की अनुदिस्ट गती कर रही हैं इस पकार की गती को हम लोग सरल लेखिये गती कहते हैं ठीक है एक पत्थर लीजिए इससे एक धागा बांदिये अपने हाथ से इसे तेजी से गुमाईए पत्थर की गती को ध्यान से देखिए हम देखते हैं कि पत्थर वित्तिय पत्थ के अनुदिस्ट गती कर दा है इस गती में पत्थर की आपके हाथ से दूरी समाने इस पकार की गती को लोग वर्तुल गती कहते हैं यह आपकी कुछ बस्तुए हैं बर्तुल गती की यह आपने जरूर देखा होगा गिरामीट छित्र में सायद अब कहीं अब वाद की रूम में अगर रह गया हो तो ही है लेकिन अब लेकिन सब कुछ बंद हो गया है ठीक है पहली चलता था इसे क्या करते हैं बर्तुल गती सीधी रेखा में जो गती उती होते सरल गती और जो अपने चारों और इस तरह से गूमते रहते हैं उसे हम लोग वर्तुल गती बिजली के पंकी की पंकुडियों पर अंकित किसी चिन्न की गती किसी घडी के सेकेंड की स्वी की गती बिजली की पंक का पंका अत्वा घड़ी स्वय में एक स्थान से दूसरे स्थान तगती नहीं करते हैं परंतु पंक्य की पंकुडियां गुड़न करते हैं तथा ऐसा ही घड़ी की स्वय भी करते हैं यदि हम पंके की पंकुडियां अत्वा घड़ी की सुईयों पर किसी पिकार का कोई अंकित कर दें तो घुर्डर्ण करते समय भी पंके तत्था अत्वा घड़ी के अंद से इस चन्नी की दूरी समान हुई कुछ पेकरणों में कोई बस्तू एक निश्चे समय में कि अद्राल के बाद अपनी गति को दुराती इस पेकार की गति को हम लोग आवर्ती गति कहते हैं दूरी से बंदा हुआ पत्थर लीजे जिसे आपने किरिया कलाप सेविन में उप्यव पिया था अब दूरी को अपने हाथ में थामिये तथा पत्थर को दूरी से लटकने दी यह एक लोलक है दूसरे यहां से पत्थर को एक तरब खींचिए और फिर सुतंत गति करने के लिए छोड़ दीजिए लोलक की आवर्ती गति का एक उधारन है ठीक ब्यक्ष की साखाएं इधर उधर लहराना जूला जूलते बच्चे की गति सितार की डोरियों की गति बश् पर आती है कि अग्याइब कलाब पांच के बाग कि रूम में सिलाई की मसीन का पेक्षण किया था अपने दिया हुआ कि सिलाई मसीन अपने इसी अवस्ट्रीती पर रहती है जबकि उसका पहिया वर्तुल गति में होता है इसमें एक सुई भी होती है जो जब तक पहिया कि ऐसा क्या ऐसा नहीं है कि यहां सुई आवर्ती गति कर रही है क्या आपने फर्स की पर लोड़क्ती किसी गेंद की गति का द्यान पूर पर पिर्चन किया है यहां गेंद किसी हर्स पर लोड़क्ती और गूडन करती हुँ आंगे की ओर गति करती है इस पकार गेंद सर र कि इस अध्याय के अंतरगत हमने वहोच से मापन की रियक लव किये तथा कुछ विकार की गतियों की बिसेट में चल्चानि भी किये हमने देखा है कि समय के साथ इस्तिती में परीवरदन को क्या क्या कहते हैं गती इस्तिती में हुए ह kimchi को दूरी मापने मापन द्वारां ग्याद कर सकते हैं इसमें हमें यह जानकारी मिलती है कि कोई बस्तु कितनी दीमी यह वक्तीब गती कर रहे है भर्स्त पर गोंगे का रहेंगना तितली का एक पुस्ट से दूसरे पुस्ट पर मड़ना नदी का प्रभावित होना प्रभावित होना बायुव्यान का बायुव में उंचाईयों पर उड़ना इत्वी के परिता चंदमादवारां गती करना हमारे सरीर में दुरदेश का परिशन चंड आदी सभी उधारन हमारे चारवे और अनेक प्रकार इस्थापन वाली गतियों को दर साथ है तो इसमें हम लोगों क्या क्या देखा है इस अध्याय में अगर आप लोगों ने अच्छे से सुना होगा देखा होगा तो बर्तुल गती की परिवासा समझ में आगई होगी दोरी की परिवासा समझ में आगई होगी मापन की परिवासा गती, आवर्ती गती, सरल लेखिया गती हैसाई मात्रक, मापन की मात्रक, ठीक है अगर नहीं आपको समझ में आए तो एक बार और देखिए एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए परिवान के किसी के बिवेन साधनों का उपयोग किया जाता है प्राचिन काल में लोग बैर की लंबाई अंगली की चोड़ाई एक कदम की दोरी आदी का उपयोग मापन की मातरक की रूम में करते थे इससे ओलाजने होती थी तथा इसलिए किसी एक मापन पिणाली को विक्सित करने की आवस्थता महसूसी हम अब हम मातरकों को की अंतराश्टी पिणाली एसाई मातरक उपयोग करते हैं इसे समस्ति संसार में माननता प्राप्त है, ऐसा ही मात्रों को में लंबाई का मात्रक मीटर है, सरल लेका की अनुदिस गती को, सरल रेखी ये गती कहते हैं, वर्टुक गती में कोई बस्तू, इस पेकार गती कहते हैं, कि उस बस्तू की किसी नियत बिंदू से दूरी समाद र कि पश्चा दुराती है उसे हम लोग आवर्ती दिती कहते हैं यह आपकी कुछ अभ्यास के लिए कुश्चन से फीडिया आपकी टेलीग्राम पर डलीवी है ठीक है दाउनलोड कर लेना कि बहुत ही सर्ल है अगर आप लोग एक बार ध्यान से पढ़ें तो आराम से आपको हो सकता है तो यह हमारा दस्वा चेप्टर के अंगे देखें कि प्रिकास चाया है एवं परावरतन के बारे में ठीक दिवारतन के वारे में याद रखिए इसमें जयन दिमार मत लगाई है इसे आराम से सुनिए उसके लाश्ट में अगर नहीं समझ में आता है इसका निस्करस भी बताया जाता है अगर फिर भी समझ में नहीं आता है तो आप नहीं कहीं भूल की है क्योंकि इतना कठिन एक बुक्स नहीं है कि आपको समझ में ना एक दुबार पढ़ने में आपका समझ में कॉंसेप्ट जो भी क वेक्ष जन्तू तथा कभी-कभी कुछ फुस्प देखते हैं। आपके विचार से हम इन वस्तूओं को कैसे देखते हैं। रात्री के समय जब सम्प उमूर अंदकार हो तब इनी स्थानों के बारे में विचार कीजिए। आप क्या देखेंगी? माल न जी के रात्री के समय आप उमूरता अंधेरे кमरे में जाते हैं। क्या आप कमरे में रखी हुई किसी भी वस्तू को देख पाते हैं। लेकिन जब आप कोई टॉच चत्वा मौम्भक्ति जलाते हैं, तो उसकमरे में रखी हुई वस्तूओं को देख सकते हैं, क्या ऐसा नहीं हैं? बिरकास बस्तूओं को नहीं देख सकते हैं, पिरकास बस्तूओं को देखने में हमारी सहायता करता है टॉश का वलब एक ऐसी वस्तु है जो स्वयम प्रिकास देता है सूर आकास में ऐसा पिंड है जो पिद्वी को प्रिकास देता है दिन के समय हम इसी प्रिकास में प्रिकास में बस्तुओं को देखते हैं जो वस्तु नुख की तरह स्वयम प्रेकास का उत्साजन करती हैं, उन्हें हम लोग दीप्त पिंड कहते हैं। जो भस्तुएं सूर की तरह' स्वयम-प्रिकास का उत्स़रजन करती है उन्हें क्या कहते है भी हुट कुर्सी प्तवास जूते जैसी भस्तूओं के बारहे में आप क्या कहेंगे इन्हें आप तभी देख सकते हैं जब पिरकास एक दीप्त बस्तू जैसे सूर टौच अर्थवाद बिद्धुत का पिकास से इन बस्तूओं पर पड़ता है तब हमारी आखों की वह आता है बात करते हैं पारदर्सी अपारदर्सी और पारवासी बस्तूओं याद कीजिए हमने अध्याय चार में बस्तूओं को पारदर्सी अपारदर्सी तथा पारवासी के रूम में समूम में बाड़ता है यदि हम किसी बस्तूओं को यदि हम किसी बस्तूओं के आरपार नहीं देख सकते हैं तो है अपारदर्सी बस्तूओं याद रखिए यदि हम किसी बस्तूओं के आरपार नहीं दे आते हैं तो उसे हम लोग अपारदर्व सी बस्तू कहते हैं यदि किसी बस्तू के आरपार देख सकते हैं तो ऐसी बस्तू प्रिकास को अपनी अंदर से होकर जाने देती हैं ऐसी बस्तू को हम लोग पारदर्व सी कहते हैं कुछ बस्तू से आरपार देख तो सकते हैं पर उन्तों बहुत इस बस्तु को पारवासी कहते हैं यदि हम किसी बस्तु के आरपार बिल्कुल भी नहीं देख पाते हैं तो उसे अपारवासी कहते हैं यदि हम किसी बस्तु के आरपार देख सकते हैं तो उसे हम लोग पारवासी कहते हैं अब बात करते हैं क्रिया क्लाब एक के बारे, अपने चारों और देखिए और देनिक जीवन की जितनी अधिक से अधिक बस्तुएं एक अत्तित कर सकते हैं कि जैसे रवर्ड पिलास्टिक, स्केल, पैन, पैंसिल, नोड़ोग, कागज की सीट, अनुरेखन कागज, अत्वा बस्तुओं के आरपार किसी दूरी रखी हुई बस्तुओं को देखने का प्रयास किजिए, क्या दूरी रखी बस्तुओं से आने वाला प्रिकास इन बस्तुओं के आरपार चलकर आपकी आँखों तक पहुँच पाता है, हम देखते हैं कि किसी बस्तुओं अत्वा पदार या आंसिक रूप से या बिल्कुल नहीं गुजणने देती है चायां बास्तों में क्या होती है अप्पे देख अपार दर्थी बस्तु कुदूम में जमीन से कुछ हुचाई पर एक एक करके पकड़िये धर्थी पर आप क्या देखते हैं आप जानते हैं कि धर्थी पर बने एक गहरे काले दब्बे बस्तु की चाया के कारण है कभी-कभी आप बस्तु की चाया देखकर बस्तु को पहचान सकते हैं मैदान में कागची की एक नोट एक सीट बिचाईए किसी सामान जानकारी जानकार अपार दर्थी बस्तु को किसी उंचाई पर किसी उंचाई पर हा अब आपने कुछ अन्मेत्रों को देखकर वस्तुऊं के पहें पहीं कर warto के कि अत्वारात्री में जब कोई प्रकास नहीं होता है,देखते हैं कि आपको को समय भी कोई धिखाय दकाई देती जब कमरे में प्रिकास के सरोत के अत्रिक्त अन कुछ नहीं होता है। ऐसा पितीत होता है इचाया देखने के लिए हमें कोई प्रिकास सरोत अत्वा प्रिकास की पत्में कोई अपार दर्सी बस्तू चाहिए। क्या इसके अत्रिक्त कोई अन बस्तू भी चाहिए। यह एक ऐसा क्रिया कलाब है, जिसे आपको अंधेरे में करना हुआ, साम होती ही, अपने कुछ मित्रों के साथ, एक टॉर्च तथा गत्ते की एक बड़ी सीट लेकर, किसी खुले मैदान में जाए, टॉर्च को जमीन के समीप ले जाए, उपर की ओर इस तरह से जलाए, जिसे टॉर्च का प्रिकास आपकी मित के चहरे पर पड़े, तब आपके पास प्रिकास रोद तथा प्रिकास के पत के अनदिस एक अपार दर्जी बस्तू, यानि कि आपका मित है, इस तरह, आपके मित के पीछे पेड इमारत, अत्वा कोई अनबस्तू ना हो, तो क्या, तब भी आपको अपने मित के सिर्की चाया दिखाई देगी, इस का रत यह नहीं है, कि वहाँ चाया नहीं है, बास्तो में टाज का प्रिकास आपके मित के सिर्च से पार नहीं होता है, अब किसी अन मित से कहें, कि गत्य की सीट को आपके मित के पीछे पकड़ें, क्या आप चाया सी आप होधा देनेक जीवन मैं दिखाई देने वाली अनिक चायाओं के लिए पर्ड़े की तरह कार करती हैं कि अ कि तर्द के टरह कार करती हैं चायाओं से में बस्तुयों की आक रिप्टियों के बारे में कुछ जानकारी पराव्ट वती हैं कभी-कभी तो चाया है, हम सभी को बस्तूओं की आक्ति के बारे में ब्रमिल भी कर सकती है। 11.4 में कुछ चाया हैं, दिखाई गई हैं। देखिए, यह हैं। जिन्हें हम अपने हातों से बना कर बिवित जानवराओं की चाया होने का ब्रम उत्बन कर सकते हैं। इसको के मैदान में दूम में एक कुर्सी रखिए। आप कुर्सी की चाया से क्या लोकन करेंगे। क्या चाया से कुर्सी की सही आक्ति का ग्यान होता है। यदि आप कुर्सी को थोड़ा सगो मादें, तो कुर्सी की छाय की आक्ति में किस पगाय परिवर्धन होता है। एक पतली नोट वो लेकर उसकी छाय को देखिए, इसके बस्चाथ एक आयता का डिब्बा दीजे। उसकी छाया देखिए, क्या दोनों छाये समान आक्ति की पितीत होती हैं। बेविन रंगों के पुस्व अथवा अन बस्तु हैं लेकर उनकी छायाओं का आउलोकन कीजिए। उधारन के लिए लाल गुलाब अथवा पीला गुलाब ले सकती। जब बस्तु के रंग भिन भिन होते हैं, तो क्या उनकी छायाओं के रंग भी भिन भिन दिखाई पड़ते हैं। एक लंबा बॉक्स लेजे, तता पितिवी पर बनी उनकी छायाओं को ध्यान से देखिए। जब आप बॉक्स को इधर उधर गती कराते हैं, तो समय आप छाया के आकार में होने वाले पड़ी बतन को देख सकते हैं। बॉक्स की चाया कब सबसे जोटी बनती है? तब आप बॉक्स को बड़े फलक को दोरी के सामने अधवार जब आप छोटे फलक को सोरी के सामने रखते हैं। आई ये से लंबे बॉक्स का प्योग सरल केमरा बनाने में करते हैं सोची छिद केमरा साइद आब ये सोचते हों कि किसी केमरी को बनाने के लिए हमें बहुत सी सावा क्रिये चाहिए लेकिन यदि हम की बद सरल सोची छिद केमरा ही बनाना चाहते हैं तब ऐसा नहीं है, क्रिया कलाब पांच, दो ऐसे बॉक्स लीजिए जिन में से एक बॉक्स दूसरे के भीतर बिना अंतराल की खिसक सके, दौनों बॉक्स का एक एक छोटा फलक कार दीजिए, बड़ा बॉक्स लीकर इसके दूसरे छोटे फलक के बीचों बीच एक छोटा बनाईए इस तरह है इस पर छोटे बॉक्स के दूसरे फलक पर एक बरगाकार जिसकी बुजा लगवग 5 संटीमीटर से 6 संटीमीटर हो काटिए इसका टेवाग पर ट्रेसिंग पेपर चिपका कर ढग दीजिए इस तरह है चोटे बॉक्स वो बड़े बॉक्स में इस परकार कहिए कि चोटे बॉक्स का पारवासी ट्रेलिस्रिंग पेपर वाला परधा बड़े वॉक्स के भीतरों आपका सूची चिद्ड केमरा उपेयो के लिए तियार हो पिए है सोची चिद्ध कैमरा लेकर छोटे बॉक्स के खुले हुए सिर से देखें अपने से तथा सोची चिद्ध कैमरे को काले रंग के कपड़े से डग लेजे अब सोची चिद्ध कैमरे से दूरी की बस्तु हैं जैसे पेड अत्वा इमारतों को देखने का प्यारतन करें पीछे तक खिसकाए जब तक दूसरे छोट पर लगे हुए ट्रेसिंग पेपर पर तस्वीर ना मिले क्या सूची चिद्ध कैमरे की पितीवन अपनी चाया से बिनने सूची चिद्ध कैमरे से सूरी के तीबिक पेकास में सड़क पर गतिमान बाहनों विम ब्यक्तियों को द देखे गए चित्ध दूसरी ओर की वस्तुओं के रंगों को दर साते हैं क्या पितीवन सीधे हैं अत्वा उल्टे हैं आश्चय आश्चय आईए अब अपनी सोची चिद्ध कैमरे से सूर का पितीवन बनाएं इसके लिए हमें थोड़ी सी धेन विवस्ता चाहिए हमें गत सूर का विद्धाकार पितीवन गत्य की सीट की चाया की मद्द देखते हैं अपनी जगह से सूर गहन की समय सूर का सूची चिद्ध पितीवन देखें सूर गहन से पहले सूची चिद्ध तथा पर्दे को इस तरह सो विवस्तित करें कि सूर का पितीवन में पर्दे पर होता जाता है हमें सूर को सीधे कदापी नहीं देखना चाहिए यह हमारी आखों के लिए अतेंट आवस अतेंट हानिकारक हो सकते हैं प्रकिति में एक रोख्चत सूची छिद कैमरा है कभी कभी हम ऐसे बैक्चों के नीचे से गुजड़ते हैं जिसमें ठेरों पत्तियां होत इस तरह है बास्तों में विद्धापार पितीबं सूर के सूची चिद्ध पितीबं होते हैं पत्तियों के बीच के खाली स्थान सूची चिद्ध की भादी विवार करते हैं इन खाली स्थानों में सभी पिकार के आने में आक्तियां हो सकते हैं परन्तु हम सूर की विद्ध प्रिटाकार पितीवम को देख सकते हैं, आगामी सूर गहन के समय सूर के पितीवम को देखने का पिर्यास के या तेहंत रोचक हो सकता है, मुझों के मस्त्कस में एक विचार है, हम अपने सूची चद्र कैमरे से सड़क पर चलने चन्ते लोगों के उल्टे पितीवम के साथ क्या होता है, क्या यह पितीवम में भी हमें उल्टे दिखाई देते हैं, पहली का कुछ अन्य विचार है, निश्चिती ये सब पईड़ा में जो हम देख रहे हैं जैसे छायाओं का बनना सोचिछ दिपितीवन आदी तभी संभावर जब पर कास केबल सररेखा में गवन करता है क्रिया कलाप 6 कि पाइप का छोटा टुकड़ा अथभा रवड की लबीग न ली लें कमरे एक में एक तरफ मुभबत्ती जला कर मेंच के उपर लगें अब कमरे में दूसरी तरफ खड़े ऊकर पाइप से मुभबत्ती को देखें सत्त्र एक कीता है क्या मुंबत्ती दिखाई देती है जब आप मुंबत्ती को देख रहे हैं तब पाईब को थोड़ा सा मोड़ी है सत्तर ग्यारद समलोग साथ भी चित की तरह है क्या मुंबत्ती दिखाई देती है इस तरह है पाईब को अपने दाएं या बाई और गुमाएं क्या आब मौमबद्धी को देख सकते हैं आप इससे क्या निश्करच में काते हैं यह दर साथ है कि पिकास एक सर्वरिखा में गबन करता है कि ऐसा नहीं है इस कारण जब कोई अपारदर सी बस्तू इसे रोपती है तो उस ब करते हैं लोग दरपण तथा परावर्तन के बारे हैं हम सभी घर पर दरपणों का प्योग करते हैं आप दरपणों में अपने चहरे को देखते हैं जो आप देखते हैं वह दरपण में आपकी चहरे का परावर्तन है हम दरपण के सामने रखी होई बस्तूओं का परावर्त खाइब के समय अत्वा एक अंध्यरे के कमरे में किया जाना चाहिए CH QArt की अंगलियों के ठीक बीच कुछ जगे छुड़े इस तरह फिरकास पंज प्रिकास पुन्ज को आपकी मित के द्वारा फखड़े हुए दरपन पढ़ा लिए कि आपकी दूसीर दब प्रिकास का धब्बा दिखते हैं अब टॉच की दिशा इस प्रिकास समायुजित कीजिए कि पेकास का दबा कमरे में खड़े किसी दूसरे मित के उपर पर यह क्रिया कलाब सुझाता है हमें कि दर्पन अपने उपर पढ़ने वाले पेकास की दिशा को बदल देता है यहां बाइडन किया गया है कि किरियाकलाब यह दर्साता है कि पिकास अल्रेका की अनुदिस गमन करता है वहा दरपन से प्रावल्तित हो जाते हैं बात करते हैं किरियाकलाब भाठ की एक बड़े थर्मो कोल की सीट के एक किनारे पर एक कंगी तथा इसके दूसरे किनारे पर में दर्साई अनुसार इस तरह है दर पर तथा कंगी के बीच कागज की गहरी रंगीन सीट बिचाई है इसे सूर के प्रिकास में रखिए अधिवा कंगी के सामने टॉर्च से प्रिकास करने डालिए आप क्या उलुकन करते हूं कि नौ यारे नौ में दर्साय जैसा प्रेटन करते हैं इसके क्लाप से हमें याग ज्यात होता है कि प्रेकास किस पेकार गमण करता है तथा यह किस पेकार दर्पन से परावर्थित हो जाता है तो इसमें आप लोग ने देखा होगा देप्त की परिवासा देख ली होगी पता है हमें अध्याय को पढ़कर इन परिवास इन सब्दों की अगर परिवासा समझ में आ गई अखरे सब्दे हैं क्या तो हम समझ जाने चाहिए कि हमने सही ध्यान से इसको अध्याय को पढ़ाएं क्योंकि इनी परिवासाओं को समझाने के लिए पूरे अध्याय में आपक जाने देती हैं कि पारदर्सी बस वश्रें बस्टू उस्पित पार ावर्सी बस्तू स्टू पिरिकास के कुछवात को ही अपने में जाने देती है जब पिरिकास के पत्म में कोई पारदर्सी बस्तु आ जाती है तो उसे चाया बनती है साधारन शामक्री से सूची कैमरा बनाया जा सकता है तथा इसका उपयोग सूर तथा अती दीप्त बस्तुओं के पितिवंग को देखने में किया जा सकता है व्रकास सर रिखा में गमन करती है दर पर परावड़तन से हमें इस परस् इसमें समझाने लाए कुछ भी नहीं है ना समझने लाए कितना टेंसन लेने लाए क्योंकि बहुत ही साधान सब्दों में लिखा गया याद इतना मत सोचिए यह आपका 11 चप्टर खतम हो गए आगे हम लोग देखेंगे विद्धो तथा परीपत के बारे में चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे सब्सक्राइब के लिख्यान के बारे में तिसमें अभी तक हम लोग 11 चप्टर आपके खत्म कर चुके हैं 11 चप्टर था सिरकाश चाराएं चायाएं एवं परावर्त आज बात करेंगे विद्धो तथा परीपत के बारे में याद रखें एंटी एर्ट से संबंदित आपक बिद्धो तथा परीपत याद रखिए जनल टैंसम मत लीजिए क्योंकि जितने भी आठी तक की एंटी आटी है कहानी का एक रोप दिये हुए ठीक हो और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा एक दो बार में उस तुरू में टैंसम मत लीजिए और लाश्ट में इसका अगर नहीं समझ में आता है लाखिता तो एक निसकस दिया जाएता है उसके प्रमुक सब्दी दिये जाएते हैं जो आपको समझाए गए है इस वद्याएं अगर फिर भी आपको समझ में नहीं आता है तो आपकी कमी है फिर अभी दुबारा आप पढ़िए ठीक है तब निकालने अत्वा जमीन की सतय से चल कुछ छत पर रखे हुई टंकी में पहुंचाने के लिए करते हैं अन कौन-कौन से कारें जिनके लिए आप विद्धुत का उपयोग करते हैं उनमें से कुछ को सूची में कर अपने नोटोग में लिए अब लिख सकते हैं डिया क्या आ जहरात में लगातार काम करने में हमारी सहता करती हैं बिद्धुत हमें बिजलीगार से पराप्त होती है फिर भी विद्धुत की आपूटी छब हो सकती है या कई स्थानों पर अनुपलब्द हो सकती है ऐसली इस्तिती में प्रिकास के लिए टौच का उपयोग करते हैं दौच की बल्व को विंदोष सेल से मिलती है। विंदोष सेल कवयोग, विंदोष सरुद के रूम में अलाराम, गड़ी, कलाइगड़ी, रेडियो कमरा, तथा अनक्तियों में किया जाता है। क्या आपने कभी विंदोष सेल को ध्यान पूर्वक देखा है। आपने यह देखा होगा, कि इसके एक ओर धातो की टोपी, तथा दूसरी ओर धातो की डिस्क होती है, इस तरहें बिद्धु सेल के उपरी एक धन चिन तथा एक रिड़ चिन देखा है बिद्धु सेल में धातु की टोपी धनात्मक सिरा धातु का डिसक रिड़ात्मक सिरा होता है सबी बिद्धु सेल में दो स्रे होते हैं जिसमें एक धनात्मक टर्मीनल सिरा दूसरा उतार रेडात्मक बिद्धु सेल में संचित रसानिक पदारतों से सेल बिद्धु उत्पन करता है जप बिदूर सेल में संचित रसानिक प्दात इस्तिमाल कर लिए जाते हैं तब बिदूर सेल बिदूर प्यदा करना बंद कर दीता है तब उस बिदूर सेल को एक नई बिदूर से बदलना पड़ता है टौर्च की बलब में कांच का एक बाहरी आवरान दातू की सदर पर छिपका होता है बलब ने बिद्धूत खर्मों विद्धूत उपकरणों तता अन्मने स्थानों पर इस पकार के चिन देखा होगा है शेताम ने देखा हुगा, कि विद्धुत का प्यों उच्छे दूरूप से ना किया जाए, तो यह अतेंद खतरनाक हो सकती है, यदि विद्धुत तता विद्धुत एक्तियों को आसावधानी पुर्वा बरता जाये, तो यह गंभी चोट अध्वामित्तित का कारण बन सकती अतेव, आपको कभी भी विद्धुत के तारों इवों सौकेट आदी से प्योग करने का प्यत्र नहीं करना चाहिए, यह भी याद रखिए कि सुबह जनित पॉर्टेवल जेनरेटर द्वारा उत्पन विद्धुत भी इतनी खतरनाक होती है, विद्धुत सम्मंदी सभी क् प्याखों के लिए किवल साधाना वेल्टी का ही उपयुक करना चाहिए, क्रिया किलाब पे एक टॉट्च लीजे, इसके बलब के वीदर देखिए, आप अपने अध्याबकी सायत का सीज़ बलब को टॉच से बाहर भी निकल सकते हैं, आप क्या देखते हैं, क्या कांच के बलब के मद्द एक पतला तार देखते हैं, यह टार्च को सुईच दिवाईए, तदा देखिए कि बलब का कौन सा भाद दीप्त होता है, त्रिकास तंद, फिकास उत्साजित करने वाले पतली तार को लोग तंतु गयते हैं, यह तंतु दो मोटे तारों के बीच लगा होत है, जैसे बारे बी में दर्च आईए, इस फिकार, दूसरा मोटा तार आधार केंद, पर धादू भी नोग से जुड़ा होता है, बलब के आधार पर धातू का डाचा, ततना धातू के नोग बलब के दो टर्मीनल हैं, यह दोनो टर्मीनल इस फिकार लगाए जाते हैं, कि कि एक-दूसरे को न छून, घरों में उपयोग होने बाले ब्यद्द बलब के ऐसी ही सररजना होती है, इस पकार ब्यद्द सेल ब्यद्द सेल, ब्यद्द बलब दोनों ही दो टर्मीनल होते हैं, तून sources, देखती हैं आगे यहां चेटां हों ही देख लிत्द्द बिद्व सेल दो टर्मिनलों से जोड़े तारों की को सुईच तथा वल्ब जैसे इप्ति के भी जोड़े बिना आपस में कतापी ना पहले। यदि आप ऐसा करेंगे तो बिद्व सेल के रसानिक पतार बड़ी तेजी से खरच हो जाएंगे और सेल कार करना बंद कर देगा। बात करते हैं विद्व सेल से जोड़ा हुआ बलब। विद्व सेल का उपयों करके एक बलब को दीपतिमान करने का प्रयास करते हैं। यह सा हम किस पेकार करते हैं। क्रिया गिलाब दो बिविन रंगों की प्लास्टिक का आवरण चड़े विद्व तार की चार टुक्रे प्लास्टिक आवरण को हटा दीजिए। इस पेकार दोनों सिरों पर धातु का तार अनावरित हो जाएगा। दो तारों के अनावरित भागों को विद्व सेल तथा दूसरे दो बलब को बलब से जोड़ने के लिए आप विद्व टैप बिली के मिस्त्रियों दोराओ प्यूब की जाने वाई उस सेल के लिए रवर्ड बेंड या टेप का प्यूब कर सकते हैं। अब बलब दिद्व सेल को अलगलग छे विन धंगों से जोड़िये जैसा कि बारे पांच में दिद्व सेल तथा बलबों को जोड़ने की पिक्तिरिया वि इते एक विवस्ता के लिए हाँ या ना लिखी। अब उन विवस्ताओं को ध्यान में देखिए जिनमें बलब दीप्त होता है। इस विवस्ता की तुलना दूसरी विवस्ताओं से कीजिए जिनमें बलब दीप्त नहीं होता है। किया आ इस अंतर का कारण ग्याब करता हैं? चित बारै 5 एक में, विद्व सन्की टर्मीनिल से पैरं करके अपनी पैंसल कि नौप को तार के अनुदिस बलभ तक लाईये अब बलब के दूसरे टर्मीनल से प्वारम करके विद्दो सेल से जुड़े दूसरे तार के अनुदिस पैंसिल की नौग को लाईए इस कार को चित बारे पांच की तरह सेस बेवस्थाओं के लिए दोहराईए क्या उन बेवस्थाओं में बलब दीप्थोगा होता है जिनमें सेल के टर्मीनल से बापस दूसरे टर्मीनल तक पहुचने में पैंसिल को उपर उठाना पड़ता है बात करते हैं बिद्धुद परिवाद क्रिया क्लाप दो में आपने बिद्धुद सेल के एक टर्मीनल को तार द्वारा बलूप से होते हुए एक बिद्धुद सेल की तूसरे टर्मीनल से जोड़ा है ध्यान दीगे बारे पांच यह में इस तरह अको चैए है तह बारे एक हंते एक है किया है एक है ट्रि विवस्ताओं के में बिद्धुद आपकर مें बों की दो टर्मीनल वल्व के दो टर्मीलों से जुड़े गए इस प्विकार चैए विवस्ता बिद्धुद परिपत का एक उतारन पिदुद की दो वड़ तर्मिनल को वीच बिद्धुदविरवार कि संवड़ाता है, वलब के वंड तभी दीप्त होता है जब परिपत में बिद्धुदथरा जरावी होती है, किसी बिद्धुद परिपत में चित्च बारह रहिए कहीं है घई अनुसार विद्धु धारा की दिशा विद्धु सेल के पिलस टर्मिनल से माइनस टर्मिनल की ओर होती है जब बलब के टर्मिनल को तार के द्वारा विद्धु सेल के टर्मिनलों से जुड़ा जाता है तो बलब के तंतु से होकर विद्धु धारा प्रवावित होती है यह बलब को दीप्तिमान करती है, कभी-कभी विद्धुद बलब विद्धुस से जुड़े होने पर भी दीप्त नहीं होती है, ऐसा बलब के फ्यूज होने के कारण हो सकता है, फ्यूज बलब को ध्यान पूर्वक देखिए, इसका तंतु अच्छुन या तूट जाता है, अ टर्नमेंटों के बीच विद्धुद धारा का परिवर तूट जाता है, इसलिए फ्यूज बलब के तंतु से विद्धुद धारा फ्रवावित ना होने के कारण या दीप्तिमान नहीं हो पाती है, क्या आप बता सकते हैं कि 12B, 12C, 12.5 BCDE में आपके प्रियास करने पर भी ब दो सेल का फ्यूज बलब को दीप्तिमान कैसे किया जाता है, क्या आपने अपने लिए एक टॉर्च बनाना पसंद करेंगे, एक टॉर्च बलब तता तार का एक टोपड़ा लीजिए, पहले की तरह है तार के दौनों से तरों से प्लास्टिक आवरन को अटाईए, 12C की तर तार के एक शरी को भलब के दातू के दाचे के चारों और इस तरह है, चारों और लपेटी है, तार के दूसरे शरी को रवर्बेंड की सायता से बिद्धु सेल के रणात्मक टर्मिनल से जोड़िए, अब बलब के आधार की नौ अर्थास इसके टर्मिनल को बिद्धु सेल करने में बिद्व सेल की नौक से इसपर्स कराते तथा हटाते यह एक साधान बिद्व स्वीच था इसे उपयोग करना सुवीधा जनक नहीं है हम अपने उपयोग के लिए दूसरा सेल इलाम सुवीधा जनक स्वीच बना सकते हैं आप दो ड्राइंग पैन पिन एक सुरक्षा पिन या पेपर क्लिफ दो तार तथा थर्मो कॉल या लपड़ी के बोर से एक बिद्व स्वीच त लगा कर इसे थर्मो कॉल शीट पर गार दीजिए जैसा कि चित बारहे समलो 8 में दिखाया इस तरह सुनेश्च कीजें कि शुरक्षा पिन आसानी से घुमें आप दूसरे ड्राइंग पिन को थर्मो कॉल सीट पर इस तरह लगाईए कि सुरक्षा पिन का सुतंद सिरा इसे सकी इस पेकार जुड़ा हुआ सुरक्षा पिन इसके रिया किलाब में आपका सुईच होगा अब बित्व सेल वलब था सुईच को बारे नौ में दर्शाय नुतार जोड़कर फरीपत को पूरा कीजिए सुरक्षा पिन को इस तरह गुमाएं कि उसका सुतन सिरा दूसरे ड्र कि ईसके सलब तरह अब कि पडिद्व को होगा होता है एक शसा clicking को OUTध़ा जित्व परिभत पूरा हो जाता है इस तरह होता तो एक अन श्छिति Japanese सुईच इस तरह होगा कि आ जिचिए यज़े रहेगा ठीक तो apprendre इसी तरह तो हमारे यहां के जो स्वीचॉप इसी तरह लगे होते हैं, इसके भी भी जब सुरक्षा पिन दूसरी ड्राइंग पिन से इस्पेस्ट नहीं करती, तो बिद्धुत बलब दीथिमान नहीं होता है, इस तरह ड्राइंग पिनों के बीच का रिक्तिस्थान बंद नह होता है, तो अष्था परिवपत पूरा नहीं होता है, इस दसा हिस्टिति में सुईचॉप कहा जाता है, इसे स्वीच, एक सर लिपती है, जो परिवद को जोड तोड सकती है, घरओं में सुईच का उपयूग बलब को दीथिमान करने या अनुपतियों को चलाने के लिए क इकभी घरों में उपयोब होने वाले स्विच इसी सिधान पर कार करते हैं पर उनके डिजायन जटल होते हैं विद्धू चालक तत्थम विद्धू द्रोधग हमने अपने सबी करीयाक लावों में परीपत को पूरा करने के लिए धातू के तारों उपयोब करें तो पार मानलीजीए कि परीपत बनाइने के लिए फ्रीय के लिए परीपत से स्विंच को अलग कीजिए ऐसा करने से आपको बारे दिसमुला बार बाहरे एक , यह सता दो स्वितर। सुतंतों की सेरों मिल जाएंगे, इन तारों के दूनों शेरों को एक दूसरे के समीब लाएं इस तरह, एक दूसरे को सपार्स करें जिए, क्यानलब चलता है अब आप इस विस्टा को पतारतों के परिशन के पयोग में ला सकते हैं के विद्दुत दारा पिरवावित करते हैं तत्वा नहीं आपकी विद्दुस्यार है इसलाइट स्वीच है आपका फिलास्टिक का आवराण परवर्ट यह आपका बलब लगा हुए जैसे यह जोड़ता है वलब जल जाता है स्वीच यहां से स्वीच रहता है इन्हें दो को जोड़ता है जैसे जोड़ेगा इसका मतलब जल जाएगा टोड़ जाच करने के लिए बिभिन पेकार की पतार्थों जैसे सिक्के कॉप रवड का चारिया बिन पिलास्टिक का स्केल लगड़ी का गुटका एलुमिनियम की बत्ती मौंबती सिलाई मसीन की सुई थर्मोपोल का वैच पैंजिल की लीड आधी कतित कीजिए चालब गवनों तारों की सुतन सेरों को पितेग नमूने से बारी-बारी चलकिए स्पस्ट करें ध्यान रखिए कि दौनों तार एक दूसरे को इसका ना करें किया हर बार भलब जलता है चावी की धातू से आपका बलब चलता है और रवर्ड से आपका नहीं जलता है इसी तरह आपका प्लास्टिक से नहीं जड़ेगा कांच की सुई से नहीं जड़ेगा लोई की कील से जलेगा जो भी धातू है उससे जल जाता है आप क्या पाते हैं फरिक्षन के लिए उप्यक्विए कि कुछ पदार्थों से तारों के सुतन स्रिफ लगाने पर बल दीप्तिमान नहीं होता इसका अलत है कि यह पदार्थ बिद्धुधारा को अपने अंदर से फिरवावित नहीं होने देते हैं इसके विप्रित बल्व के जलने से यह पता चलता है कि कुछ पदार्थ अपने अंदर से बिद्धुधारा का फिरवाव होने देते हैं जो पदार्थ बिद्धुधारा का फिरवाव होने देते हैं उसे बिद्धुध चालक कहते हैं अब याद रखिए बिद्धुत चालक की पईवासा के लिए इतनी कहानी गड़ी गई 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 जो पदात बिद्धुत धारा का प्रभार होने देते हैं उने क्या कहते हैं बिद्धुत रोधक अपने अंदर से बिद्धुत धारा को प्रभावित नहीं होने देते हैं थे उन्न पदार्तों के नाम बताना है जो विद्धूत चालक हैं उन्न पदार्तों के जो विद्धूत bliss कैया रोल के अभी विद्धूत में पातो चालक है अब आप आसानी से संद की तारों सो हो नींप धाको का क्योण होता है आहिए करिया कलाब 4 को इसमार्ट करें जिसमें अपने स्वीच के साथ एक परीपत बनाये था जब स्वीच खुली इस्तिती में है तब क्या दो ड्राइंग पिन धर्मो कोल सीट से जुड़े हुए नहीं थे परंदू आप चानते हैं कि धर्मो कोल एक बित्वत रोधक है रेक्तिस्थान में जब बायू होती है तब क्या होता है चुकि स्वीच के दो ड्राइंग पेंट के बीच में जब किवद बायू थी तो बलब दीखतिमान नहीं होता है इसका तात पर है कि बायू भी आपकी विद्वत रोधक है विद्वत रोधक हमारी लिए समान रूप से मात्पून सुईच विद्वत बिलब प्रॉक्रेट सुचालक बदारतों से बनाय जाते हैं दूसरी और विद्वत तारों तिलगों कि उपर के भाग सुईच विद्वत रूपकरणों के अन्र भाग जिन्हें लोग इस्पैस कर सकते हैं इनको बनाना नर के लिए रवड ता पिलास्टिक का उप्यूग किया जाते हैं आपका सरीर विद्वत का पहुत अच्छा चालक है अतार विद्वत उपकरणों का उप्यूकति सुमय सावधानी बढ़ती है तो इसमें हम लोग उने सद्याय में क्या क्या दिखा है वलप देखा है विद्वत चालक देखा है विद्वत परीबत देखा है तंदू देखा हएं लाते से देखा हैं तर्मीनल देखे कि याद रखिए अगर अध्यािये पूरा खत्म करने के पाथ अगर आपको इन सब्तों की परिवास्था यह इन को सब्द क्या होते हैं अगर आपको जनकरी नहीं होती है या नहीं समझ बाते हैं तो आपने अद्याय अच्छे से नहीं पड़ा है कि यह एक बार और पड़ी आपको आराम से पता चल जाए इसमें जो साहरांस दिया गया यह अच्छी बात है क्योंगी लाश्क में पता तो चल जाता है कि आखरेस अध्य यो इसके तर्मिन्ट अब्धिघ होता है, विद्दुधारा प्रभावित होने पर विधुथ भलव को ब हो जाता है, बंद विद्दुथ परिपत ने कि पीत उड़ औरा विद्दु आटबा singular कि प्रावीत होती है सुई चेक सरह लेगती है जो विद्धुधारा के फ्रभाव को रोखने या पराम करने के लिए प्रीपत को तोड़ता अत्वा पूरा करता है जिन पदारतों से उकर विद्धुधारा फ्रभावित हो सकती है विद्धुध के चालक कहलाती है जिन पदारतों से विद्धुधार आप तरवावित नहीं हो सकती विद्धुद रोधर कहलाती हैं क्या कहलाती हैं विद्धुद रोधर यह आपके अभ्यास के लिए कुछ मत्वूर कुश्चन्स दिए गए हैं पीडिये बैसे भी आपके टेलीग्राम पर डाल देगे हैं वहां से डाम लोग कर देगां तो यह था आपका बारवा चप्टर आंगे हम बात करेंगे तेरह में चुमकों द्वारा मनोरन्यन ठीक है तो चली हम लोग बात कर रहे थें NTEIT कट्चचचटवी की बिग्ज्यान के बारे में साइंस के बारे में तो अभी तक हम लोग 12 चप्टर आपके खतम कर चुके हैं यह आज बात करेंगे चुमकों द्वारा मनोरन्यन को देखेंगे क्या है चुम्म को द्वारा मनरणन याद रखिए फिर से कहूंगा कि इन किताबों को एक कहानी की तरह पढ़िए आप सुनिए लास्ट में महलुक चली जाता है कि क्या क्या हम उन्हें पढ़ा है और क्या क्या जाना है अगर फिर भी आपको लास्ट में जो निसकर्ष निकलत हो सकती है क्योंकि इतनी सल सब्दों में लिखी गई है कि इसमें जाना दिमाग लगाना ही नहीं है पहली तथा बूजो ऐसे इस्थान पर गए जहां अवसिष्ट कूडा कवार्थ पदार्थ के बड़े-बड़े धेर थी कुछ फ्रोसाब घटना घट रही थी कूडे की ध करेंड की और एक गुटकी को नीचे किया फिर गुटका उपर उठने लगा अनमान कीजे कि यहां क्या हुआ है वीकार पुराने लोही के बहुत से टुकडे गुटके साथ के साथ चिपक कर क्रेंड के साथ जाने लगी इस तरह उन्होंने अभी अभी चुम्मकों के बारे में एक अती रोचक पुस्तक पड़ी थी तथा तूरन जान गए थे कि क्रेंस से अवस ही एक चुम्मक जुड़ा था जो कबार से लोहा चुन रहा था आप में से बहुत लोगों ने चुम्मक अवस देखे होंगे इनसे खेलकर आनंद भी उठाया हुआ क्या आपने चिपकू इस टीकर देखे हैं जो लोहे की सतों जैसे अलवारी या रेफेजरेटर के दरवाजों से चिपक जाती है कुछ पिन धारकों होल्डरों में पिन होल्डरों से चिपकते दिखते हैं कुछ पैंसेल बॉक्सों में ताले की विवस्था के बिना भी जब हम ढक्कन बंद करते हैं तो यहां कसकर बंद हो जाते हैं ऐसे चिपकू या तिन धारकों तथा पैंसेल बॉक्सों में चुम्मक लगे होती है इस तरह यदि आपके फास इनमें से कोई भी बस्त हुए तो उनमें चिपके होगे चुमक को खोजने का पैरतन करें चुमक कैसी खोजा गया है कहते हैं कि प्राची ने उनार में एक गडरीया रहता था उसका नाम मैगनस था वह अपनी भेडों तथा बक्रियों के जुन्ड को पास के पहाडों पर चराने के लिए ले जाता था भेडों पर नेंतर के लिए वह अपने साथ एक छड़ी रखता था छड़ी के एक सिरे फलोहे की टोपी लगी होती थी एक दिन पहाड पर चटान के उपर से इस छड़ी को उठाने में उसे बहुत जोड लगा लगाना पड़ा तुवा है आश्चय चके थुआ चटान चड़ी को अपनी और आकरसित कर रही पितीत हो रही थी यह चटान एक प्राक्तिक चुम्मक थी और इसने गड़रीय की छड़ी की लोहे की टोपी को अपनी और आकरसित कर लिया था कहा जाता है कि इस पेकान प्राक्तिक चुमक की खोचकी होई संभावता उस गड़रीय के नाम पर उस पर्थर को मैगनेटाइट नाम दिया गया मैगनेटाइट में लोहा होता है कुछ लोगों को विश्वास का विश्वास है कि यह मैगनेटाइट मैगनेशिया नामकिस्तान पर सबसे पहले पाए गया जिन पतार्थों में लोहे को आकरसित करने का गुड़ पाया जाता है विचुम्मक कहलाते हैं समझ में आया इतनी कहानिया इसलिए बताई गई जिससे आप चुम्मक की परिवाद साथ समझ पर सकें जिन पदार्थों में लोहे को आकरसित करने का गुड़ पाये जाता है उसे क्या करती है चुम्मक लोग अब तक जान चुके थी कि कुछ चट्टानों में लोहे की टुकणों को आकरसित करने का गुड़ होता है उन्हेंने यह भी पाया कि चट्टानों के छोटे चोटे टुकणों में कुछ विसेश गुड़ होते हैं विराप्ति ग्रूप से मिलने वाले इन पदार्थों को उन्हें चुम्मक कहां ततवर्षास लोहे के टुकणों से चुम्मक बनाने की विदी काविस्कार हुआ इन्हें किंतिम चुम्मक कहते हैं आ अज कल विदीं वियाकृं के किंतिम चुम्मक बनाये जाते हैं उध्ермारने के लिए च्छड चुम्मक नाल को टुम भीलनकार अद ounce स्बॉतूंप चित्ट 16 Això माय से रहला यह से कुछ चुम मक दलसाजी देख लेए हैं कि वेभेन पेकार के चुम्मक अब बात करते हैं क्रियकला प्रियोक साला की तरह ठीक फिलाश्ट्री कत्वा कागज का एक प्याला लीजी इसे एक स्टेंड पर सिकंजे की साहता से कस्ती जैसा कि चित्व फंद्रे इस तरह पंद्रे पांच में दर्साय गया है प्याले के अंदर एक चुम्मक रखिए तथा इसे कागज से ढख दीजिए जिससे एक चुमक दिखाई ना दे लोहे के बने एक फिलिप को किलिक को एक धागे से बांदिए धागे की दूसरे सिरे को स्टेंड के आधार के साथ बांदिए दिखाई रखेगी धागे की लंबाई को पर्यापत चोटा रखना यहां एक युकती है खिलिप को क्याले के आधार की समीप लाइए खिलिप बिणा किसी सहारे के एक पतंग की बांदि हवा में रुका रहता है इस तरह बात करें चुमी किये तथा आचुमी किये कदारतों के बारे में क्रिया कलाब सिंक आईए मैगनस की बात ही बहमाड करें इस बार हम किबल चुमक तथा लोहे की परिस्तितियों को पदल देंगे अव गड़रीय की छड़ी के सिरे पर एक चुमक होगा हम किसी होकी श्टिक वेहमर चड़ी या किर्किट के विकिट के साथ एक छोटे से टुपडे चुमक को टैप या गौन की साहता से चिपका सकते हैं। आईए हम विद्ध्याले के खेल मैदान में मैगनस वेहमर फ़र चलें। हमारी मैगनस चड़ीयां विद्ध्याले के मैदान से क्या-क्या बस्तुओं उठाती हैं। चुमक से चुएं और देखें कि कौन सी बस्तुओं इसमें च्पकती हैं। अपने नोट्विक में साड़नी 3.1 की माती एक साड़नी बनाएं अपने पिक्चर अंकित कीजिए साड़नी 13.1 अंतिम फॉलम देखिए उन बस्तुओं के नाम लिखिए जो चुमक द्वारा आकरसित होती है अब उन पदार्थों की सूची बनाई है जिनसे ये बस्तुओं बनी हुए क्या कोई ऐसा सरफ्षिष्ट पदार्थ है जो चुमक द्वारा आकरसित होने बाली सभी बस्तुओं में बिद्वान है हम यह समझ सकते हैं समझते हैं कि चुमक कुछ पदार्थों को आकरसित करता है जबकि कुछ पदार्थ चुमक की ओर आकरसित नहीं होते हैं याद रखिए जो पदार्थ चुमक की ओर आकरसित होते हैं बे चुमक की ये पदार्थ कहलाते हैं जैसे आपका लोहा हो गया निकल हो गया, एवं खुबायट हो गया, जो पदा चुमक की ओर आकासित नहीं होते हैं, बे आचुमक की और कहलाते हैं, याद रखी है मिट्टी आका चुमक की पदाते है, आचुमक की और बताना है आक great तो यह, अब बात कर दें, क्रिया कलाभ 3 को देखते हैं, किसी चुम्मक को रेत अधवा मिट्ञ में रग दो आगभ यह Mm क्या चुम्मक के साथ कुछ रेत अधवा मिट्ञ के कड़ चपख गए अब इन रेत अत्वा मिट्टी के कड़ों को हटाने के लिए चुम्मक को आराम से हिलाएं क्या कुछ कड़ अब भी चपके हुए हैं ये मिट्टी से उठाए गए लोहे के टुगड़े हो सकते हैं इस करिया कलाप के द्वारा हमें यह ग्यात कर सकते हैंगी क्या किसी स्थान की रेत अत्वा मिट्टी में लोहे के कड़ विद्दमाद है अपने घर के पास स्कूल में अत्वा आउपास के दिनों में बहमर किये इस्थानों पर इस करिया कलाप को करने का परियास कीए क्या चुमक से चिपके लोहे के बुरादे की तस्वीर कि इस तरह और कि आप ने जो ग्याद किया है उसकी साइनी बनाई है एक परयाप्त लोहे के बुरादी के साथ यह इसमें आपका कुछ ब्रादी से गाल विना बुरादी के साथ तीसरा सीमें ठीक है आगे बात करते हैं ज़ी आप इस सायनी को वर्ते हैं तो इससे पहली बूजों के पास बेजते हैं तो भेट देश के विभन ने भागों की मिट्टी में पाई गए लोहे के बुराधी की मात्रा से तुला कर सकते हैं बेहार के साथ इस जानकारी को मार सकते हैं अब बात करते हैं, चुम्मक के धरोगी. हमने देखाए कि मिट्टी में चुम्मक रगणने पर लोहे की कड़ candles कुमक चेपकते हैं. क्या आप चुम्मक से चेपकने के डंग में कुछ बिसे स्था देखते हैं? क्रिया कलाब और एक कागज की सीट पर लोहे का बुरादा पहलाईए इस सीट के उपर एक छड़ चुम्मक रखिए आप क्या देखते हैं क्या लोहे का बुरादा चुम्मक के सभी स्थानों पर एक समान रूप से चबखता है क्या आप चुम्मक के किसी भाग में किसी अन भाग से अधिक लोहे का बुरादा चिपका हुआ देखते हैं चुम्मक चिपके हुए लोहे के बुरादे को हटाईए इस क्रिया कलाप को दहराईए क्या आप चुम्मक के विभिन भागों को आकर्सित से आकर्सित हुए लोहे की बुरादे के तरीके में कोई परिवतन देखते हैं आप इस क्रिया कलाप को लोहे के बुरादे के इस्तान पर पेने या लोहे के कीलों से तथा विभिन आकार के चुम्मकों से भी कल सकते हैं चुम्मक से लोहित के बुरादे के चपकने के डंका आर्यक बनाई है हमने ग्याद किया है कि अधिकतर लोहित का बुरादा चट चुमक के दौनों सिरों के पाप चिपकता है चुमक के दरुब इन सिरों के लदी उते होते हैं कप्छा में विभिन आपती के चुम्मकों को लाने का प्रयास किजिए लोहे के बुरादिय का उपयों करके इन चुम्मकों के धरब की इस्तिति कि जाच कीजिए दिसाएं ग्याद करना क्या दिसाएं ग्याद करना फिराचीन समझ में से ही लोग चुम्मकों के बारे में जानते थी चुम्मक के बहुत से घुड़ वियोंने आप ग्याद थी आपने चुम्मकों के उपयों के बारे में अनेक रोचक कहानियां अवस्य सुनी होनी ऐसी ही कहानी है चीन के एक सम्राट के बारे में जिसका नाम था वुवांग टी कहा जाता है कि उसके पास एक ऐसा रथ था जिसमें एक महला की मूर्ती थी मूर्ती किसी भी दिशा में घूम सकती थी इसकी एक फैली हुई भुजा थी जिसे की रास्तक दिखला रही हो मूर्ती में एक अनौखा बुर्ता मूर्ती एसी स्तिती में आकर रुकती थी कि इसकी फैली हुई भुजा सद्यों दच्छिन के ओर संकेत करती थी समराट जब इस रत से किसी नए स्थान को जाता मूर्ती की फैली हुई भुजा को देखकर दिशा ग्यात करता था आईए अपने लिए एक दिशा निर्धारन निर्धारक करते क्रिया गला पाँच एक छड़ चुमक लिए इसके एक सरीप पहचान के लिए एक चिन लगाईए अब एक धागे को चुमक की मत्रे बिंदू से बाढ़िए जिससे की इसे एक लगडी के स्टेंड पर लटका सकें यह श्रनिश्चित कीजिए कि चुमक पितीक दिशा में सुतनता पुर्वा घूम सकें इसे बिरामवस्था में आने दीजिए चुमक की बिरामवस्था में इसके दोनों सरों की स्थिती दर्साने के लिए धर्ती पर दो बिंदू चिन्नित कीजिए इन बिन्दों को एक रेखा से मिलाई यह रेखा उस दिशा को दर्साती है जिस दिशा में चुम्मक अपनी विराम अवस्था किसमें विराम अवस्था की इस्तिती में आकर रुखता है अब चुम्मक के एक सरे को आराम से धक्का देकर गुमाईए तथा इसे विराम अवस्था में आने दीजिए विराम अवस्था में इसके सरों की स्तिती को दुबारा चिनित कीजिए क्या आप चुम्मक के विन्नित दिशा दर्साता है चुम्मक को एक दूसरी दिशा में गुमाईए तथा इसके बिराम में आने की इस दित अंदिम दिसा को नोट किए क्या आपने देखा है कि बिराम सुभा में चुम्मक सदे रुपता है क्या आप समरार्च के रत्की मूर्ती के रहस का नुमान लगा सकते हैं इसकी रिया कलाब को चुम्मक के स्थान पर लोहे की चार और प्लास्टिक अथवा लगडी के स्केल से दुहराईए इसकी रिया कलाब के लिए हलकी बस्तुओं का उपयोग मत कीजिए तथा जहां तीब वायू चल रही हैं वहां से भी बचिए क्या अनपदार्द भी सधियो एक ही देशा में विरावरस्था में आते हैं हमने देखा है कि सुदंत लटका हुए चुमक सधियोगी एक निश्चे देशा में विराव में आता है जो कुत्तर दर्चेन होती है कौनसी देशा होती है उत्तर दर्चेन जहां आप यह बयोग कर रहे हैं वहां फृता उपते चुम्मक को सब्सक्राइब करता है। सभी चुम्मक के दो दोग होते हैं, चाहे उनका आकार कैसा भी हो, सामानने ता चुम्मकों पर उत्तर एन और दच्चन एस द्वर्मों को अंकित किया जाता है। चुम्मक का यागुर हमारी लिए अतिन्त उपयोगी होगा। सताब्दियों तब यात्री चुम्मक के इस गुड का उपयोग दिसानिदारण के लिए करते थे। यह कहा जाता है कि प्राचीन काल में यात्री एक प्राक्तिक चुम्मक अपने साथ दे जाते थे। जिसे धागे से लटका कर दिसानिदारण करते थे। ततबश्चा चुमकों के इस गुड पर आधारित एक युगती विप्सित हुई है यह कपास जिक सूचक के नाम से जानी जाती है। कपास सामन का काच के ड़कन वाली एक चोटी डिब्बी होती है। एक चुमकी सूची डिब्बी के अंदर एक दुरी पर लगी होती है। जो सुतंता पुर्वा घूमती है। कपास में एक डैल भी होता हैं जिस पर दिसाएं अंकित होती है। कपास को वो इस इस्थाम पर रखते हैं जहां हमें दिसार निर्दारण करना होता है। इसकी सुई बिरावस्था में उत्तर दच्छन दिशा को निर्दीशित करती है। कपास को तब तक घुमाते हैं जब तक कि डायल पर अंकित उत्तर दच्छन किचिन सुई के दोनों सिरों पर ना आ जाए। चुमकी सुई के उत्तर ही धुरों की पहचान के लिए सामनता इससे देन रख से प्रेंट किया जाता है। यह है आपका कपास करें। अब देखते हैं अपना चुमक स्वम बनाईए। चुमक बनाने की अन्यक विधियान आए हम सल्दम विधि सीखें। लोहे का एक आयता का टुकडा लीजे। इसे मेच पर रखिए। अब एक छड़ चुमक लीजे। इसका कोई एक दुरुब लोहे की छड़ केक सिरे पर रखिए। चुमक को बिना हटाए। इसे लोहे की छड़ के दूसरे सिरे पर ले जाए। छुम्मक को उठाईे, तथा उसी दुरुप को पुपड़े के लोहे की टुपड़े के पचे पारम्बिक चिप से पर वार शीर वार बाल होटे और ले जाए इसका का च्रड़े हुआ है जोए कि चड़ चुम्मक बन गई है इसके लिए कोई पिन अत्वा लोग का बुरादर इसके समीख प्लाईए यदि है चुम्मक नहीं बनाए तो इस पर क्रिया को कुछ दे तक और जारी रखे दियान रखिए कि चुम्मक का उदरो तथा इसे लोग की चड़ पर रगणने की कि दिशा बदलनी नहीं चाहिए आप लोही की कील सुई अत्वा बिलेट आदी को भी इसी पकार चुम्मक बना सकते हैं अब आप जान गए हैं कि चुम्मक कैसे बनाया जाता है क्रिया क्लाव 6 छड़ चुम्मक के उपयोग से लोही की सुई को चुमकित कीजे अब इसे किस पानी से बारे प्याले अत्वा टम में तेराई है यह सुनेश्चेत कीजे कि सुई पानी को नाचुए अब आपकी कपास कार करने के लिए त्यार है तैरि ती कोंग ठीड़ अलगी सुई की दिशा नोट कीजे सुई लगी कों इस चुस आ समें गुमाईये जब बिना गुमाई को तैरने लगे तो सुई की दिशा पो नहां नोफ कीजे किना कोocy का गंता बंद होने पर सुई सदेयो एकदिसा में दर्स आई जाती है चुमक के चुमकों के बीच आकर्षण तथा पिती कर्षण आईए चुमकों से एक अन्न रोचक खेल खेले दो छोटे छोटी खिलोना कारें लीजिए तथा उन पर A एवं B अनकित कीजिए पिते कार के उपर लंबाई के विपरी दिसा में रखिए इस तरह अब दोनों कारों को एक दूसरे समीब लाईए आप क्या देखते हैं क्या कारें अपने इस्थान पर रहती हैं क्या कार एक दूसरे से दूर जाती हैं क्या कारें एक दूसरे की और चलकर टकराती हैं अब खिलोना कारों को एक दूसरे के समीब इस फिकार रखिए कि कार A का पश्च भाग कार B के अग्वाग के संभू करें क्या ये पहले की तरह चलती हैं जिसे दिसा में आप कारें चलती हैं उसे नोट कीजिए अब कार A को कार B के पीछे रखिए तत्म पिते की स्थिती में उनके चलने की दिसा नोट कीजिए अब कार B का पश्च भाग कार A के पश्च भाग की ओर रखकर इस करिया कलाब को दोई या दो राएं परसपर आकर्षण या पिती कर्षण इतनी कहाने आपकी इसलिए बताएगी कि आकर्षण और पिती कर्षण आप लोग जान सके चुमक का यह गुड़ एक चुमक को लटका गुड़ एक दूसरे चुमक की उत्तरी तथा दच्च्टी दुर्ब को एके करके इसके समीब लाकर और भी देखा जा सकता है उची ए रतामिया या मोff क को गरम किया जाए तो आहत्वडे से पीटा जाए या मुचाए से गरा जाए तो यह हैं अपने गॉBro ख़ो देता है जुma जादी चु związ चुम्मक का उचत रख रखाव ना हो तब भी समय के साथ चिहएर हो जाता है छड़ चुम्मक को सुरक्चत रखने के लिए उसके जोड़ों के आसमा दुर्वों को पास पास रखा जाना चाहिए। इन चुम्मकों को लखडी के टुकड़े से पेथख करके इनके सिरों पर नरम लोहे के दो टुकड़े दगाने चाहिए। नाल चुम्मक का बंदारन करने के लिए इसके दुर्वों की संपर्क में लोहे का एक टुकड़ा रखना चाहिए। अपने चुम्मक को कैसेट, मुबाइल टलीविजन, म्यूजिक सिस्टम, सीडी तथा कंप्यूटर से दूर रखें। तो यह थी पूरी आपकी कहान है। इस जान लिए, मैगनेटाइट एक प्राक्तिक सूचक है। चुम्मक लोगा, निकेल, कोबाइल, जैसे कुछ पदारतों को आकरसित करता है। ऐसी पदारतों को चुम्किये पदारत कहते हैं। जो पदारत चुमक से आकरसित नहीं होते हैं, पे अनुच्वों में किया कहलाती ह एक चुम्मक के दो दर्म होती हैं उत्तरी दर्म और दच्छडी दर्म सुतंता पुर्वक लटकाने पर चुम्मक सधे उत्तर दच्छड दिशा में आकर रुपता है दो चुम्मकों के आस्मान दर्म एक दूसरे को आकरसित करती है जब कि समान दर्मों में परस्पर पित्ती क परसंड होता है समझ में आगे मुझे खुछ समझ में नहीं आता है कि मैं आप लोगों को समझाओं करें कि यह बहुत थी सरसब्सक्दम में लिखी अभी बता रहा हूं एक दुबार पढ़ों कि आराम से समझ में आ जाए ऐसा कोई भी टम्स नहीं है इसमें आपको समझ में न निकल वा लिए जोगी आपको अच्छा लगी है एक दू बार आपको पढ़ लेना है बस जिससे आपका वेस्ट केलियर हो जाए और कोई जरूरत नहीं है जाए आराम से एक दू बार पढ़ लिए बस ते था हमारा ते रहेवा चक्टर आंगे हम बात करेंगे 14 वी चक्टर में जल के बारे में तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCRT कच्छा चटवी की विज्ञान के बारे में साइंस के बारे में तो अभी तक हम लोग 13 चक्टर इसमें खतम कर चुके हैं इसमें बात करेंगे आई जल के बारे में किसके जल के बारे में मैं आप लोगों से बार ब सब्देसा है जो समझें कियोंकि सभी सब्सप्राइब कि जो आप एक दो वार अगर पढ़ेंगे मुझे भरोसाइगी आपको समझ में आजाएगा आँ तो इतना दिमार पर जोर मदा लिये एक दो वार देखिए आँ रहां से समझ में आजाएगा जल्म मालेजी किसी कारण बस आपके परिबार को एक सबताय तक इती दिन एक बाल्टी जल्ब मिलता है कल्पना कीजे तब क्या होगा क्या आप खाना पकारना, कपड़े दोना, वर्तन साफ करना और इश्नान करना जैसे कार कर पाएंगे इसके अत्रिक अन कौन कौन से करिया कलाब हैं जिनने आप नहीं कर पाएंगे यदि आप काफी लंबे समय तक हमें आसानी से जल प्राप्त नहीं होगा तो क्या होगा पीने के अत्रिक ऐसे बहुत से करिया कलाब हैं जिनके लिए हमें जल का पयोग करते हैं क्या आपको यह अनुवान है कि हम एक दिन में जल की लगवब कितनी मात्रा का उपयोग करते हैं। हम कितने जल का उपयोग करते हैं। देखते हैं। किती दिन के उन सभी क्रियाक लगवब के सूची बनाई है। जिन में आप जल का उपयोग करते हैं। सायनी 14.1 में कुछ क्रिया कलाकों की सूची दी गई है इसी पिकार की सायनी अने अपनी नोट रूप में बनाई है अप पूरे दिन में आप अपने फरीवार के सदस्वारा पितिक क्रिया कलाब में प्योक्त जल्की मात्रा मापी है आप मापन के लिए मग, गिलास, वाल्टी या फिर किसी अन्य वरतन का उपयोग कर सकते हैं इक क्रिया अपने के लिए जैसे पीने के लिए पाने का यूज करते हैं बोर्स के लिए नहाने के लिए वरतन साफ करने के लिए कपड़े दोने के लिए सोचाले में, फर्स साफ करने में, कोई अंक के लिए, परिवार में एक दिन में उपयोग हुए जलकी कुल मातरा, अब अपने अपने परिवार के साब से आप लोग कितना यूज करते हैं यहां भार के नहीं के लिए, ठीए, हम लोगों को ये ये सभी नहीं करना है, ये क्रिय यह अकला मतलब योगी साइडी भरने की जरू है, हमें नहीं है, हमें समझना है उनंक्षप्टों को, जिसमें छिपे हुएं, इस पूरी कहानी में छिपे हुए northernmost você इस पूरी कहानी हमारे लिए नहीं है, हमारे लिए जरूरी है उन्सी गजारव बूस्त जो हमें जरूरी है, जिनके बारे में हमें जानना जरूरी है अब आप यह जान गए होंगी कि पिती दिन आपके परिवार में लगवा कितने जल का उपयोग होता है क्या आप अपनी सच्छा के लिए के लिए एक दिन में उपयोग किये जाने वाले पानी की मात्रा का अनमान लगा सकते हैं इस जानकारी का उपयोग करकी यह करना कीजिए यह आपके परिवार को एक बर्स में कितने जलकी आवस्तक्ता होती है अब जलकी इस मात्रा को अपने परिवार की सदस्तों की संख्या से विवाजित कीजिए यह आपके परिवार की सदस्त की एक परस की जलकी आवस्तक्ता का ग्यान कराईगा पता लगाईए कि आपके सहर या सहर में गाउं या सहर में कितने लोग रहते हैं अब आपको यह बोध हो जाएगा कि आपके सहर अतवा गाउं के लिए एक बास में कितने जल्गी आवस्कता होती आपने ऐसे बहुत से क्रिया कलापों की सूची बनाई जिनमें आप जल्गा उपयोग करते हैं क्या आप सोचते हैं कि हमारे जल्गी आवस्कता इसी बिकार की क्रिया कलापों तक ही सीमत है हम ग्यमू चावल ढालें सबजियां तथा अन बहुसती खाने की बस्तूओं का पिती दिन उपयोग करते हैं हम जानते हैं कि कुछ रेसे जिनका उपयोग हम कपड़ा बनाने में करते हैं पौधे से ही प्राप्त होते हैं क्या इन इन्हें उगाने के लिए जल्गी आवस्कता नहीं होती हैं क्या आप जल्गी कुछ और उपयोग सोचते हैं हमारे उपयोग की लगवक सभी बस्तूओं के उत्पादन में जल का उपयोग की अज़त है इसलिए जल का उपयोग के वल्दैनिक कारियां के लिए हैं नहीं वरन बहुत सी बस्तूओं के उत्पादन के लिए भी होता है हम जल कहां से प्राप्त करते हैं अपने उपयोग के लिए आप जल कहां से प्राप्त करते हैं आप मैंसे कुछ कहेंगे कि हम नदियां, जल्मों, तालावों, कुवों, अतवा हैट पंपों से जल प्राप्त करते हैं कुछ अन्न कह सकते हैं कि हम जल टॉंटियों से प्राप्त करते हैं क्या आपने कभी सोचा है कि टॉंटियों से जल कहां से आता है, टॉंटियों में जल कहां से आता है, टॉंटियों के द्वारा जल हम प्राप्त करते हैं, वह जल भी किसी जील नदी या फिर कुए से प्राप्त किया जाता है, जिसकी आप उर्थी फिर पाइपों के नेटवर् हमें से पितिएग अपने घर में जलब राप्त करने का डंग भेन वो सकता है अता हम सब के जलब के एक ही सरोथ हैं जैसे तालाबों पर जीलो या कुए हं हमने अपनी चर्चा में कुछ जलब सरोथों का उलेक किया है इन तालाबों नदियों जीलों को बहनने के लिए जल कहां से आता है महासागरों से पित्वी के अधिकतर भाग को घरे गिरा रखा है महासागर है पित्वी के अधिकतर भाग को महासागरों ने गिरा है क्या आप चानते हैं कि पित्वी का दोबटे तीन भाग याद रखिए कितना दोगटे तीन भाग जल से गिरा हुए इस जल का अधिकांच बाग समुद्रों और महासागरों में है समुद्रों महासागरों के जल में बहुत से लबड गोले होते हैं जिसे हम लोग जल जिसे जल खारा होता है इसलिए यह पीने के लिए अनुपयोग थे तथा अनगरेलू, किरसी और द्योगन की आवसकता की पूरती के लिए भी उचित नहीं है कदाचित आपने एर्टी कॉलरेज द्वारां 1798 में लिकी गई कभीता राइम ओब दा एंसियंट मेरीनल की पंक्तियां सुनी होंगी हर जगे जल ही जल पीने के लिए कोई मून नहीं यह कभी ने महासागर में बटके किसी जहाज के नाविक की करना करून गाता का उलिक किया प्रिभी महासागर हमारी उपयोग के लिए जल पूर्ती में एक मत आवस्यक भून का निवाते हैं क्या आपको यह आश्यजनक लगता है कि आखिरकार जो हम जल उपयोग करते हैं वह अथारा नहीं होता है हमें से बहुत से लोग महासागरों से बहुत अधिक दूर दूरी पर रहते हैं क्या इन इस्थानों की जल आपूर्ती भी महासागरों पर ही निर्वय करती है महासागर का जल उन तालावों, जीलों, नदियों तथा कुगों से कैसे पहुंचता है जो हमें जल्ग की आपूर्ती करते हैं ऐसा क्यों है कि इन सरोतों का जल्ग किसी भी पकार से खारा नहीं होता है इसे समझने के लिए हम चल्चक के विशाय में जानना आवसके हैं जल्चक, जल्ग के बिलुप्त होने की एकती है आपने कितनी बार यह देखाएगी फर्स पर फैला जल्गुद समय पात सूख जाता है यह जल्ग बिलुप्त होता कि तीद होता है इसे पकार गीले कपड़ों के सूखते समय भी जल बिलुप्त हो जाता है वर्सा के परश्चाद गीली सड़कों चटों तथा अन्निस्तानों से भी जल विलुप्त हो जाता है यह जल कहां जाता है अकित। क्या आपने एक दिया 5 का क्रिया कलाब 6 याद है जिसमें हमने उस जल को गरब किया था जिसमें नमक को दाब गया था हमने क्या पाया था कि जल वास्तित हो गया था तथा नमक से रह गया था इस क्रिया कलाब से हमें यह बोद होता है कि गरम करने पर जल जल वास्तित में परि बनी जलवास वायू का एक भाग बन जाती है जिसे फ्रयाद देखा नहीं जा सकता हमने यह भी जान पाया था कि जल को गैसी अवस्था में परिवर्तित करने के लिए उसे गर्म करना अनिवार तदा भी हमने यह देखा है कि खेतों सडकों छतों तथा अन जमीनी छेतरों से वी जन जल वास वा हमने विन परिवर्तित होता रहता है अध्याय पांच में हमने यह वी दिक किया है कि माहासागरों का खारा जल जो गैरे गड़ों में चूट जाता है वास्पन के परविडाम सरू्ड नमक के ड Kag were के रूम एककतित हो जाता है वास्पन के लिए उस्था क कुछ कहां से प्राप्त होती है आईए इसका भी पता लगाते हैं क्रिया कलाब दो, दो एक जैसी पिलेट लिए एक पिलेट को सूर के फिरकास में रख दूसरी को छाया वाले इस्थान पर रखी अब इन दौनों पिलेट में बरापर मात्रा में जल भरिए जल को मापने के लिए आप किसी बोतल के रखकन का उपयोग करते हैं ध्यान रखिए कि जल इधर उधर ना चल की पितेक 15 मिनिट पश्चा दोनों पिलोटों का पेपच्छन कीजिए क्या जल बिलुप्त होता पितीत होता है किस पिलेट का जल पहले बिलुप्त होता है जल के वास्पन के लिए इस उज्जा का सुरूत क्या है दिन के समय सूर की केड़ने महासागरों नदियों जीनों तथा तालावों से भरे जल पर पढ़ती खेत तथा अनलग भूमी चेत भी सूर की केड़नों को गहन करते है इसके फलस्व रूप इन सभी का जल निरंतर बास्प में परिवर्तित होता रहता है तदा भी जल में खोले लवट सेज़ रह जाते है और जल बास्प के रूप में उड़ जाता है क्रिया कलाब दो में हमने यह देखा कि छाया वाले स्थान पर रखी उड़ बिलिट से भी जल बलुप्त होता है यक पीस में अधिक समय लगता है क्या सूर के पिकास की उस्मा यहां भी पहुंच जाती है हाँ ऐसा इसलिए होता है क्यांकि दिन के समय हमारी चारों और की बायू भी गरम हो जाती है गरम बायू छाया में रखे जल को वास्पित करने के लिए उस्मा के दान कती है इस पिकार जल के सभी खुले पिष्टों से वास्पन की क्रिया होती है इसके फल सवरूफ वास्प में जल वास्प नेरंदर मिलती रहती है तदा फिस जल का वास्पन एक धीमी पिक्रिया है यही कारण है कि जल से भरी किसी वाल्टी से जल की इस चती को हम बहुत कम देख पाते है सूर के पिकास में वास्पन तेजी से होता है जल को किसी वर्णर पर गरम करने पर वास्पन और अधिक तेजी से पता है क्या जलवास्प के वायू में अंत्रित होने का अन्न कोई पिकरम है पौधों द्वारा जल की छती आपने अध्याय साथ में पढ़ा है कि सभी पौधों को बिद्धी के लिए जल की आवसकता होती है पौधे इस जल की कुछ मात्रा का अप्यूँ अपना भोजन बनाने में करते हैं तथा कुछ मात्रा को अपने बिविन भागों में सुरक्षित रखते हैं पोधेश जल का सेस भाग वास्पोत सर्जन पिक्रम द्वारा जल वास्पी रूम में बायू में मुप्त कर देती है। क्या आपको अध्यासाद का हुए क्रिय अकलाब चार याद जिसमें आपने पत्तियों द्वारा जल की वास्पोत सर्जन का पिक्षण किया था। वाईव में जल, वास्पन, दुतसंग्नन की पिक्रमों द्वारां तिरवेश करता है क्या है जल सदा के लिए लुप्त हो जाता है नहीं, यह हमें पुनाप राफ्त होता है जैसा कि हम देखेंगे आपने बादल के से बनते हैं आके लिए किरिया किलाफ तीन में देखते हैं जल से यादा वरा गिलास लीजे गिलास को बाहर से सूखे कपड़े से पहुंचीए गिल में कुछ वरफ डालिए एक या दो मिनिट तक फितीक्चा कीजे गिलास के बाहरी पेश्ट में होने वाले परीवर्दनों का पेक्चन कीजे क्या करना है पेक्चन गिलास की बाहरी सतर पर जल की बूने कहां से आती है वरफ तक जल से बरी गिलास की बाहरी सतर वाहर की हवा को ठंडा कर देती है और जलवात गिलास की सेटरफल संगनित हो जाते हैं संगनन के स्पेक्टरम को हमने अध्याय आज की क्रिया गिलास सेगन में देखा था यह इस तरह जल को पिद्वी के प्वेश्ट पर पुनाहा वापस लाने में संगनन प्रेक्टरम की एक महत्पूंड हुन क्या है यह कैसे होता है जैसे जैसे हम बित्वी के फेश्ट से उपर जाते हैं ताब कम उत्तर हो जाता है जैसे जैसे बाई उपर उठती जाती है ठंडी होती जाती है परयापत उचाई पर बाई उतनी ठंडी हो जाती है कि इसमें पस्ति जलवास संधिनित होकर चोटी चोटी जलकी बूने जिनने हम लोग जलकडिका कहते हैं में बरिवर्दित हो जाती है यही चोटी जलकडिका हैं जो बायों में तेरती रहती हैं हमें बादलों के रूम में दिखाई देती हैं इसे बकार बनी हुई वह सी जलकडिका हैं आपस में मिलकर एक बड़े आम पुना महार सागरों की वर्शत ना हिम के रूम में पित्वी के विभिन भावो में आये जल कस्त क्या होता है प्रया समस्त भूब प्रिष्ट महासागरों के तल से उचे वर्षा दता हिम के रूम में भूमी पर गरा अधिकास जल अंतता महासागरों में बापस चला जाता है यह विविन डंगों से होता है परवतों पर हिम पगल जल बन जाती है और यह जल पहाडों से जहर्णों तथा नदियों के रूम में नीचे गरता है कुछ जल जो बास बरसा के रूम में भूमी पर गरता है वह भी नदियों और जहर्णों के रूम में बदल जाता है है अधिकास नदियां फूमी ब्रक्गनबी दूरी और किसी समुध्य या पिर महा सागर में गिर जाती है तद्र पी कुछी सम नदियों का जल जीलों में भी वहे जाता भूरस जल की जल भी जीलों तथा तालावां कोुग देता है वर्सा के जल का कुछ भाग भूमी द्वार बापस बायू में चला जाता है। सेख जल दीरे दीरे भूमें के नीचे सरिस्तार रहता है। इस जल का अधिकांस बाहत हमें भॉम जल की रूम में उपलफ्द होता है। कुवों का भरन भॉम जल से ही होता है। इसी पिकार कुछ जीलों के जलकुआ, सिरोध भी, भौमजली होता है। हेट पंप या नलकूब में से खींचा गया जल भौमजल से ही आता है। जिन छेत्रों में अधिक हेट पंप या नलकूब उपयोग होते हैं, वहाँ पर भौमजल प्राप्त करने के लिए हमें गहरी खुदाई की आवसक्ता होती है। अत्ता अत्ती उपयोग के कारण भौमजल के इस्तर की ये अच्छती जिन्दा का बेसे भी बनी हुई है। पहली एक जिन्दा को आपस में बाढ़ना चाहती है। उन च्छत्रों में जहां भौमी पर वनस्पती बहुत कम हैं या बिल्कुल ही नहीं है। वहां वर्षा का जल सीख बह जाता है। बहुत से छेत्य से भी हैं जहां पर अधिकात जमी कंकीट से धकी होती है। ऐसी भौमी जल का निस्तरिशाव बहुत कम होता है। जिसे अधिता बहुत जल की उपलगता त्रभावित हो जाती है। वर्षा का बहुता जल अपने साथ मेंता की उपरी फेश्ट वो भी बहा ली जाता है। अब हम जानते हैं कि भौमी की सतय पर वर्षा रूपी जल ओलो तथा एम के रूप में महासागरों में वापस पहुंचता है। इस पेकार जल प्धाखबी की उपरी सतय से जलबात के रूप में वाईव में जाता है। वर्सा ओलों तथा हिम के रूम में बापस लॉटता है लेकि वर्सा हो रही है यह आपका बाद रूम के रूम में बन रहा है यह आपका बिल्कुल जल्चक देख सकते हैं आपके यह उपर की और जाते हुए बापस के रूम है और यह गिलते हुए अन्त में बापस महासागरों में लोट जाता है जलके इस पिकार के चकरन करने को जलचट के लिए समोद्र तथा भूमी के बीच यह जलचक एक नेयनतर पिक्रमे यह भूमी की जलकी आपूर्टी बनाए रखता है बात करते हैं यदि भारी जल भारी वर्सा हो तो क्या होगा वर्सा के समय और दी तथा मात्रा विभिन इस्थानों पर भिन भिन होता है संसार की कुछ भागों में पूरे वर्स वर्सा होती रहती है जहां कि ऐसे इस्थान भी हैं जहां पर वर्षा कुछी दिनों के लिए होती है हमारे देश में अधिकांस वर्षा मानसून के मौसम में होती है विसेश्टा गर्मी के दिनों के बाद वर्षा हमें राहत पिदान करती है बहुत सी फसलों का बोया जाना मानसून के आने पर निर्वर करता है पर तु अत्यदिक बरसा से बहुत सी समस्याओं उत्पन्न होती है भारी बरसा से नदियों के नदियों जीलों तपन तालावों का जल इस तर बढ़ जाता है ऐसे होने पर जल एक बड़े छेत में फ्यलकर बाड का कारण बन जाता है या खेतों बनों और गाउं और सहरों को जल मगन कर सकता है हमारे देश में बाड से फसलें, पाल्दू जानवर, संपदा तथा मारो जीवन की बाड चति होती है बाड की समय जल में रहने वाले जीव या किसी बाड की समय जल में रहने वाले जीव भी बह जाते हैं प्रयाब जल बाड का जल उतरता है तो ये जल सरम जीव थल भाग में फसकर मर जाते हैं वर्सा मूमी पर रहने वाले जीवां को भी प्रभावित करती हैं यदि कापी समय तक बरसा ना हो तो क्या होगा? क्या आप कलपना कर सकते हैं कि यदि किसी चेत में एक बरस या उससे भी अधिक समय तक बरसा ना हो तो क्या होगा? वास्पनिरूम। अजर्णदवारा मिल्दा से लगातार जल्की चती होती होती है क्योंकि यह वरसा द्वारा वापस नहीं लाये जा रहा है इसलिए मिल्दा सूख जाती है वो श्छित के तालावों औकुआं में जल्का इस्तर गिर जाता है और उनमें से कुछ सूख भी बह जाते हैं बॉम जलका की भी कमी हो जाती है इससे सूखा पढ़ जाता है वहां सूखी की इस्तिति में खाद्यान और चाराफ्त करना दोल्डव हो जाता है कदाचित आपने हमारे देश में या संसार की कुछ भावों में बड़े सूखे खेवारे में सुना होगा क्या आपको जानकारी है कि इन चित्रों में रहने वाले लोगों को किन-किन कट्णाईयों का सामना करना पड़ता है मैंने बोला था ना कि अगर आप ग्रामीर चित्रे से भलाओं करते हैं तो आपको बहतर समझ में आ रही होंगे चेक्ट क्योंकि आप लोगों ने इस कट्णाईयों को देखा ओगा और सामना भी किया हो इन परिस्तितियों में पसुओं और बनसूतियों क्या होता है अपने माता पेता पढ़ोसियों से चरक्रा करके अतबह समाचार पत्रों वा मैग जीन में बढ़ कर उसके बारे में पता लगाने का प्रयास करें अंब बात करते हम जल को कैस जल्व महासागरों में हैं, जिसे सीधे अपयोग में नहीं लाया जा सकता हैं, जब भामγलक का अंत्य देक गिर जाता हैं, तgebaut भाम dikk pose जल्वग ». बहुससे नगरों में जल बनने के लिए लंबी कतारों का देखना ये साधादन द्रस हो चुका है, खाने की वस्तों के उत्पादन और वुद्दोगों में भी जल की अधिकारिक मात्रा का फियोग हो रहा है, इनी कारणों से संसार की बहुससे भागों में जल की कमी हो गई है इसलिए यह आवर्सक है कि जल का विवेक पूर वो पयोग किया जाए हम सावधानी बरते हैं जिससे जल वेथ ना हो अब बात करते हैं बर्सा की जल का संग्रण वर्सा की जल को एकत्तित करना उसका भनारन करके बाद में पयोग करना जल की उपलबजता में बिद्धी करने का एक उपाया इस उपाया द्वारा वर्सा का जल एकत्तित करने को वर्सा जल संग्रण का मूल मंत्या है कि जल जहां गिरे वहीं एकत्तित की है वर्सा के उस जल का क्या होता है जो ऐसे छित्रों में गिरता है जहां अधिकान शेत्रों में कंकीट की सड़कें और मकान होती या नालियों बैह जाता है क्या ऐसा नहीं है कि इस पेकार वर्साजल का कुछ भाग बैकर नदियों या प्रिजीलों तक पहुंच जाता है जो कि बहुत दूर पर हो सकते हैं क्योंकि यह जल हमारे चारों और यहां दो तक्नीकों कौलिक किया गया है चट के उपर वर्साजल संगरण इस पेडाली में भावनों की चट पर 31 वर्सा की जल को वन्डारण टेंक में पाइपों द्वारां पहचाए जाता है इस चट जल में चट पर उपस्तित मिट्टी कर्ण हो सकते हैं इस तरह हैं जिन्हें उप्यों करने से पहले नियंदित करना आवसिक होता है इस जल को वंडारे टेंक में इक्रतित करने के इस्थान पर सीधी पाइपों द्वारां जमीन में बने किसी गड़्टे तक ले जा जा सकता है जहां से मिट्टी में देशा हो द्वारां भॉम जल की पूरहाप पूर्ती करेगा एक दूसरा विकल्प है कि सड़कों के किनारे बनी नाली हो द्वारां 31 बर्सा कर जल भूमे में सीधे पहुंचने दिया जाए आप लोगों को सलाय भी दी जाती है कि अपने च आपने गट्टी को दें इस तरह की और उसमें गिट्टी जो भी वह बढ़कर इस तरह की गट्टी बनाए जिसे बर्सा का पानी उनमें रूख सके और धर्दी में जा सके तो इस चेप्टर में हम लोगों ने दिखा है किया के बादलों की बारे में जाना है, संगरन की बारे में जाना है, सूखा की बारे में जाना है, वास्पन की बारे में जाना है, बाड की बारे में जाना है, ओला की बारे में जाना है, महासागरों की बारे में जाना है, वर्सा जज़ अंगरण के बारे में जाना है हिम के जलवास और जज़ याद रखी अगर आपने इस छेप्टर पड़ा है उसके बाद अगर आपको इन सब्दों में से किसी सब्द का परीभासा या परिवासित नहीं कर पा रहे हैं तो आपने चेप्टर सही से नहीं पढ़ा है, दुबारा पढ़िए, क्योंकि इसमें आराम से आप लोग अगर एक बात ध्यान से पढ़ते हैं, तो समझ में आते रहें, यह आपका सारंत दी आगया है इस चेप्टर का, जल जीवन के लिए आवस्यपन, वायू में वास्पन और वास्पन से जलवास मिलती रहती हैं, जलवास बायू में संगनित होकर छोटी छोटी जल की भूने मनाती है, जो बादल जैसी दिखाई देती हैं, बहुत सी छोटी जल की भूने परसपर मिलकर वर्सा, हिम, अतवा ओले की रूम में गिलती हैं, वर्सा, ओले तथा हिम, नदियों जीनों तालावों कुओं तथा मिट्टी में जल की पुना पूर्थी करते हैं महासागरों तथा जलिये भागों के बीज जल के चक्रन को जल्चक कहते हैं अत्यतिक बर्सा से बाढ़ाती है जबकि लंबी समय तक बर्सा ना हो होने से सूखा पड़ सकता है पित्वी पर उप्यों करने यह बुजल की मात्रा सीमत है इसलिए बिवेक को उप्यों की आवसकता है यह आपके लिए अम्यास के लिए परश्यंस दिये गए है लगा लेना पीडियाप इसकी टेलीग्राम से डाउनलोड करने लेना रख लेना आपने त्वास एक आद बार उससे डेवी जन कर लेना बस आपका खत्म इसके बाद आपको जरूवत ही नहीं पड़े कि उसकी यह था हमारा चौदैवा चप्टर आगे हम बात करेंगी बंदरवे चप्टर हमारे चारों और वाई हूँ तो चलिए हम लोग बात कर रहे हैं NCEIT कक्छाचटवी की साइंस के बारे में विज्ञान के बारे में तो इसमें हम लोगोंने बात के लिए थे 14 चप्टर देख चुके हैं आज बात करेंगी पंदरवा चप्टर हमारे चारों वायू के याद रखी है फिरसे वही कहूंगा किसे कहानी की तरह सुनिए या फिर पढ़िए क्योंकि लाश्ट में जो Niscus निकलते हैं वो भी दिये गए हैं कुछ मत्मुर सब्दी भी दिये गए हैं जो आपके दयाय में परिवासित किये गए हैं कहानी के रोमें अगर वो सब्दों की परिवासा आपको समझ में नहीं तो फिर आप लोग एक बार दुबारा सुनिए इसे पढ़िए जिसे आपका कॉंसेप्ट मुझे भरूसा है कि क्लियर हो जाएगा क्योंकि इसमें इतना दिमाग लगाने की नाई ऐसा कोई सब्सक्राइब जो किसी को समझना आए हमारे चारों वो वायू आपने अध्याय नो में पर देखो सीखा है कि सभी जीवों को बायू की आवसित्ता होती है लेकिन क्या आपने कभी बायू को देखा है आपने कभी नहीं देखा हुआ लेकिन निश्चे थी बायू की उपस्तिती कई तरीकों से अनुभाव की हो भी इसे आप तब के पेश्ट आवाज करने लगती हैं वायू के बेनेक कारण ही आपकी पतंग का ओड़ना संबभ होता है क्या आपको अध्याए 3 का क्रिया क्या क्लाब तीन याद है अध्याय 5 का क्रिया क्लाब तीन याद है जिसने आप आपने रेत और गुरादे को निस्वाधन पावन द्वारा अलग किया था निस्वावन की पिक्रिया बैती हुई बायू में अधिक फ्रभावी होती है आपने ध्यान दिया होगा कि तूफानों के समय बायू बहुत तेज गती से चलती है कभी-कभी यह तो यह पेड़ों को भी उखार देती है तो थना छतों के उपर उपरी ह के लाव में हम लोग जानते हैं दिये गए निदेशों के नुपसार हम अपनी एक फिरिकी बनाते हैं फिरिकी की डंडी को पढ़िए उसे खोले चेत देशाओं में रखिए इससे थोड़ा थोड़ा आंगे पीछे की कीजिए देखिए क्या होता है क्या फिरिकी घूंगती है फिरिकी को कौन घूमाता है क्या इसे बायू नहीं घूमा रही है क्या आपने वात्सूप चट को घूंगते हुए देखा है यह उस दिसा को में रुख जाता है जिसमें कि इस इस थान पर बायू चल रही है यह आपका वात्सूप चट क्या बायू हमारे चारों और हर ज दो काज की एक खुली हुई खाली बोतल लीजिए क्या यह बास्ता में विलकुल खाली है या इसके अंदर कुछ है अब इसे उल्टा कीजिए क्या अब इसके अंदर कुछ है अब बोतल से खुले मुख को पानी से भर भरी हुई बाल्टी में चित्र पंद्रह चार की तरह इस तरह अनुसार डोबने बोतल को ध्यान से देखिए क्या पानी बोतल के अंदर फिरवेश करता है अब बोतल को थोड़ा सा तिरशा कीजिए क्या आप पानी बोतल में फिरवेश करता है क्या आप बोतल में से कुछ या बुद बुद आहट सुनाई देती है, क्या आप अन्मान लगा सकते हैं कि बोतल के अंदर क्या था, आप सही है या बायू है, जो कि बोतल में उपस्तित थी, बोतल पूरी तरह से किसी भी पिकार से खाली नहीं थी, वास्ताव में इसे ओलेट ने परवी या पूरी तरह स इस्तिती में होती है, पानी बोतल में पिरवेश नहीं करता है, क्योंकि बायू के निकलने के लिए कोई जगय नहीं होती है, जब बोतल को तिरच्छा करते हैं तो बायू वोलवला के रों में आती है, और बायू की निकलने से खाली ही हुए, भाग में पानी भर जाता है, हम इसके आरपार्ट देख सकते हैं, यह पार्ट दर्सी होती है, हमारी पितवी वायू की एक पतली फरत से घिरीवी है, इस परत का विश्थाज पितवी की सतर से कई किलो मीटर उपर तक है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, वायू मंडल, क्या कहते हैं, वायू मंडल, परवत रोही अपने साथ ओक्सीजन का सिलंडर ले जाते हैं जैसे जैसे हम बायू वंडर में पिदवी कितल से ओपर की हो जाते हैं बायू गिरल होती जाती है क्या आप विचार कर सकते हैं कि परवत रोही उंचे परवतों पर चड़ते समय ऑक्सीजन का सिलिंडर आपने साथ क्यों ले जाते हैं ति बायू किस से बनती है 28 दागदी तक लोग सोचते थी कि बायू के बल एक ही पदारत है प्रयोगों से यह सिद्धुगा है कि बायू बास्तों में ऐसा नहीं है कि इसलिद्ध के मिसरण का है करके कि मुख के उपेवर्यन के बारे में हम लोग पता लगाते है प्रका कि में हमने पड़ा है कि बांख कि जलवास्त के रूम के हमने ऐसा ना सिसम्पर्ण आती है तो इसमें उपस्ते जलवास्प ठंडी होकर संग्रित हो जाती है तथा जलकी बुने ठंडे फ्रिष्ट पर दिखाई दीती है पर किती में चल चक के लिए वायू में जलवास्प का उपस्तित होना अनीवार है ओक्सीजन वायू का दूसरा गटक है ओक्सीजन क्रिया कि लाव तीन अपने सिठ्चक की उपस्तिती में एक लंबाई समानलंबाई की दो मुम्बत्तियों की मेच पर लगाएं उने जला दें इनमें से एक मुम्बत्ती पर काँच का एक गिलास उल्टाद करके रख दें दोनों मौंबतियों को ध्यान से देखें, क्या दोनों मौंबतियां लगातार जलती रहती है या फिर बुझ जाती है आप देखेंगे कि जो मौंबति गिलास से डखी थी, वह कुछ देर बाद बुझ जाती है जबकि दूसरी मुंबत्ती जलती रहती है इसका क्या कारण हो सकते हैं ऐसा पतीत होता है कि गिलास से डखी मुंबत्ती इसलिए बुझ जाती है क्योंकि वायू का हुए गटक जो मुंबत्ती के जलने में साहाइक है वह सीमित और मॉवबती जलने से कुछ देर बाद वह समाप्त हो जाता है जबकि दूसरी मॉवबती ती को लगातार वायू मिлисьती रहती है वायू का होय गटक जो जलने में सहाइक होता है वह ऑक्सिजन कहलाता है फिर बात करते हैं नाईटरोजन मुहम्मत्ती के बुजने के बाद भी क्या आपने यह दिखा है कि वायू का एक बड़ा भाग अब भी गिलास में सेस रह जाते है यह सूचित करता है कि वायू के कुछ अब अब जलने में सहायक नहीं होते हैं वायू का एक बड़ा भाब जो मुम्मध्दी के जलने में उपयोग नहीं होता है उसे हम लोग नाइट्रोजन कहते थे देख लीजे आप लोग लिए कि किस कहानी एक कहानी रूप का रूप देकर किस तरह सब्दों को समझाए गया बात करते हैं हम लोग कारवन डायोकसाइड के बारे में एक बंद कमरे में जब कोई पदार जल रहा होता है तो सायद आपने घोटन महसूस की होई यह गोटन कमरे में कारवन डायोकसाइड की अधिक मातरा इकतित होने के कारण होई जो लगातार किसी वस्तू के जलने के को नहीं जलाना चाहिए क्योंकि इससे वायूपी दूसर होता है अब बात करते हैं धूल यादर दुवा इंदन तथा पदातों के जलने से धूआ भी उत्पन होता है धूए में कुछ गैस एवं सूच धूल कर होते हैं जो फुरेया हानीकारक होते हैं इस कारण आप कारखान ह çek topic दुवरों में लमबी चिमनिया देखते हैं यह चिमनिया हानीकारक दुयें तथा गैस को हमारी नाक से तो दूल ले जाती हैं लेकिन आकास में बुरते हूँ पक्छियों के बिलकुर नजद्रीक ले जाती हैं वायू में धूल के कडश सधियों उपस्क्तित रहते हैं जानते हैं कुछ के रियकलाग के चार की द्वारा, अपने बिद्ध्यालाए घर में दूप बाला एक कमरा खोजी है, सारे दर्बाजे तथा खिड़कियां बंद करनें, तथा परदे आधी डालका कमरे में पूरा अंधिरा करनें, जिस दिसा से सूर का प्रकास आ रहा है, उस और की दर्बाजे या पर खिड़की को बिल्कुल थोड़ा सा खोलें, जिससे सूर का प्रकास एक पतली सी जिहरी के द्वारा कमरे के अंदर आ सके, अंदर आती हुई सूर की क्रणों को सावधानी पूरवक देखें, इस तरह, वाई में दूल के कड़ों की उपस्तिती का स अंदर लेते हैं, धूल के कड़ों को सुसंक तंत में, जाने से रोखने के लिए हमारे नाप में, छोटे-छोटे बाल तथा सलेजमा उपस्तित होते हैं, क्या आपने उस पल को याद कर सकते हैं, जब आपके अभी भावक ने, आपको मुह से सांस लेने के कारण डाटा होगा, अगर आप मुह से सांस लेंगे, लेंगे, तो हानी कारव जो दूल के कड़ोंगे, आपके सरी में प्रवेश कर जाएंगे, भीड भरे चोरा ही पर आपने पुलिस कर्मी द्वारा मुखोटा पहन कर जाता है, नियंतर देखा हुए इस परेक्टि, इससे हम यह निसकर निकालते हैं, कि बायू में कुछ गैसे, जलवास, दूल के कड़ बिदमान होते हैं, वायू में मु अक्सीजन की मात्रा अधिक होती है, बास्तों में यहां दोनों मिलकर, ही बायू का 99% भाव बनाती हैं, से से 1% में कारवन, डाय ओक्साइड और कुछ अन्न गैस हों, एवं जलव होती हैं, ओक्सीजन यह आपका, यह आपका कारवन, डाय ओक्साइड, जलवास, एवं दू तथा मिट्टी में रहने वाले जीवों और पॉलों को ऑक्सिजन कैसे मिल पाती है, क्रिया कलाव पात द्वारन जानते हैं, किसी धात्तु या काच के बरतन में थोड़ा सा पानी लीजिए, इसको धीरे धीरे गरम करें, पानी के उबलने से, पहले सावधानी पूर्वक प आपके अंदर की सतय को देख लें, क्या आप छोटे छोटे बुलुले में इससे चुपके हुए देखते हैं, ये बुले पानी में गुली हुई बायू के कारण बनते हैं, जब आप पानी गरम करते हैं, तो गुली हुई बायू बुलुलों के रूम में बाहर आती है, आप पानी को यदि वार गरम करते हैं तो पानी वास्प में परिवतित हो जबता है और अंध्यता उबलने लगता है हमने अध्याय आठ और नौ में पड़ा है कि जीप पानी में रहते हैं विस्वसन के लिए पानी में गुली हुई ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं जो जीप गहरी आकला सिक्स द्यक्तिए मुझ एक बीकर याकांद के गिलास में सूखी मिट्टी का एक डेला लीजीए इसमें पानी डाले और लोगहं कीज़ें क्या होता है क्या आप मिट्टी से बुलबुली निकलते हुए देखती हैं ये बुलबुले संकेत करते हैं कि मिट्टी में भी आपकी वायू जाता है तो उसमें बिद्धमाग वायू विस्थाबित हो जाती है जो बुलबुलों के रूम में दिखाई देती हैं मिट्टी के अंदर पाये जाने बाले जीव तथा पौधों की जड़े सोसन के लिए इसी बायू का प्यूब करती हैं मिट्टी के जीव गहरी मिट्टी में बहुत सी मांद और तथा छिद बना लेते हैं इन चिद्धों द्वारा बायू को अंदर बाहर जाने का के लिए जग पानी वह जाता है, इस्तितिती में जमीन के अंदर रहने वाले जीवों को सांस लेने के लिए जमीन पर आना पड़ता है, क्या यही कारण है फिटकेंच हुए, केवल भारी वर्सा के समय पर धी जमीन से बाहर आता है, क्या आपने कभी यह सोचा है कि सारे जीवों द्वारा अक्सीजन का उपयोग करने के बाप चुद वायूम Надल की ऑक्सीजन समापत क्यों नहीं होती है वाइव मंदल में ऑक्सीजन को पितिश्थापित कौन करता है इसे भी देलेते हैं, वायूम अक्सीजन कैसे पितिश्थापित होती है अध्याय साथ में हमें विकास अंसलिएशन के बारे में पढ़ चुके हैं इस पिक्रिया में पौधी अपना भोजन स्वयम बनाते हैं इसके साथ ही ओक्सीजन उत्पन्न करते हैं पौधे सुसन में ओक्सीजन का उपयो करते हैं परन्तु उपयोग की गई ऑक्सीजन की तुलना में बे अधिक ऑक्सीजन उत्पन्य करते हैं इसलिए हम यह कहते हैं कि पौधे ऑक्सीजन उत्पन्य करते हैं यह वास्त विखता है कि जन्तू पौधों की बिना जीवित नहीं रह सकते हैं पोधों ये हम जन्तुओं के द्वाना सोसंसन पोधों के द्वाना से बना यहां इसे एसप्स्पेश्ट हो जाता है कि पोधों तथा जन्तूओं एक दूसरे पर निर्भर हैं अब यह अनुभाव कर सकते हैं कि वी जीवन के लिए वायू अथिन्ध मत उन्याए, क्या बायू के कुछ envision आपने देखा होगा पवन चक्टी, है भी आतो के लिए वायू बायू पवन चक्की को गुमाती है पवन चक्की को चलाने में होता है पवंचक की विद्दुद भी उद्वन करती है। वायू नाओं को खेने में गिलाइडर, फेरासूर तथा हवाई जहाज को चलाने में सहायतर करती है। पपच्छी चमगादर, कीडे वायू की उपस्तेदी के कारणी और पातिं। वायू से पौदे की बीज़ों तथा पूलों के पराकड़ों को इधर उधर फेलाने में मदद, फेलाने में सहाय होती है। जल्चक में वायू एक मतपूर्ण मुमी का निभाती है। इस चेक्टर में लोग ने क्या कै। इस पौदों की परिवासा लेखिये। वायू मंतल भी देखा है, कारवर डायू अक्साइड भी देखिए, वायू की सरचना देखिए, ऑक्सीजन देखा है, नाइट्रोजन देखा है, दुमा देखा है, वह पबंच अक्की का उप्वयूग देखा है, इस तरह से, तो यही बताता हम, कि आप लोग चेक्टर आहरा आपको समझ में नहीं आती है, तो दुबारा देख लीगे, जैसे ही आजाएगी एक बार में ही आपको किलियर हो जाएगा, इसमें जो सारांस दिया गया है, सारांस, वायू के ते एक इस्थान पर मिलती है, हम वायू को देख नहीं सकते हैं, परंतु इसे अनुभा पर सकत गती सील बायू को हम लोग पवन कहते हैं, बायू जगे गेरती है, जल दथा मिट्टी में बायू उपस्तित होती है, बायू नाइट्रोजन, ऑक्सिजन, कारवन डायूपसाइड, जलबात, तथा कुछ अन्ने गैसों का मिस्ण है, इसमें कुछ दूल कर्भी होते हैं, ऑक जली ये प्राणी, स्वसन के लिए जल में घुली बायू का प्यूप करते हैं, बायू से ऑक्सिजन तथा करवन डायूपसाइड के आधान के लिए पौधिय तथा जन्तु एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, तो ये था आपका पूरा बायू से संबंदी चेक्ट, ये आपका पंद्रवा चेप्ट, एक चेप्टर हमारा बचा हुए अंगला कचरा, संग्रण एवं निप्तान के बारे में, तो आँगे हम लोग बात करेंगी इसके बारे में, तो चली हम लोग बात कर रहे हैं, N, T, E, I, T, कर्चा छटवी की विज्ञान के बारे में, साइंस क के बारे में, तो याद रखिए, यह आपका लास्ट चेप्टर है, इससे पहले हम लोग ने हमारे चार ओवर बायू देख ली थी, आज बात करेंगी, कचरा संग्रण एवं निप्तान के बारे में, याद रखिए, इससे पहले हम लोग बात कर चुके हैं, कच्छा चटवी कि हमें, चार बुक्स पढ़नी थी, निप्तान के बारे में, तो दूसरी बात की थी, हम लोग ने हमारा आपावास के नाम से जो आपकी बुक्स है, और इसमें लास्ट चेप्टर है हमारा बिग ज्यान का, तो हमारी, हमारी कच्छा चटवी की जो भी यह थी, याद तो याद रखना है आपको कि इन सभी बुक्स को एक कहानी इदर पढ़ना है, ते, क्योंकि आराम से समझ में आ जाती है, लास्ट में आप लोगों को इसके सब्द दिये होते हैं, जो मात पूट है, और निकस्कस दिया होता है, अगर तरिवी आपको समझ में ना आएगो, लास्ट के वो सब्द, तो ये बार और बढ़ें, उसके बाद कम्पिलीट आ जाएगो, ऐसे भी एक ही बार में आपका समझ में आ जाएगो, तिर आपका पढ़ने का नजरिया है, तरीका कैसा है, कचरा संगरन एवं निप्टा, हम अपने घरों विध्यालें, दुकानों ए पलास्टिक थेलिएों अजब टीनू में फेक होते हैं, ये सबी बस्तों ने कचरे में फेक दे जाते है, कभी कभी हमक रंखी लेते हैं, यह का वास्तों में बहुत कम उपी हों हैं, कैसल 1973 प्रेया हम इन उन्हें कच्रें में फिक का देनिक आपने आपने अपने डेनिक कर्या कलाफों में अत्री कच्रा उत्पन करते हैं हम प्रया सारवजिने की स्थलों पर बसों अत्वा देल गाडियों में मुंधली खाने के बाद इसके छिलके फेक देते हैं बस से उतरने के बाद हम टिकट को वहां फेक देते हैं कोई बच्चा के बल खेल के लिए ही पैंसिल चीलता जाता है हम अपनी notebook में कुछ color लेते हैं अत्वा उस पर स्याही फैल जाती हैं तब पेज भाड़ कर फेक देते हैं इसके साथ साथ हम कई गहरे लूग अपसिष्ट जैसे टूटे खिलों है पुराने कपड़े जूते चकपल भी बाहर फेक देते हैं लूड़े काम हमारे घर है और फास की आसपास से ये कूड़ा ना हटाया जाए तो क्या होगा आ आपने विचाल से शरम हमें कैसे घानी काहसा सकता है कि जब सफाई करमचारी कूडिदान से सखुरे को ले जाते हैं वियत्पूडा कहां चला जाता है एवं फिर इसका क्या होता है क्या यह संभव है गिया सारा का सारा कच्रा कुछ ऐसे पदार्तों में बदल जाए जिससे हम कोई हानी नहा हो क्या हम इस दिशा में किसी पेकार से कुछ अपना युगदान दे सकते हैं इस सध्याय में हम इन प पूजो के बिद्यालेयो की बच्चों ने कचरे का निट्टान नामक एक परियोजना पैरम किये इस परियोजना से उन्होंने जो सीखा है उनमें से कुछ बातों की चल्चाम सध्याय में सीखें एक कदम स्वक्ष्टा की ओधारत की पिदान्वंद्री ने दो अक्टूबर 2014 को इस स्वक्ष भारत अभियान का सुवारम किया था इस अभियान का लक्ष 2 अक्टूबर 2019 तक खुले में सोच से मुख्थ भारत का निर्मार करना था स्वक्ष भारत कब 2 अक्टूबर 2014 को कच्रे का निप्टान सफाई करमचारी कूड़ा एकत करके ट्रगों द्वारा निचले खुले इस छित्रों में जहां कहरे कटे गरत होते हैं ले जाते हैं इन खुले छित्रों को भराव छित कहते हैं वहां कच्रे के उस भाग को जिसका पुनाहा उपयोग किया जा सकता है उसी रूम में उपयोग ना किया जा सकने वाले, कच्रे से पितक पितक किया जाता है। किया जासा है कच्रे के उपियोगी अवयवकिन निप्टान के लिए भरावचित के पास कमपोष्ट बनाने वाले चित विक्षित किये जाते हैं कंपोष्ट क्या है आई इसे निम्लिकेत करिया कलाब द्वारा देखते हैं संगूर दूसरे में कपलों के टोपड़े यह अंधार सब्सक् franchर किंगे समूख दूसरे में कपड़ों के टोपड़े पॉलिंथिन की थैलियां तूटा हुआ काच एलूमिनियम के रेट परस कीलें पुराने जूती एवं तूटे खिलोने अपितिक समूख के कच्डे को दोग फित्थक डेरियों में बाटती है इन्हें ABCD से नावांकित कीजिए इनमें से पितिक समूख की एक-एक डोड़ी को फिलास्टिक की दो पित्थक थैलियों में भरकर इनके मों कसकर बांग मैदान में चार गड़े खुद कर फिलास्टिक की थैलियों और दोड़ी दूसरी डेरियों को पित्थक गड़े में डालकर इन्हें मिट्टी से ढख दीजिए चितन 16 दूसरी दोड़ी तरह उपर इस तरह चार दन की बश्चात कच्रे की उपर से मिट्टी के हटा कर कच्रे में हुए परिवत्तन को देखिए कच्रे का काला हो जाना या उसमें कोई दुर्गंद ना आना यह दर साता है कि कच्रे का पूर्ड विगलन हो गया इसे पुना मिट्टी से ढख दीजिए इस पिकार दो दो दिनों के अंतर पर इसका अवलुकन करके अपने पेक्षणों को सुझाय अनुसान नोठीजिए कि अब पूर्थभ विगले थे उसमें दुर्गंद नहीं आती है कच्रे में की आनसख रूप से विखले थे लबब पूर्थभ विगले थे परनतु अभी भी दुर्गंद आ रही है कोई प्रिवयता नहीं हुआ है किसी डेरी के कच्रे का विगलन हुआ है और किसका नहीं हुआ है अपने पिक्षण के आधार पर साज़नी सूलेद दसम्दो एक के कॉलमों में अपने विकल्पों एक दो तीन चार को भरिये आपने कुछ और पिक्षण भी किये हूँ तो ने भी अपने नोट्बुक में लिखना ना भूले यो कच्रा विगलित नहीं हो पाता है उसे जलाएए तुमा फिक जलाएए ये अत्वा फिकिये नहीं ये कच्रा पूरता विगलित हो गया हो उससे कोई दोगेंद नहीं आ रही हो तो उसे उस मैदा में मिला दें जिसमें आप अपनी पसंद के पौधिय वगाते हैं या आपको पौधों को आवस्तक पोसक्तनान करें आपने इस किरिया कलाब में ये विक्षण किया होगा कि एक पिलित होती हैं जिससे खाद बनती है जिसका फिया जाता है कुछ पदारत आपके विक्षण और खाद में परिवेतित होने की विक्रिया को कंपोस्टीं केहते हैं यादडर कि या कंपोस्टिंग की परीभासा समझाने के लिए कितनी कहानी गड़ी गई हैं कि समझ में आए तो इसी कहानी में से आपको वह सब्द चुनना है जिसकी पूरा केंदित है जिस पर पुरी कहानी आपकी गुमदी है तो यह है आपका और क्या रहा है इसमें कुछ जानलायख है भी नहीं कुछ सहरों तथा नगरों में नगरपाल का हैं दो पेकार की कच् करने वाले पदार्ट डाले जाते हैं जैसे पिलास्टिक धातुएं एवं कांच क्या आपने द्यान दिया है दिया कि यह पदार्ट वही पदार्ट है जो कूड़े के डेर में बिलित नहीं हुए हरे कूड़ेदान दसोई तथा अनपादप अतबा जन्तु अपसिष्टों को एकत्तित करने के लिए होते हैं अपने यह नोट किया हुगा कि इस पेकार के अपसिष्ट मिट्टी में दबाने पर पूर्था बिलित हो जाते हैं अब तो आप समझी गए होंगे कि किरिया किलाप एक में किये अनुसार कच्रे को भिगने से पहले उसे दो समों में पिठक क करना क्यों आवस्त होता है किया आपने सड़कों के नारे सूकी पत्तियों के कच्रे किड्रे देखे हैं ववदा इन्हें जला देते हैं प्रया किसान भी कटाई के पच्चियात खेतों में सूकी पत्तियां फसली पात्कों की अपसिष्ट तथा भूसे जैसी अपसिष्टो को जलाते रहें इनने जलाने पर स्वास्त के लिए हानिकारग्य से हैं तथा दूआ उत्पन होता है हम इस प्रद्धिती को समाप्त करने का प्रयास करना चाहिए इन अबसेश्टों को उपयोगी कमपोष्ट में परिवर्दित किया जाना चाहिए कि प्रत्तियों के जिस्ताग है अगर आप खेत में जो अंश्ष्ट वलता है उसे जला देते हैं तो वायू के तो उसे आपको भी खेती को भी नुकसान है और कि सभी जीव जद्व होगी अगर आप इसे कंपोश्ट की बनाकर खात बनाकर उपएव करते हैं तो आपके खेती के लिए भी उपएवगी है और हानिकारक भी नहीं होगा किसी पर असर भी नहीं पड़ेगा कच्री कनिपना परियुजना की आउदी में परेली एवं बूजो धगार पक्तियों और दूसरे प्तव अब्सीष्णों को जराने खे रोखने के लिए कानूल मनाएं। वर्मी जानते हैं कि कहुंए कि केशुए किसानों के मित्त कहे जाते हैं, आईए यह पता लगाए कि केंचुए की इस पर जाती लाल केंचुए कंपोस्टिंग में कैसे उप्रेगी होता है। लाल केंचुए की साहता से कंपोस्ट बनाने कि इस बिदी को हम लोग वर्वी वर्मी कंपोस्टिंग अत्वा क्रेमी कंपोस्टिंग कहते हैं। वर्वी कम पोश्टिंग द्वारा हम अपने विद्ध्यालया में भी खाद बनाने का प्रयास कर सकते हैं। क्रियकला 2 मैदार में आई एक गड़्टा लगब 30 cm गहराख हो दें। अतवा कोई लकड़ी की बॉक्स किसी ऐसे इस्थान पर रखें। जो ना तो बहुत गरम हो ना ही बहुत ठंड़ा। ऐसे इस्थान के बारे में आपका क्या विचार है। जहां सीधे दूप नहीं पड़ती हूँ। आईए अब गड़्टे अतवा बक्से में लाल केंचुगे के लिए आराम दर घर बनाते हैं। गड़्टे दितना बॉक्स की तली में एक जाल अतवा मुर्गा जाली बिचा दीजे। आप विकल के रूम में तली में रेट की एक अतवा दो सेंटीमीटर मौटी पर भी बिचा सकते हैं। अब रेट के उपर सब्जियों अतवा फलों के अप्सिष्ट बिचा दीजे। आप हरी पत्तियों पोदों की सूकी हड्ड डंडियों के टुके। भूसा अतवा समाचा पत्त की एक इंच चौड़ी पत्तियां काटकर उन्हें रेट अतवा जाली के उपर पिच्छा सकते हैं। आप अपनी नोटबुक के विकार कत्तों को काटकर भी पत्तियां बना सकते हैं। परन्तु चमकीले फिलास्टिक वाली कागज एवन कार्टन का प्योग ना करें इसमें। रेत अत्मात तार की जाली पर सूखे गोबर की भी बिच्छाय जा सकता है। कुछ जल छिड़क कर इस परत को नम बनाईए। द्यान रहें कि जल इतना अधिक ना हो कुए बहने लगे। अब स्थिष्ट की परत को दवाए दवाए नहीं। इसे ओला ही रहने दीजिए। ताकि इस परत में आप अर्यप्त मात्रा में बायू एवं नमी बने रहें इस पकार। लाल पेट्वी आपके यहें। अब आपको गड़ा लाल केंचुए के स्वागत के लिए देजारें। कुछ लाल केंचुए खरीद कर इने अपने गड़े में रखिए। अब इने जूट की बोरी पुरानी चादर अथवा गास से अलके से ढखतीजे। आपके लाल केंचुए को भोजन चाहिए। आप इने फल अथवा सब्गियों के अपसिट, कॉपी तथा चाय चानने के बाद बची भी पत्तियों। तथा खेव एवं बगीचे के खरपत बाद दे सकते हैं। इस गड़े में इस बोजन को लगपक 2-3 cm गहराई में दबाकर रखना है अच्छा हो सकता। नमक अचार, तेल सिर्का, मास एवं दूस सिने में अफसिष्ट पदार्थ भोजन की रूम में लाल केंचुई को ना दे। इन बस्तुओं को गड़े में डालने से उसमें रोग कारग जीवत्पन होने लगते हैं। तो कच दिनों के अंतराल में गड़े के पदार्थ को देरे देरे मिलाते रहते हैं। इसकी उपरी सतय को खिलाते रहते हैं। लाल केंचुई के लिए आहा है याक़ लाल केंचुई के दात नहीं होते हैं। लाल केंचुए के दांत नहीं होते हैं, इनमें एक पिसे सरजना होती है, जिसे हम लोग गिजर्ड कहते हैं, जो भूजन को पीषने में की सहायता करती है, यदि आप अंडे के छेल के यतवा समुद्री संक या सीपी का चूरा आहर के साथ मिला दें, देंगे तो यह आहर के सा होत जाता है, और भूजन को पीषने में उनकी सहायता करता है, कोई लाल क्रिमी एक दिम में अपने सरी के भार के बराबर आहर खा सकता है, लाल केंचुआ बहुत गरम अतवर ठंडे बातारवैन में, जीवित नहीं बहत अकती है, उन्हें अपने आप अपने पास आसपास नमी की आवसकता होती है, यदि आप अपने केचुओं की भली बाती, देखवाल करते हैं तो एक मास्क उनकी संक्या दुगनी हो जाए, तीन से चार सकताय के इंतराल पर अपने गट्टे का सावधानी पूरवक पेप्छन करनते रहे, क्या आपके गट्टे में मिट्टी ज किनारे पर आहार के रूम में कुछ अफस्ष्ट डालिए, अधिकांस क्रिमी अन भागों में को छूड़कर गट्टे के इस बाग में इस्थानाज़तित हो जाएंगे, दूसरे बाग से खात को निकाल कर, कुछ घंटों तक इसे दूम में रुपाईए, आपका बर्मी कंप अधिकांस क्रिमी, हैं आप इनका उप collaborate बनाने में कर सकते हूँ, अथ्वा, आप इने किसी कंपोष्ट बनाने वाले को माँट सकते हूँ, इस णिस ब्रमी Compose खात को आप अपने गंडम्लों बगीच्छों अथ्वा, खेतों में डाल सकते हूँ, क्या of sto s favors. ट ब्रापत करन लेते हैं बड़े बड़े गड़ों में बर्मी कंपोस्ट बना कर परिक्चन कर सकते हैं इससे आपकी बहुत से धन की बाद चद भी यह होगी जो आप महीं के रिसायन और बाद के बंखाट खरीदने के लिए खर्ज़ करते हैं सोची और फिर फेकिए आपकी विचार से हाद दें पितेक घर से कितना कच्चा फेका जाता है इसका अनुमान आप किसी बाद्टी को मात्रक के रूम में लेकर कर सकते हैं अपने घर का कच्रा इकतित करने के लिए 5-10 लीटर की कोई बाद्टी लिए उसमें कुछ दिन तक इतने दिनों में बाद्टी कुरी भर जाती है आप अपने घर के सदस्तों की संख्या जानते हैं यदि आप अपने सहर अत्वानगरों की संख्या का पता लगा लें तो क्या आप यह अनमान लगा सकते हैं इस पिती दिन आपके मुहले अत्वानगर के सभी घरों में कितनी कच्रे के पहाड कर रहे हैं क्या है सच नहीं है आई अब हम एक ऐसे गाओं के बारे में कहानी पढ़ते हैं जहां कि लोग बुद्धी मान है और जहां कच्रा कम निकलता है नानू छटी कर्चा में पढ़ता है उसे कागज का बायूयान बनाना बहुत अच्छा लगता है जब वह अपनी नई नोडोक के पन्ने खाड कर बायूयान बनाता है तो उसकी मा को बहुत कष्ट होता है परन्तु नानू इसकी कोई चिंता नहीं करता है एक बार नानू अपनी मा के साथ अपनी मौसी के घर गया वहां वह अपने मोसेरे भाई स्याम द्वारा बनाई वे, विविन ने चीजों को देखकर आक्ष्च चकित हो गया, उसने पुराने चार्टों से थाय बनाई गई थी, पैंसेर की छीलन से बधाई कारणों प्रफूर, पुराने कपरों से चटाई, पॉली थी, कि थेलियों से टोकरी आदी को देखकर नानू अक्ष्च चकित रह गया, स्याम ने तो विवाह के निवंतर पत्रों में से एक डायरी भी बना रखी थी, एक दिन पर प्रयाता नानू अपनी नानी को डूरता हुआ, पहुंचा, तो उसने देखा कि नानी एक टोकरी के ऊपर एक गाड़ी में लगदी का लेप कर रही थी, नानू ने पूछा कि नानी आप क्या कर रही हूँ, यह कागच की लगदी है, इसके लेप को मैंने चिकनी मिठी, एवन कागच से तयार किया है, तथा इस मैं मैंने कुछ धान की बोसी भी मिला भी है, नानी ने उतर दिया, परूंति से पीछों पूससे होई होए तो असमें कोई रूची नहीं थी वह घेलने के लिए बाहर भाग गया वह तो केबल कावज भाढ़ भाढ़ कर वायुवार बनाने में रूची है बास्ता में उस ने स्याम की फैलों से भी कावज भाढ़ ने सुनकर दिये स्याम ने नानू द्वारा बायुयार बनाने में उपयो हुई सभी कावजों को गत्तित कर लिया था और वह सोच रहा था कि नानू के साथ क्या विभार किया गया वह किसी की भी कोई बात सुनना तक नहीं चाहता था कुछ दिनों बाद नानू का जनम देना आने वाला था स्याम नानू के मित्रों को निमंतर देने की योजना बनाई नानू में अपनी मित्टी की बुल्लक से कुछ पैसे निकाले और बाजार गया उसने अपने मित्रों के लिए कावज की कुछ हैट खरी दे उसमें दुकांदार से उन्हें एक पॉलीधन की थेली में रखने का कहा परन्त दुकांदार ने उसे पॉलीधन की थेली ना देकर कावज की थेली दे दी नानू में बहुत सी चीजों जैसे टॉपिया और इसको भी खरी दे उसे इन सबी चीजों को लेकर चलना मुस्के लगने लगा परंतु कोई भी दुकांदार उसे पॉली थन की थेलियों देने की तियार नहीं था घर से तलते समय श्याम ने उसे कपड़े का थेला ले जाने को कहा था अब उसे उसकी बात ना मानने का दुखो हुआ किसी पकारों अपनी सभी बस्तों को लेकर साथ लेकर घर पहुंचा नानू की मित्रों ने जनम दिम पर दावत खाई और बहुत से खेल खेलकर पाल्टी का भरपूर आनंद लिया उसके सभी मित्रों ने नानू द्वारा खरीदे दे गए चमकीले कागज के हैट पहिन सेमने नानू के मित्रों के लिए कागज की लोगदी से सुंदर मुकोटे बनाये उसने नानू के लिए अपने मुकोटे के साथ अपने घर ले गए नानु वहुत उप्तेजी था, वह अपना बोजन सीग समाप्त करके अपना उपभार देखना चाहेते था, विद्याला की चुट्टिया समाप्त होने के वश्चात नानु घर बापस आ गया, उसका सहर स्याम की गाउं से कितना अलग है, वह गाउं की स्वक्षेवं साप सुत कर दिया, छोड़ दिया था, आपने भी अपने घर के आसपास एक दूसरे स्थान पर कुछ बच्चों को कच्रा बीनते देखा होगा, इन बच्चों को कार करते देख किये और पता लगाईए कि बिग कच्रे से उपयोगी पतायत कैसे पित करते हैं, विबास्तों में हमारी इम्मित विद्यालाय जाती है, यदी नहीं तो इसका कारण जानने का तुर्यास कीजिए, क्या आप इस बच्चे को पढ़ने और लिखने में सहायता कर सकते हैं, क्या आपने कभी अपने घर पर पुराने समाचार कता हैं, कांच तथा दादू की बस्तों में पिलार्टे की नए कावज बनाना चाहेंगे, इसे बनाना सीखेंगे, कावज का पुना चक्रन देखते हैं, बताएं, अब इतनी कहानी पूरी सुनाईगी है आपको, मुझे तो लगता है कि जो भी हमें किताबें पढ़ाई जाती हैं, चाहे वो किसी भी कहानी के रूम में हो, एक हमें अ देते हैं हम लोग कावज का पुना चक्रें, इसके लिए आपको पुराने समाचार पत्र पुराने लिखापे, मैगजीन, पुरानी नोटवोक, पत्र एवं अन्न बेकार कावईयों की आवसकता होगी, चमकदार एवं पिलाट्टे के लिए पे कावज का उपयोग मत कीजि इन्हें एक बाल्टी अत्वार टब में रखकर जल डालिए, कावज के टुकड़ों को जल में एक दिन के लिए दोबा रहने दिए, अब इस भींगे कावज को काटकर गाड़ी लुगदी बनाई, अब फ्रेम पर जड़ी जाली पर दीले लुगदी को फैलाई, लुगदी तो फ्रेम पर पुराना कपड़ा अत्वा समाचात पत्र फैला दीजिए, जिससे लुगदी अधिक से अधिक चल सोख लिया जाए, अब लुगदी की इस परत को सावधानी पूरव, सावधानी से फ्रेम से अलग कर किसी पुराने समाचात पत्र पर रखकर दूब सुख मे जिससे भी मोड ना सकें, रंगीन कावध प्राप्त करने के लिए लुगदी को फैलाने से पूर, आप इसमें खाने वाले रंग मिला सकते हैं, इसके पर फ्रेम पर लुगदी फैलाने से पूर, आप इसमें सूखी पत्तियां, फूलों की पंकुडियां, तथा रंगीन प्राप्त कर सकते हैं, जैसे हमने कावध का पुनर्चक्रन किया, बैसे ही हम हर वस्तु का पुनर्चक्रन कर सकते हैं, बात करते हैं, प्लास्टिक बर्दान है या पर अभी सब, कुछ पेकार के प्लास्टिकों का पुनर्चक्रन किया जा सकता है, फरन्तु सभी पेकार के प्लाश्टिकों का पुना चक्रन नहीं किया जा सकता है। क्या आपने क्रिया क्लाप एक में या नोट किया था कि पॉलीथन की थेलियां एवन कुछ प्लाश्टिक बिगलित नहीं होते हैं। अब आप सरलता से समझ सकते हैं कि पॉलीथन की थेलियाओं का निप्टान एक बड़ी समस्या के हैं हमें पिलास्टिक के बिना अपने जीवन की कल्पना करना कठिन हो सकता है क्या आप पिलास्टिक से बनी कुछ ऐसी बस्तुओं के नाम बता सकते हैं जिने हम उप्योग करते हैं जैसे आपके खिलोने जूते थेल ले पैन करगें दांत के उपर बाल्टी वोतल जलपाई ने बस्तुओं की सूची बहुत लंबी होगी क्या आप पिलास्टिक से बनी बसका, रेडियो टेलिविजन, रेफिटेर, इसकुल के कुछ भागों के नाम बतांए पिलास्टर का उप्योग सम्भातव स्वहिम कोई बिसे समस्या उत्वन नहीं करता है समस्या तब उत्वन होती है जब हम इसका अधिकारे को प्योग करते हैं तथा अपसिष्ट प्लास्टिक की निप्टान से अंजान होकर उसकी उपेपचा करते हैं आज हमारी चारों और यही हो रहा है यह भी हम इसके दूस प्रभावों को से परचित हैं फिर भी हो सकता है कि हम अपने उत्तरजायत को नहीं समझ पारें हम प्रया प्लास्टिक की थेलियों का उपयोग पके हुए भोजन के संगरन के लिए करते हैं प्रया ए थेलियां खाने की बस्तुओं को रखने योग नहीं होती हैं इन थेलियों में पैक किये गए भोजन को खाना हमारे स्वास्ट के लिए हानिकारक हो सकता है प्रया दुकांदा और प्लास्टिक की ऐसी थेलियों का उपयोग करते हैं जिनका इससे पूर किसी अन्यकार में उपयोग हो चुका है खाद पतारतों कि संगरण के लिए हम इसकार के लिए अनमोदित फिलास्टिक की थेलियों के उपयोग के लिए अग्रह करना चाहिए सभी प्लास्टिक गरम करने अत्वा जलाने पर हानिकारक गैसें मुक्त कलते हैं यग ऐसे बहुत ही स्वास्त समस्या现在 on जिन में मार्मों में कियंसर भी समब ले थे उत्षभण्ध कर सकते हैं सरकार ने पिलास्टिक के पुरमा चक्त लिए आभसार कि दिसानि देश जारी के आपने देखा होगा कि लोग फ्रेया अपने घर की कच्रे को पिलास्टिक की थेलियों में भरकर बाहर फेक देते हैं गली महले के आवारा पसू बोजन की कोज में जब थेलियों को देखते हैं तो फ्रेया पिलास्टिक की थेलियों को भी निकल जाते हैं कभी कभी तो इसकारण उनकी मिद्धी भी हो जाती है। सडकों तथा अन इस्थानों पर सावधानिक फित पूर्बग फेगी गई फिलाक्टिक की थेलियां बहुदा भैकर नालों अध्वा सीवर पेणाली में पहुंच जाती है। फिलाक्टिक की थेलियों का कम से कम उपयोग करें। जहां भी संभव बिना कि नहीं दुस पिरवाओं भी हम थेलियों का पुना उपयोग करें। दुकांदारों से कागज की थेलियों उपयोग करने का अग्रे करें। खडीदारी के लिए बाजारत जाते समय हम घर से कबड़े अत्वाजूट का थेला लेकर जाए। हम खादपदारतों के संकरने के लिए पिलास्टिक की थेलियों का उपयोग न करें। हम उप्योग के पश्चात पिलास्टिक की थेलियों, थेलियों को पिधारोधन न पेखें, हमें पिलास्टिक की थेलियों और अनपिलास्टिक की बस्तों को कभी न जलाएं, हम कत्रे को पिलास्टिक की थेलियों में न भरें और बाहर न पेखें, हम परमी कंपोस्टिन का लिए लेकिए छूटे काहज्ओं को रखकार के लिए उपिव करें हम अपने परिवार मित्रों एवन अन्न वैक्तियों को विविन पिकार के अपसिश्टों के निप्टान के लिए ओचित आचरों का फालन करने के लिए पेरेट करें, फिलाक्टिक के जरूरत से जानद उपयों को काम कम करने के तरीकों के बारे में सोचिए, तो यह था आपका बहुत ही मात्पूर्ण चेप्ट, अगर आपने मंद से सुना है तो बहुत हो सीखने के मलेगा, लेकिन मुझे पता है, अपने आपल दागू कोई नह प्षेय क्जिन कि हम जो भी बढ़ते हैं बस हमें जरूरत है से लिए पढ़ते हैं, लेकंन उसमें जो भी बातने लिखी रह दे और दो अब अपने उपर लागू करते हैं, नहीं हम उनका मतलब समझना चाहते हैं, बस हमारा यह यो मतलब है, उसे निकालते हैं, और छूट जाते हैं अब इसमें हम लोगों सब्दी देखे हैं हमारी अपसिष्ट कच्रा बरावची कंपोष्ट बर्मी कंपोष्ट कुना चक्र ठीक है यह आपका अपसारांस दिया गया बरावची तो ऐस्थान होता है जहां सहर अत्वा नगर की कच्रे को इकतिव करके पाटा जाता ह कलांतर में इस छित पर पाग बना देते हैं तो रसोई घर की अपसिट सहित पोधों एवन जन्तु अपस्ट्रेश्टों को खाद में परिवर्दित करना कंपोष्टिंग कहला था है तो रसोई घर की कच्रे को क्रिमी एत्वा लाल केंचुग द्वारा से कंपोष्ट में प दानिकारिक पदार्वितों में परिवर्दित करना संब्व है हम कम से कम अप्ष्ट उत्पन करने की आवस्सकता है हमें अपने चारों और पैच्रे की बढ़ती मातरा से ने परटने के लिए उपायत होजने चाहिए यह आपकी अभ्यास के लिए कुछ मात्वून कुश्च इसकी पीडिया डली हुई है टेलीग्राम पर डाउनलोड कर लें है चलिए तो यह थी हमारे 16 चेप्टर कंप्लीट हम लोग होने कप्छा चटवी की एंधी बुक्स देख लिए साइंस की तो आगे हम लोग बात करेंगे कप्छा साथ बीकी बुक्स देखेंगे हमें हमारा अतीत सेकंद हमारा पर्यावाण और विग्यान के बारे में ठीक है